Ikigai, एक सीक्रेट वर्ड। टोक्यो में एक रात बारिश हो रही थी। तब इस किताब के दोनों लेखक, यानी हम दोनों, पहली बार मिलकर नगर के छोटे से बार में चर्चा कर रहे थे। इसी दौरान पहली बार इस किताब के बीज बोए गए। इससे पहले कई बार हम दोनों ने एक दूसरे की किताबों को पढ़ा था, लेकिन यह पहली ही बार था जब हम एक दूसरे से मिल रहे थे। हम दोनों जापान की राजधानी से हज़ारों मील दूर रहते थे, लेकिन दोनों की पसंद का विषय एक ही था। शायद यही वजह थी कि हम उस रोज़ मिल रहे थे। उस मुलाकात की वजह से ही इस किताब का निर्माण हुआ। उस मुलाकात के करीब एक साल बाद हम दोनों दोबारा मिले। टोक्यो के बगीचे में टहलते हुए हमने पाश्चात्य मनोविज्ञान और खासकर उस Logotherapy के बारे में बातचीत की जो लोगों को अपने जीवन का मकसद ढूँढने में मदद करती है। हमारी बातचीत में एक बात उभर कर आई कि आजकल के मनोचिकित्सक विक्टर फ्रैंकल की बताई हुई Logotherapy का इस्तेमाल कम करते हैं। इसके बजाय वो कॉलेजों में सिखाई जाने वाली बातों को प्रमाण मानते हैं। लेकिन आज भी लोग अपने जीवन का सही मकसद जानने में नाकामयाब होते रहते हैं। हम हमेशा ही अपने आप से यह सवाल पूछते रहते हैं, मेरे जीवन का उद्देश्य क्या है? क्या ज़्यादा से ज़्यादा साल ज़िंदा रहना ही जीवन का लक्ष्य है, या इससे भी बड़ा और इससे अलग कोई और उद्देश्य है? कुछ लोगों को यह पता होता है कि उन्हें क्या चाहिए और वे उस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ही जीते हैं, जबकि कुछ लोग हमेशा दुविधा में जीते हैं। ऐसा क्यों होता है? तब हमारी चर्चा में एक शब्द बार बार आया और वह जादुई शब्द था Ikigai. यह एक जापानी संकल्पना है। इसका सामान्य अर्थ है हमेशा व्यस्त रहने से मिलने वाला आनंद। Logotherapy की तरह इसका मकसद भी अपने जीवन का उद्देश्य ढूंढना है, लेकिन इसमें काफ़ी गहरा अर्थ छुपा हुआ है। Ikigai शब्द जापान के लोगों की लंबी आयु का रहस्य बताता है। ओकिनावा जैसे शहर में रहने वाले लोगों की आयु काफ़ी ज़्यादा होती है। यहाँ पर प्रति एक लाख लोगों में से 24 लोग 100 साल से ज़्यादा उम्र के पाए जाते हैं। वैश्विक स्तर की तुलना में यह अनुपात काफ़ी ज़्यादा है। जिन लोगों ने यह राज पता लगाने के लिए अध्ययन किया है, उनका कहना है कि अच्छा भोजन, ग्रीन टी तथा अच्छे मौसम इसमें बड़ी भूमिका निभाते हैं। लेकिन यहाँ के लोगों के ज़्यादा साल जीने के पीछे की असली वजह होती है Ikigai. यह शब्द उनके जीवन को सही दिशा देता है। इस विषय का अध्ययन करते वक्त एक बात विशेष रूप से हमारे सामने आई कि मनोविज्ञान या निजी विकास के क्षेत्र में कोई भी किताब उपलब्ध नहीं है जिससे कि इस दर्शन से पश्चिमी जगत परिचित हो सके। क्या अन्य जगहों की तुलना में ओकिनावा निवासियों के शतायु होने का राज Ikigai है? उनके आनंदित और लंबी उम्र वाले जीवन के पीछे क्या राज होगा? हमने इस बात की और गहराई से खोज की तो हमें द्वीप के उत्तरी छोर पर स्थित ओगिमी नामक एक छोटे से गाँव के बारे में पता चला। इस गाँव को दीर्घायु लोगों के गाँव के रूप में जाना जाता है। तीन हज़ार लोगों के इस छोटे से गाँव में विश्व के सबसे ज़्यादा दीर्घायु लोग रहते हैं।
ओकिनावा ऐसी जगह स्थित है जहाँ जापान का सिकुआसा फल, यह एक नींबू की तरह दिखने वाला और एंटीऑक्सीडेंट्स की बहुत ज़्यादा मात्रा वाला फल है, जो कि यहाँ सर्वाधिक मात्रा में मिलता है। कहीं यह फल तो इनकी लंबी उम्र का राज नहीं है। मोरिंगा चाय बनाने के लिए जो शुद्ध पानी इस्तेमाल होता है, कहीं वह तो इसके पीछे की वजह नहीं। हमने जापानियों के शतायु होने का रहस्य व्यक्तिगत तौर पर जानने की ठान ली। एक साल के प्रारंभिक शोध के बाद हम अपने कैमरों और रिकॉर्डिंग उपकरणों के साथ ओकिनावा पहुँच गए। वहाँ के लोग काफ़ी प्राचीन भाषा बोलते हैं और जीववादी धर्म के उसूलों के अनुसार जीते हैं। हमारे पहुँचते ही वहाँ के लोगों ने स्नेहशीलता के साथ हमारा स्वागत किया। कुछ ही समय में हम उनके साथ अच्छे से घुल मिल गए। वे लोग हरी भरी पहाड़ियों और स्वच्छ पानी वाले वातावरण में हँसते और चुटकुले सुनाते दिखते। जब हमने वहाँ के सबसे बुज़ुर्ग लोगों से भेंट वार्ता की तो हमें पता चला कि कुदरती माहौल के अलावा वहाँ और कुछ भी है जिसकी वजह से वहाँ के लोग लंबी आयु जीते हैं। वहाँ के लोगों में एक अजीब सी ऊर्जा और जोश है जिसकी वजह से वो लंबा और आनंददायक जीवन जीते हैं। फिर एक बार ikigai शब्द हमारे सामने आया। हमने वहाँ के लोगों से पता करने की कोशिश की कि ikigai का मतलब क्या, इसका असली अर्थ क्या है। हमने वहाँ के लोगों से पता करने की कोशिश की कि ikigai का मतलब क्या, इसका असली अर्थ क्या है और इससे क्या फ़ायदा होता है। हमें और एक बात सुनकर झटका लगा कि दूसरे विश्व युद्ध के वक्त इसी गाँव पर हमला हुआ था और दो लाख लोग मारे गए थे। लेकिन हैरानी की बात यह थी कि इन लोगों के मन में किसी के भी प्रति कोई नकारात्मक भावना नहीं थी। उल्टा वे सकारात्मक सोच और इचारीबा चोडे के आधार पर जीवन जी रहे थे। इचारीबा चोडे का अर्थ है सभी के साथ भाई की तरह बर्ताव करें। जिन लोगों से आप कभी नहीं मिले हों उनके बारे में भी यह मानकर जिएं कि वे आपके भाई हैं। ओगिमी लोगों के आनंददायक जीवन के पीछे का पहला राज जो हमें मिला वह था उनका सामाजिक जीवन। वे लोग काफ़ी पहले से ही यूई मारू या टीम भावना के साथ और अपनेपन से जीवन जीते आए हैं। वे लोग हमेशा एक दूसरे के साथ प्यार से पेश आते हैं और एक दूसरे की मदद करते हैं। दोस्ताना अंदाज में जीना, हल्का भोजन करना तथा सही मात्रा में आराम और नियमित हल्का व्यायाम उनके स्वस्थ रहने के कारण है। लेकिन उनके पूर्णतः आनंददायक और शतायु जीवन जीने के पीछे का असली कारण है ikigai. वे हर दिन को ikigai के हिसाब से जीते हैं। इन लोगों के शतायु जीवन का राज आपके सामने उजागर करना और साथ ही आपको अपना ikigai ढूँढने में मदद करना ही इस किताब का मूल मकसद है। क्योंकि जिन जिन लोगों को ikigai मिला है वे लोग आनंददायक और लंबा जीवन जी रहे हैं। आपकी इस यात्रा के लिए आप सभी को दिल से शुभकामनाएँ। हेक्टर गार्सिया और Francesc Miralles. Chapter one, ikigai.
बढ़ती उम्र में भी युवा रहने की कला। आपके अस्तित्व की वजह क्या है? जापानी लोगों का ऐसा मानना है कि हर एक जीवन का एक ikigai होता है। शायद फ्रांस के दार्शनिक इसे जीवन का उद्देश्य कहेंगे या अन्य देशों के लोग किसी और नाम से पुकारेंगे। ikigai हर एक के अंदर छुपा होता है। कुछ लोगों को अपना ikigai मिल जाता है तो कुछ लोग उसकी खोज में ही होते हैं। हमारा ikigai हमारे भीतर काफ़ी गहराई तक छुपा होता है और उसे खोजने के लिए संयम की आवश्यकता होती है। ओकिनावा के लोग कहते हैं कि उनके सुबह उठने के पीछे एक ही वजह होती है और वह है उन्हें मिला हुआ उनका ikigai. कुछ भी करो, लेकिन कभी रिटायर मत होना। एक बार आपको अपना ikigai स्पष्ट हो जाए तो फिर सुख और संतुष्टि अपने आप मिलती है। जीवन को असली अर्थ मिलता है। इस किताब के माध्यम से आपको आपका ikigai मिले और जापानी लोगों के तन, मन व बुद्धि से हमेशा स्वस्थ रहने के पीछे का राज आप समझ पाएँ। यही इस किताब के पीछे की मूल वजह है। आप यह जानकर हैरान हो जाएँगे कि रिटायर होने के बाद भी वहाँ के लोग हमेशा काफ़ी सक्रिय और व्यस्त रहते हैं। सच बात तो यह है कि जापान के लोग रिटायर होते ही नहीं हैं। जब तक उनका शरीर साथ देता है, वहाँ के लोग अपना पसंदीदा काम करते रहते हैं। महत्वपूर्ण बात यह है कि जापानी भाषा में रिटायर शब्द के लिए कोई भी शब्द नहीं है। जैसे अंग्रेजी में एक उम्र के बाद नौकरी या काम पर जाना बंद करने के लिए रिटायरमेंट शब्द है, वैसा कोई शब्द जापानी भाषा में है ही नहीं। नेशनल जियोग्राफिक के रिपोर्टर डैन ब्यूटेनर ने काफ़ी समय जापान में बिताया है और उनका कहना है कि जापानी लोगों को अपने जीवन का उद्देश्य इतना महत्वपूर्ण लगता है कि उनके यहाँ पर रिटायरमेंट की कोई संकल्पना ही नहीं है। अधिकतर युवा लोगों का द्वीप। दीर्घायु के रहस्य के बारे में और जानकारी हासिल करते वक्त हमें पता चला कि जापानी लोगों के खाने पीने के तौर तरीके और उनकी खाद्य संस्कृति के साथ ikigai का ज्ञान उनकी लंबी उम्र की बड़ी वजह है। ओकिनावा जैसी जगहों का, जहाँ की लंबी आयु वाले बहुत सारे लोग रहते हैं, अध्ययन करने के बाद कुछ अनोखे तथ्य सामने आए, जैसे कि ये लोग ज़्यादा साल ही नहीं जीते, बल्कि इन लोगों को कैंसर और हृदय रोग जैसी बड़ी बीमारियाँ भी नहीं होती हैं। इन लोगों के जीवन जीने का तरीका इतना प्रभावी और आनंददायी होता है कि बाकी देशों के लोग उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। खून में उपलब्ध जिस चीज़ की वजह से उम्र बढ़ने की प्रक्रिया होती है, उसकी मात्रा इन लोगों में कम होती है। इसका श्रेय वे 80 प्रतिशत पेट भरने तक खाना खाने और चाय पीने की आदत को देते हैं। इतना ही नहीं, विश्व के बाकी लोगों की तुलनाओं में इन जगहों में स्त्री पुरुषों में लैंगिक हार्मोन्स ज़्यादा उम्र तक सक्रिय होते हैं। डिमोनेशिया जैसी बीमारियों की संभावना काफ़ी कम होती है। हालाँकि इस किताब में हम इन सभी बातों पर रोशनी नहीं डालने वाले हैं, लेकिन इतना पक्का है कि उनकी लंबी उम्र के पीछे उनका अपने ikigai को जानना और उस उद्देश्य पर लक्ष्य केंद्रित करना ही है। यह बात अध्ययन से और ज़्यादा स्पष्ट हो गई। दीर्घायु लोगों के पाँच टापू, ब्लू जोन्स।
ओकिनावा ब्लू जोन में पहले स्थान पर आता है। यहाँ की महिलाएँ दुनिया के अन्य हिस्सों में रहने वाली महिलाओं की तुलना में अधिक समय तक जीवित और स्वस्थ रहती हैं। डैन ब्यूटनर ने अपनी पुस्तक द ब्लू जोन्स में इन पाँच जगहों को पहचाना और विश्लेषित किया है। पहला, ओकिनावा, जापान, खासकर द्वीप का उत्तरी इलाका। यहाँ के लोग एक छोटी सी प्लेट में तोफू और इसी प्रकार की कई सारी उच्च गुणवत्ता वाली सब्ज़ियाँ डालकर खाते हैं। अपने ikigai दर्शन को जानने के साथ साथ मोई यानी दोस्तों का एक गुट उनकी लंबी उम्र में बड़ा योगदान करता है। दूसरा, सर्दीनिया, इटली, खासकर न्यूरो और ओलियास्त्रा का इलाका। यहाँ के लोग बड़ी मात्रा में सब्ज़ियाँ खाते हैं और रोज़ एक या दो ग्लास वाइन पीते हैं। ओकिनावा की तरह यहाँ के लोग भी अपनी लंबी उम्र का श्रेय सामाजिक जुड़ाव की भावना को देते हैं। तीसरा, लोमा लिंडा, कैलिफ़ोर्निया। यहाँ के लोग अमेरिका के दीर्घायु लोगों में से हैं। चौथा, the Nicoya peninsula, Costa Rica. यहाँ के लोग 90 साल के बाद भी सक्रिय होते हैं। यहाँ के लोग खुशी खुशी सुबह साढ़े पाँच बजे उठते हैं और अपने खेतों और बगीचों में काम करते हैं। पांचवा, इकारिया, ग्रीस। यहाँ के समंदर किनारे रहने वाले लोगों में से हर तीन में से एक इंसान 90 साल से ऊपर जीता है, जबकि अमेरिका में इसका प्रतिशत सिर्फ़ एक है। इसी वजह से इसको दीर्घायु लोगों का टापू कहा जाता है। 500 बीसी से चली आई जीवन की शैली को इसका श्रेय जाता है। किताब के अगले हिस्से में हम ओकिनावा टापू पर रहने वाले लोगों की लंबी उम्र के पीछे के मुख्य कारणों का परीक्षण करेंगे। इन पाँच जगहों में से तीन जगह टापू हैं। इस वजह से वहाँ पर सामग्री काफ़ी सीमित है। ज़ाहिर सी बात है कि एक दूसरे की मदद के अलावा दूसरा कोई चारा इन लोगों के पास नहीं रहता। कुछ लोगों के लिए तो दूसरों की मदद करना ही उन लोगों का ikigai होता है और वही उनके शतायु जीवन का राज है। जिन वैज्ञानिकों ने पाँच ब्लू जोन्स का अध्ययन किया, वे इसी नतीजे पर पहुँचे कि दीर्घायु जीवन का राज खाद्य संस्कृति, व्यायाम, ikigai को जानना तथा सामाजिक जुड़ाव जैसी बातों में छुपा है। इस जब, इस समाज के लोग अपने जीवन के समय का प्रबंधन इस प्रकार करते हैं ताकि कम से कम तनाव आए। इसी के साथ वे मांसाहार भी बहुत कम करते हैं, प्रसंस्कृत पदार्थों का सेवन भी कम करते हैं, मदिरापान भी कम करते हैं। वे तनावपूर्ण कसरत नहीं करते, लेकिन हर रोज़ अपनी सब्ज़ी के बगानों में काम करते हैं और पैदल बहुत ज़्यादा चलते हैं। ब्लू जोन्स के लोग गाड़ी से जाने के बजाय पैदल जाना ज़्यादा पसंद करते हैं। उनमें से लगभग सभी लोग अपने बगीचों में काम करते हैं, जिसमें हल्की फुल्की गतिविधि की ज़रूरत होती है। अस्सी प्रतिशत का राज। जापान में हमेशा ही इस्तेमाल होने वाली एक कहावत है, हारा हाचीबू। यह पंक्ति खाना खाने से पहले कही जाती है। इसका अर्थ है कि उतना ही खाइए जिससे आपका पेट 80 प्रतिशत भरे।
यह काफ़ी पुरानी सीख है, जिसमें इतना ना खाने की सलाह दी जाती है कि पेट पूरा भर जाए। यही वजह है कि ओकिनावा के लोग उतना ही खाना खाते हैं जितने में 80 प्रतिशत पेट भरे। वे कभी भी पूरा पेट भरने तक खाना नहीं खाते। इसकी वजह से खाना हजम करने में जो ऊर्जा खर्च होती है, उसकी बचत हो जाती है। साथ ही यह तीव्र कोशिकीय ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया को भी कम करता है। वैसे तो यह जानने का कोई उपाय नहीं है कि हमारा पेट वाकई 80 प्रतिशत भरा या नहीं। इसीलिए जब हमें लगे कि हमारा पेट भरने लगा है, तभी खाना बंद कर देना चाहिए। पेट भरने के बाद का ज़्यादा खाना, बिना वजह का नाश्ता, मीठी चीज़ें, खाने के बाद सेब का रस आदि चीज़ें भले ही हमें कुछ समय का आनंद देती हों, लेकिन अगर हम इन चीज़ों को टाल दें तो हमें लंबे समय तक आनंद मिलेगा। खाना किस प्रकार से परोसा जाता है, यह भी महत्वपूर्ण है। जापान के लोग छोटी छोटी थालियों में खाना देते हैं। इसकी वजह से वहाँ के लोग कम खाना खाते हैं। जापान के होटलों में खाना एक अनोखी थाली में परोसा जाता है। इसमें चार छोटी छोटी थालियाँ और उससे थोड़ी बड़ी थाली, ऐसी कुल पाँच थालियाँ होती हैं। जब आप पाँच थालियाँ देखते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि आप भरपेट खाना खाने वाले हैं। लेकिन जब आप खाना खाना ख़त्म करते हैं तो आपको पता चलता है कि आपने कम खाया है और आपको पुनः भूख लगने लगती है। इसीलिए कई विदेशी लोग जब जापान जाते हैं तो उनका वज़न घट जाता है और वे पतले हो जाते हैं। हाल ही में किए गए एक सर्वे में यह साबित हुआ है, अमेरिका में बॉडी मास इंडेक्स 26 से 27 होता है, जबकि ओकिनावा में यह 18 से 22 है। ओकिनावा में रहने वाले लोग उच्च कोटि की खाद्य संस्कृति का पालन करते हैं। वे हफ़्ते में तीन बार तोफू, शकरकंद और मछली खाते हैं। वे रोज करीब 30 ग्राम सब्ज़ियाँ खाते हैं। पोषण वाले अध्याय में हम विस्तार से जानेंगे कि इस 80 प्रतिशत में क्या क्या आता है। मोआई, जीवन से जुड़ना। ओकिनावा में लोग अन्य किसी जगहों के लोगों की तुलना में ज़्यादा दोस्ताना बर्ताव करते हैं। यह उनकी संस्कृति का एक अंग है। मोआई का मतलब है एक ही उद्देश्य से इकट्ठा हुए लोगों का गुट। इस समाज के कई लोगों के लिए समाज सेवा करना ही उनका ikigai होता है। मोआई संकल्पना की शुरुआत काफ़ी साल पहले हुई थी। कठिन परिस्थितियों में कुछ किसान इकट्ठा हुए और उन्होंने इसकी शुरुआत की। इसके तहत जिसके खेत में कम अनाज उगता था, उसकी बाकी सब किसान मदद करते थे। मोआई से जुड़े लोग मासिक चंदा तय करते हैं और उसको जमा करते हैं। इस भुगतान से उन्हें बैठकों, भोज, गो एंड शोगी, जापानी शतरंज जैसे खेलों या साझा अभिरुचियों में भाग लेने का मौका मिलता है। इस प्रकार समूह के एकत्रित धन को गतिविधियों में इस्तेमाल करने के बाद बचने पर उसे किसी एक सदस्य को दे देते हैं। इसका चुनाव रोटेशन के आधार पर किया जाता है। इस प्रकार से मोआई में जो सदस्य होते हैं, उनकी भावनात्मक और आर्थिक दोनों ज़रूरतें पूरी होती हैं।
अगर मोआई के किसी सदस्य को पैसे की ज़रूरत हो तो उसे कुछ पैसे उधार भी दिए जाते हैं। इन सभी बातों का बही खाता रखा जाता है और हर कोई अपनी ज़िम्मेदारी पहचान कर इस समूह का फ़ायदा लेता है। इस वजह से सभी के मन में सुरक्षा की भावना पनपती है और मेरी मदद के लिए पूरा समूह है, इस विचार से वो तनाव रहित और दीर्घायु जीवन जीते हैं। अभी तक हमने Ikigai के बारे में संक्षिप्त जानकारी ली है। अब हम इस पर रोशनी डालेंगे कि आज के इस युग में लोग उम्र से ही पहले बूढ़े क्यों होते हैं। साथ ही साथ यह भी समझेंगे कि Ikigai का हमें किस प्रकार से फ़ायदा हो सकता है। Chapter टू, उम्र ना बढ़ने का राज। छोटी छोटी बातें आपको आनंद और दीर्घायु देती हैं। उम्र बढ़ने से परे की कहानी। एक सदी से भी अधिक समय से हम अपने आयुर्मान को हर साल पॉइंट थ्री साल बढ़ा रहे हैं। अब ऐसा सोचिए कि यदि हमारे पास ऐसी तकनीक आ जाए जिसकी मदद से हम अपने आयुर्मान को हर साल एक साल से बढ़ा सकें, तो हम उम्र बढ़ने की गति को पीछे छोड़ देंगे और जीवन शास्त्र के सिद्धांत के हिसाब से अमर हो जाएँगे। अमरत्व और खरगोश। ऐसा सोचिए कि कहीं दूर कहीं पर एक बोर्ड लगा हुआ है जिस पर एक अंक लिखा है जो आपकी मृत्यु की उम्र बताता है। हर वर्ष आप जीते हुए उस अंक के करीब पहुँचते हैं। जब आप उस अंक के अनुरूप उम्र के होते हैं, आपकी मृत्यु हो जाती है। अब इस प्रकार से सोचिए कि एक खरगोश है जिसने उस बोर्ड को हाथ में पकड़ा हुआ है और वह भी भविष्य की दिशा में यात्रा कर रहा है। आप जब एक साल आगे बढ़ते हैं तो वह खरगोश आधा साल आगे जाता है। इस प्रकार दोनों यात्रा करते रहेंगे तो एक समय आप उसके पास पहुंचेंगे और आपकी मृत्यु हो जाएगी। लेकिन यदि खरगोश भी हर एक साल आगे जाने लगा तो क्या होगा? उसकी गति हर साल के लिए एक साल की होगी और आप उस खरगोश तक कभी नहीं पहुँच पाएँगे और आपको कभी भी मौत नहीं होगी। जिस गति से खरगोश भविष्य में चल रहा है वह है हमारी तकनीक। हम जितना तकनीकी विकास करेंगे और अपने शरीर को समझेंगे, उतना ही हम उस खरगोश को तेज भगाने में सफल होंगे। अमरत्व यानी वह स्थिति जब हम खरगोश को हर एक साल या उससे भी ज़्यादा आगे भेजने में कामयाब हों और कभी भी उस तक नहीं पहुँचने की वजह से अमर हो जाएँ। भविष्य के बारे में काफ़ी सकारात्मक नज़रिया रखते हुए रे कुर्जवेल और ऑब्री डिग्रे को लगता है कि आने वाले 10 सालों में हम इस लक्ष्य को पा सकते हैं। हालाँकि कुछ वैज्ञानिक मानते हैं कि ऐसा हो पाना असंभव है। हमने तकनीक में चाहे कितना भी विकास क्यों नहीं किया हो, लेकिन हम अपनी आयु को एक सीमा से ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते। उदाहरण के लिए कुछ वैज्ञानिक व विशेषज्ञ मानते हैं कि 120 की उम्र के बाद हमारे शरीर में नई कोशिकाओं का बनना बंद हो जाता है। कार्यश्रम मन, युवा शरीर। स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन। यह पुरानी कहावत वाकई काफ़ी अर्थपूर्ण और सोचने पर मजबूर करने वाली है।
इस कहावत से हमें यह बात समझ आती है कि शरीर और मन दोनों ही महत्वपूर्ण हैं। इन दोनों का स्वास्थ्य एक दूसरे पर निर्भर होता है। इसका अर्थ यही है कि हमेशा जवान रहने के लिए आपके मन का कार्यक्षम और खुला होना ज़्यादा आवश्यक है। जोश से भरा हुआ मन हमेशा आपको जवान रखता है और उम्र बढ़ने के आसार कम दिखाई देते हैं। जिस प्रकार से शारीरिक व्यायाम नहीं करने की वजह से हमारे शरीर और जोश पर बुरा असर होता है, वैसे ही यदि हम मानसिक व्यायाम नहीं करें तो हमारी न्यूरोलॉजिकल कनेक्शन भी कमज़ोर होने लगते हैं। फिर परिस्थितियों व माहौल को प्रतिक्रिया देने की हमारी शक्ति कमज़ोर होने लगती है। इसीलिए मस्तिष्क को भी व्यायाम कराने की आवश्यकता होती है। मस्तिष्क और मन को व्यायाम की ज़रूरत होती है। ऐसा बताने वाले न्यूरोलॉजिस्ट स्लोमो ब्रेजनिस्ट कहते हैं, दिमाग को सही रखने के लिए उसका व्यायाम किया ही जाना चाहिए। उन्होंने स्पेनी टेलीविज़न के कार्यक्रम रेडेस में एडवर्ड पुंटेस से मुलाकात में कहा था, किसी के लिए क्या अच्छा है और उसे क्या करना अच्छा लगता है, इसमें हमेशा ही दुविधा होती है, जिसकी वजह से ही तनाव का निर्माण होता है। खासकर बुज़ुर्ग लोगों को हमेशा ही वही करना अच्छा लगता है जो वे आज तक करते आए हैं। समस्या यह है कि दिमाग के काम करने का तरीका ही ऐसा है कि वह नया सोचने के बजाय उसी चीज़ को दोहराना ज़्यादा पसंद करता है जो वो हमेशा से करते आया है। इसमें कोई शक नहीं है कि हमेशा एक ही प्रकार का काम करने की वजह से काम अच्छा भी होता है और सहजता से भी होने लगता है। इसके कई सारे फ़ायदे भी हैं, इसीलिए लोग अपनी दिनचर्या से चिपके रहते हैं। यह श्रृंखला अगर तोड़नी हो तो दिमाग को नई नई जानकारी देना ज़रूरी होता है। जब दिमाग को नई जानकारी मिलती है तो दिमाग नए कनेक्शन का निर्माण करता है और पुनर्जीवित होता है। इसीलिए हमेशा नई बातें करना और बदलाव के सामने जाना महत्वपूर्ण होता है। इसीलिए भले ही हमें कठिन लगे और तनाव महसूस हो, तब भी हमारा अपने आराम के दायरे से बाहर आना ज़रूरी होता है। दिमाग को प्रशिक्षण देने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, यह विज्ञान ने साबित किया है। कॉलिंग्स हेमिंग्वे और श्लोमो ब्रेजनिट्स ने अपनी पुस्तक maximum brain power challenging the brain for health and wisdom में लिखा है, मानसिक प्रशिक्षण का फ़ायदा अलग-अलग स्तरों पर होता है। वे कहते हैं, जब आप कोई भी काम पहली बार करते हैं तो वह आपको कठिन लगता है, उसे पूरा करने में आपको ज़्यादा परेशानियाँ होती हैं। लेकिन वही काम जब आप दोबारा करते हैं तो पहली बार किया हुआ अभ्यास काम में आता है और वह काम आपको उतना कठिन नहीं लगता। आपको लगता है कि यह काम तो काफ़ी आसान है। असल में काम वैसा ही होता है, लेकिन पहली बार काम करते वक्त मिले हुए अनुभव और प्रशिक्षण का प्रभाव आगे काम आता है। उस वक्त काम करने का जोश और गुणवत्ता भी बढ़ती है। इसका परिणाम यही होता है कि वह काम करते वक्त उस इंसान की स्वयं की छवि भी उन्नत होती है। मानसिक व्यायाम का सबसे साधारण उदाहरण है दूसरों के साथ कोई खेल खेलने या गपशप करने से भी मन में एक नया जोश आ जाता है। इससे अकेलापन और निराशा भी नष्ट हो जाती है।
जब हम 20 की उम्र पार करते हैं, तभी से हमारे न्यूरॉन्स वयस्क होने लगते हैं। बौद्धिक व्यायाम, जिज्ञासा और सीखने की इच्छा इत्यादि चीज़ों की वजह से न्यूरॉन्स के वयस्क होने की यह प्रक्रिया धीमी पड़ने लगती है, जिसकी वजह से उम्र बढ़ने की प्रक्रिया भी कम होने लगती है। इसी के साथ इस कार्य से हमें सकारात्मक नज़रिया और जोश जैसे कई फायदे मिलते हैं। तनाव, दीर्घायु का मारक। कुछ लोग वास्तविक उम्र से ज़्यादा बूढ़े दिखते हैं। अध्ययन से यही पता चला है कि तनाव इसके पीछे की महत्वपूर्ण वजह है। तनाव में शरीर का जितना नुकसान होता है, उतना बाकी किसी भी वजह से नहीं होता। American Institute of State Management ने शरीर के अधःपतन की इस प्रक्रिया का अध्ययन किया और यह निष्कर्ष निकाला कि बीमारी की सबसे बड़ी वजह होती है तनाव। हिडलबर्ग यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल के डॉक्टरों ने एक परीक्षण किया। इसमें उन्होंने एक नौजवान डॉक्टर को नौकरी संबंधी इंटरव्यू के लिए भेजा। इस इंटरव्यू को कठिन बनाने के लिए उन्होंने 30 मिनट गणित के कठिन प्रश्न हल करने के लिए दिए। 30 मिनट के बाद उन्होंने उस डॉक्टर के खून की जांच की तो उन्हें शरीर में काफ़ी बदलाव देखने को मिले। आश्चर्य की बात यह थी कि बीमारी से लड़ने के लिए शरीर में कुदरती तरीके से जिस प्रकार की रोग प्रतिरक्षा शक्ति निर्मित होती है, वह भी तैयार हो गई। लेकिन असली समस्या यही होती है कि यह शक्ति सिर्फ हानिकारक तत्वों पर हमला नहीं करती, वरन अच्छी कोशिकाओं पर भी करती है। इस वजह से कम उम्र में लोग बूढ़े हो जाते हैं। कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी ने भी ऐसा ही एक परीक्षण किया। इसमें उन्होंने उनचालीस माताओं के खून की जांच की। जिन माताओं के बच्चे गंभीर रूप से बीमार थे, उन माताओं की जांच के साथ ही जिनके बच्चे स्वस्थ थे, ऐसी माताओं की भी जांच की। तब उन्हें पता चला कि तनाव कोशिकाओं के टेलीमियर्स पर ही हमला करता है, जिससे कोशिकाओं के पुनर्निर्माण और उम्र पर असर होने लगता है। इस प्रयोग से यही साबित हुआ कि जितना ज़्यादा तनाव होता है, कोशिकाओं पर उतना ही बुरा असर होता है। तनाव कैसे काम करता है? आजकल लोग जीवन बहुत ही तेज गति से जी रहे हैं, साथ ही स्पर्धा भरे माहौल में रह रहे हैं। ऐसी परिस्थितियों में हमारे शरीर को समस्या के संकेत हमेशा ही मिलते रहते हैं और प्रतिक्रिया के तौर पर शरीर में तनाव निर्मित होता रहता है। वैसे देखा जाए तो यह प्रतिक्रिया मतलब तैयार हुआ तनाव अच्छी है, क्योंकि इसकी मदद से हम खुद को अपने आसपास के माहौल में ढाल लेते हैं। विकास की इस यात्रा में इस प्रकार के प्रतिसाद की वजह से हम कठिन परिस्थितियों से उभर कर आएं और समस्याओं से बच सकें। जब हमें खतरे का संकेत मिलता है तो हमारा मस्तिष्क पिट्यूटरी ग्रंथि को सक्रिय करता है, जिससे हमारे शरीर में हार्मोन्स बनते हैं जो कोर्टिकोट्रोपिन छोड़ते हैं। उसे हमारे नर्वस सिस्टम के द्वारा पूरे शरीर में पहुंचाया जाता है। उसके बाद एड्रिनल ग्लैंड को संकेत मिलता है और एड्रीनालाइन और कोर्टिसोल का निर्माण होता है। एड्रीनालाइन हमारी सांस लेने की प्रतिक्रिया की गति और पल्स रेट को बढ़ाता है। इससे हमारे स्नायु तैयार हो जाते हैं जो सामने खतरे से आपको बचाने के लिए सक्षम होते हैं। उसी समय कॉर्टिसोल हमारे शरीर में ब्लड ग्लूकोज और डोपामिन की मात्रा को बढ़ाता है, जिसकी वजह से हम चार्ज हो जाते हैं और समस्या से लड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं।
वैसे देखा जाए तो यह तनाव हमारे काम का है और हमारे बचाव के लिए उपयोगी भी है, लेकिन हर थोड़े समय के बाद इस तनाव का बार बार आना शरीर के लिए यकीनन हानिकारक है। लगातार तनाव में रहना शरीर के लिए हानिकारक होता है, साथ ही यह मस्तिष्क की याददाश्त से संबंधित कोशिकाओं पर भी नकारात्मक असर करता है। लगातार आने वाले तनाव से निराशा पैदा होती है। निराशा ना आए इसके लिए जिन हार्मोन्स का निर्माण होना ज़रूरी है वह भी रुक जाता है। इसकी वजह से बाकी परिणाम भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि चिड़चिड़ाहट, नींद नहीं आना, चिंता और उच्च रक्तचाप। माना कि सामने आने वाली परिस्थितियाँ हमारे मन और शरीर के कार्यरत रहने की ज़रूरत पैदा करती हैं, लेकिन अगर हमें समय से पहले आने वाला बुढ़ापा टालना है तो अपनी दिनचर्या में बदलाव लाकर जीवन को तनाव मुक्त करने की कला सीखनी होगी। तनाव कम करने के लिए सजग रहें। हमें सताने वाले डर व चिंताएँ चाहे असली हों या नकली, लेकिन उससे जो तनाव पैदा होता है उसके परिणाम असली ही होते हैं। उस तनाव के हमारे मन और शरीर पर भी बुरे परिणाम होते हैं। इससे हमारी हजम करने की शक्ति और त्वचा से लेकर कई सारे अंगों पर भी बुरा परिणाम होता है। इसीलिए समस्या आने से पहले ही हमें उसके उपाय खोजने होंगे। कई सारे लोगों ने इसके लिए माइंडफुल मतलब सजग रहने की सलाह दी है। तनाव मुक्त होने के उपायों में सजग रहने का सबसे ज़्यादा महत्व दिया गया है। हम किन परिस्थितियों में कैसा प्रतिसाद देते हैं, इस पर अपना ध्यान एकाग्र करना सजगता का पहला पायदान है। ऐसा करने से हम अपने वर्तमान में जीने लगते हैं और विचारों को अपने नियंत्रण के बाहर जाने से रोक पाते हैं। बीमारी से त्रस्त और तनावग्रस्त रॉबर्टो अलिसबर, जो खुद आगे चलकर माइंडफुलनेस के साइंटिफाइड इंस्ट्रक्टर बने, उनका जीवन इसकी मिसाल है। इसके लिए उन्होंने अपनी व्यस्त जीवन शैली को त्याग दिया। वह कहते हैं, हमें उस ऑटो पायलट को बंद करना सीखना होगा जो कि हमें एक अंतहीन चक्रव्यूह में अटका देता है। हम ऐसे कई सारे लोगों को जानते हैं जो फ़ोन पर बात करते वक्त या टीवी देखते हुए नाश्ता करते हैं। अगर हम उनसे पूछें कि आपने अभी जो ऑमलेट खाया उसमें प्याज था क्या, तो वे जवाब नहीं दे पाते हैं। सजगता की अवस्था तक पहुँचने का एक मार्ग है ध्यान, यानी मेडिटेशन। ध्यान की मदद से हम इस विश्व से हमारी और आने वाली जानकारी को छानकर अपने मन में भेज सकते हैं। सांस से संबंधित व्यायाम और बॉडी स्कैन के माध्यम से भी हम इस लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं। माइंडफुलनेस यानी सजगता को हम प्रशिक्षण के माध्यम से हासिल कर सकते हैं। अगर इसी चीज़ को हम हमेशा और ध्यान एकाग्र करके कर पाते हैं तो हम अपने तनाव पर यकीनन काबू पा सकते हैं। थोड़ा सा तनाव अच्छा होता है। ज़्यादा समय रहने वाला और ज़्यादा मात्रा का तनाव भले ही लंबी आयु के शारीरिक तथा मानसिक स्वास्थ्य के लिए घातक हो, कम मात्रा का तनाव हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। Doctor Howard S Friedman University of California Riverside में मनोविज्ञान के प्रोफेसर हैं।
उन्होंने 20 साल तनाव पर काम किया और यह जानने की कोशिश की कि उनका मानवीय जीवन पर क्या असर होता है। वे इस निष्कर्ष पर पहुँचे कि जो लोग कुछ हद तक तनाव में रहते हैं, वे सामने आई समस्या से लड़ने के लिए तन मन से ताकत लगाते हैं। ये लोग ज़्यादा आरामदेह और सुस्त जीवन जीने वाले लोगों से ज़्यादा स्वस्थ रहते हैं और ज़्यादा जीते हैं। इससे यह साबित हुआ कि नियंत्रित मात्रा में तनाव में रहने वाले लोगों में तनाव का सकारात्मक परिणाम होता है। वे लोग ज़्यादा आनंदित जीवन जीते हैं, अच्छी आदतें बनाते हैं तथा धूम्रपान व मद्यपान जैसी आदतों से दूर रहते हैं। इस किताब में हम 100 साल से ज़्यादा, यानी करीब 110 साल से ज़्यादा जिए हुए लोगों से मिलने वाले हैं। उनसे मिलकर आपको यकीन होगा कि ये लोग काफ़ी अच्छा जीवन जी पाए हैं और ख़ास बात तो यह कि वे आखिरी समय तक काम करते रहे। ज़्यादा बैठे रहने से भी बुढ़ापा चढ़ता है। पश्चिमी देशों में एक जगह पर बैठकर काम करने की संस्कृति बढ़ती जा रही है। इससे उच्च रक्तचाप और मोटापा जैसी बीमारियों से ग्रस्त होने का खतरा रहता है। साथ ही उनकी उम्र पर भी इसका असर होता है। काम की जगह पर या घर में एक ही जगह पर ज़्यादा समय बैठकर काम करने से मांसपेशियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। इससे सांस लेने की प्रक्रिया भी धीमी होने लगती है। एक ही जगह पर बैठे रहने से हाइपरटेंशन, बदहजमी, हृदय रोग तथा हड्डियों का कमज़ोर होना जैसी तकलीफें शुरू हो जाती हैं। हाल ही में किए गए एक सर्वे के अनुसार एक ही जगह पर बैठकर काम करने से प्रतिरक्षा शक्ति पर भी गलत असर होता है और पूरे शरीर तंत्र का काम बिगड़ता है। यह समस्या सिर्फ़ कंपनी या ऑफ़िस में काम करने वाले लोगों की नहीं है, बल्कि हर उम्र के लोगों की है। जिन बच्चों को एक ही जगह पर बैठने की आदत होती है, उन बच्चों में काफ़ी कम उम्र में मोटापे जैसी बीमारियाँ देखने को मिलती हैं। यही मोटापा आगे चलकर बाकी बीमारियों को आमंत्रित करता है। इसीलिए बचपन से ही सक्रिय जीवन शैली की आदत डालना काफ़ी ज़रूरी होता है। एक जगह पर लगातार बैठना उतना भी मुश्किल नहीं है। थोड़ी सी हलचल और रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किया हुआ थोड़ा सा बदलाव इस समस्या को जड़ से निकाल सकता है। हमें अंदर से और बाहर से भी कार्यक्षम रहने के लिए कुछ छोटे मोटे बदलाव करने होंगे। इसके लिए हमें कुछ बातों को अपने जीवन के साथ जोड़ना होगा। मसलन, ऑफ़िस जाते समय पैदल जाएँ। अगर यह संभव नहीं है तो रोज़ कम से कम 20 मिनट पैदल चलें। लिफ्ट के बजाय सीढ़ियों का इस्तेमाल करें। इससे आपकी मांसपेशियाँ मज़बूत हो जाएँगी, सांस लेने की क्षमता भी अच्छी हो जाएगी। सामाजिक कार्यों में सम्मिलित हों। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि जो समय टीवी के सामने बैठकर व्यर्थ जाता है, उस समय में शरीर को हलचल करने का मौका मिलता है। जंक फ़ूड की बजाय फल खाना शुरू करें। इससे बार बार खाना नहीं पड़ेगा और शरीर को ज़्यादा अच्छा खाना मिलेगा। सही मात्रा में नींद लें। सात से नौ घंटे की नींद हमारे लिए सही है, लेकिन उससे ज़्यादा मात्रा में नींद हमें सुस्त बना देती है। छोटे बच्चे या फिर जानवरों के साथ खेलें या किसी खेल टीम के सदस्य बनें। इससे शरीर तो तंदुरुस्त होता ही है, साथ ही मन को भी नई ऊर्जा मिलती है, साथ ही आत्मविश्वास भी बढ़ता है। अपने रोज के कामों को सजगता से देखें, शरीर को हानि पहुँचाने वाली आदतों को पहचानें और उनकी जगहों पर नई सकारात्मक आदतें डालें।
यदि हम अपने रोज़ के जीवन में ये छोटे छोटे बदलाव करते हैं तो इससे हमारा मन और शरीर दोनों तरोताज़ा होते हैं और इसी में लंबी उम्र के बीज बोए जाते हैं। स्वस्थ रहने का राज। माना कि बाहरी और भीतरी दोनों स्तरों पर हमारी उम्र बढ़ती है। माना कि हम शरीर और मन दोनों स्तरों पर बड़े हो रहे हैं, लेकिन लोगों की उम्र पहचानने का सबसे आसान तरीका है उनकी त्वचा। हमारे शरीर के अंदर जो जो बदलाव होते हैं, वे त्वचा पर स्पष्ट दिखते हैं। ऐसा कह सकते हैं कि हमारी त्वचा हमारे भीतर के सिस्टम का आईना होती है। जो लोग मॉडलिंग करते हैं, वे बताते हैं कि किसी भी फैशन शो के एक दिन पहले वे रात को 9 से 10 घंटे की नींद लेते हैं। इससे उनकी त्वचा को एक अनोखी आभा मिलती है और उनकी त्वचा ज़्यादा स्वस्थ व झुर्री रहित दिखने लगती है। विज्ञान ने यह साबित किया है कि युवा रहने के लिए सबसे प्रभावी साधन है नींद। जब हम नींद में होते हैं तो हमारे शरीर में मेलाटोनिन हार्मोन्स तैयार होते हैं, जिनसे हम युवा दिखने लगते हैं। प्रभावशाली एंटीऑक्सीडेंट से भरा हुआ मेलाटोनिन हमें ज़्यादा साल जीने में तो मदद करता ही है, साथ ही इसके और भी कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि इससे बीमारियों से लड़ने की शक्ति बढ़ती है, कैंसर से लड़ने के लिए ज़रूरी घटकों का निर्माण होता है, कुदरती इंसुलिन का निर्माण होता है, अल्जाइमर जैसी बीमारियों की आशंका कम होती है, हृदय रोग रोकने वाले घटकों का निर्माण होता है। इन वजहों से मेलाटोनिन आपको हमेशा युवा रहने में मदद करता है। आपको हमेशा यह ध्यान रखना चाहिए कि 30 साल की उम्र के बाद मेलाटोनिन का बनना अपने आप कम हो जाता है, पर आगे दिए गए उपायों से हम इसको बढ़ा सकते हैं। संतुलित भोजन और उसमें भी कैल्शियम का ज़्यादा मात्रा में सेवन करना, इसका ख्याल रखना कि रोज़ आपके शरीर को सही मात्रा में धूप मिले, सही मात्रा में नींद लेना, गहरी नींद पर प्रभाव डालने वाले तनाव, मद्य, तंबाकू और कैफीन जैसी चीज़ों को टालना। गहरी नींद नहीं लगे तो मेलाटोनिन की मात्रा घटती है। इस बात पर शोध हो रहा है कि क्या कृत्रिम तरीकों से मेलाटोनिन की पूर्ति हो सकती है और उससे लंबी उम्र पाई जा सकती है। अगर ऐसा हुआ तो इससे इस बात की पुष्टि हो जाएगी कि हमेशा युवा रहने का रहस्य हमारे ही अंदर है। युवा रहने का नज़रिया। हमारे मन में असामान्य शक्ति है। हमारा शरीर जवान दिखेगा या बूढ़ा, इस पर मन का काफ़ी प्रभाव होता है। कई सारे डॉक्टर यह मानते हैं कि शरीर से जवान दिखने के लिए मन का कार्यरत होना और जोश से भरा हुआ होना ज़रूरी है। यही ikigai का मुख्य तत्व है। हालाँकि इसका इस्तेमाल सिर्फ समस्या के वक्त करना सही नहीं होगा। हमेशा जोशपूर्ण और कार्यक्षम रहने की कला हमें सीखनी है। योशिवा यूनिवर्सिटी में किए गए एक सर्वेक्षण में दो समान रहस्य पाए गए। एक तो यह कि लोगों के अंदर असामान्य सकारात्मक नज़रिया होता है और दूसरी बात कि वे भावनात्मक दृष्टि से भी सक्षम होते हैं। इसे दूसरी भाषा में बताएं तो जो लोग समस्याओं को और जीवन को सकारात्मक नज़रिए से देखते हैं और अपनी भावनाओं को नई दिशा देना जानते हैं, वे लोग लंबी आयु की यात्रा में सही दिशा में हैं।
स्टोइक नज़रिया, समस्या में होते हुए भी चेहरे की हँसी नहीं खोने वाला इंसान हमेशा युवा दिखता है। वाह। इस प्रकार की संयमित जीवन शैली से चिंताएँ दूर होती हैं और तनाव का स्तर कम होने में मदद मिलती है। सौ साल और उससे भी ज़्यादा लंबी उम्र पाए हुए लोगों में कुछ समान चीज़ें देखने को मिलती हैं। इन लोगों के जीवन में समस्याएँ आई हुई तो होती हैं, लेकिन उन्होंने समस्याओं की ओर देखने का सकारात्मक नज़रिया विकसित किया होता है। वे समस्या का सामना करते हैं और बिना हारे समस्या के ऊपर जीत पाते हैं। 2014 में विश्व में सबसे उम्रदराज इंसान के तौर पर जाने गए 111 वर्षीय अलेक्जेंडर इमिच ऐसा मानते हैं कि बेशक अच्छे जीन्स मिलना लंबी आयु का एक कारण है, लेकिन यही एकमात्र वजह नहीं है। Guinness book of world records में नाम दर्ज होने के बाद जो मुलाकात हुई, उसमें उन्होंने बताया, आप कैसा जीवन जीते हैं, यह बात भी लंबी उम्र के लिए महत्वपूर्ण होती है। दीर्घायु काव्य। जब हम ओगिमी में थे तो करीब सौ साल आयु की एक महिला ने कविता सुनाई। यह कविता उन्होंने उनकी भाषा और जापानी भाषा में गाकर सुनाई। इसका हिंदी तर्जुमा कुछ इस प्रकार होगा। स्वस्थ और दीर्घायु जीवन के लिए सभी पदार्थ थोड़े थोड़े और खुशी से खाएँ। जल्दी सोएँ, जल्दी उठें और तुरंत घूमने जाएँ। हम हर दिन बड़ी शांति के साथ जीते हैं और यात्रा का आनंद लेते हैं। स्वस्थ और दीर्घायु जीवन के लिए हम सभी दोस्तों से अपनेपन का बर्ताव करते हैं। गर्मी हो, बारिश या हो सर्दी, हम लेते हैं आनंद सारी ऋतुओं का। आपकी उंगलियाँ कितने साल की हैं, इसकी चिंता नहीं करें। अपने मस्तिष्क और हाथों की मदद से काम करते रहें। हमेशा काम में मशगूल रहें और काम करते रहें। सौ साल आपकी ओर चलते हुए आएँगे। अब हम अपनी उंगलियों का इस्तेमाल करके अगले पन्ने की ओर जाने के लिए तैयार हैं, जिस पर हम दीर्घायु जीवन और जीवन के उद्देश्य के बीच जो गहरा रिश्ता है उसे समझने वाले हैं। पाठ तीन, Logotherapy से ikigai तक। अपने जीवन का उद्देश्य जानकर लंबी आयु तक जीने की कला। Logotherapy यानी क्या? एक बार विक्टर फ्रैंकल के एक सहयोगी ने एक वाक्य में उनको साइकोलॉजी स्कूल की परिभाषा पूछी तो उन्होंने अपनी राय कुछ इस प्रकार से बयान की। Logotherapy में मरीज सीधा बैठता है और ऐसी बातें सुननी होती हैं जिन्हें कई अवसरों पर सुनना मुश्किल होता है। फिर सहयोगी ने साइको एनालिसिस के बारे में अपनी राय कुछ इस प्रकार से बयान की। साइको एनालिसिस में मरीज काउच पर लेटा हुआ होता है और कई बार ऐसी चीज़ें बोल देता है जो किसी और समय बोलना इतना आसान नहीं होता। फ्रैंकल ने अपने मरीजों से पूछे जाने वाले पहले सवाल के बारे में स्पष्टीकरण देते हुए कहा कि वे हमेशा अपने मरीज से पहला सवाल यही पूछते हैं, आपने आज तक आत्महत्या क्यों नहीं की? इससे मरीज के जीने के लिए कोई ना कोई अच्छी वजह मिल ही जाती है और वह उस उद्देश्य के साथ आनंद से अपनी आगे की यात्रा शुरू करता है। फिर Logotherapy क्या करती है? इसका जवाब एकदम स्पष्ट है। वह आपको जीवन जीने के लिए एक अच्छा सा मकसद ढूँढने में मदद करती है।
Logotherapy लोगों को उनके जीवन का उद्देश्य समझाने में सहयोग कराती है, जिसकी वजह से उनके जीवन का अर्थ प्राप्त होता है, जिसकी वजह से उन्हें जीवन जीने की नई उम्मीद मिलती है और वे नए जोश और उत्साह के साथ आगे का जीवन जीने लगते हैं। साथ ही वे अपनी नकारात्मक कार्यशैली को बदलना और समस्याओं पर विजय प्राप्त करना भी सीख लेते हैं। जीने का उद्देश्य। वियना क्लिनिक में फ्रैंकल ने यह निष्कर्ष निकाला कि लोगों को ज़िंदा रहने के लिए किसी न किसी मकसद की ज़रूरत होती है। उन्होंने जिन लोगों का अध्ययन किया, उनमें से 80 प्रतिशत लोग मानते थे कि उनके पास ज़िंदा रहने के लिए कोई उद्देश्य है और 60 प्रतिशत लोगों ने यह माना कि उनके जीवन में कम से कम एक चीज़ तो ऐसी है जिसके लिए वो मरने को तैयार नहीं है। जीवन के असली अर्थ की खोज में। अपने जीवन का उद्देश्य ढूंढना ही फ्रैंकल के जीवन का मुख्य लक्ष्य बन गया। Logotherapy को अगर संक्षिप्त में बताना है तो उसे नीचे दिए गए पाँच बिंदुओं में बताया जा सकता है। पहला, लोगों को उनके जीवन में खालीपन, चिंता और निराशा का एहसास होता है। दूसरा, थेरेपिस्ट उन्हें यह यकीन दिलाता है कि आपको अपना जीवन का उद्देश्य जानने की तीव्र इच्छा हो रही है। तीसरा, मरीज को उसके जीवन का उद्देश्य मिल जाता है, खासकर निराशा के समय में। चौथा, मरीज अपनी मर्जी से उद्देश्य का चयन करता है और उसे नकारता है। पांचवा, उसे मिले इस नए उद्देश्य की मदद से वह समस्याओं पर विजय प्राप्त करता है और नई विचारधारा और सकारात्मक नज़रिए से जीवन जीने लगता है। फ्रैंकल का अपने खुद के सिद्धांतों के साथ जीने के लिए और समय आया तो मरने के लिए भी तैयार थे। ऑस्विट्स में जब वह कैद में थे तो उन्होंने अपने अनुभव से एक बात जानी। उन्होंने जाना कि आप लोगों से हर एक चीज़ छीन सकते हो, लेकिन किसी भी परिस्थिति को किस नज़रिए से देखना है और उसका किस भावना के साथ सामना करना है, यह आज़ादी आप किसी से कभी भी नहीं छीन सकते। ये सभी बातें उन्होंने खुद अपने अनुभव से जानी और बिना किसी मदद के खुद समस्याओं का सामना भी किया। इसी चीज़ से उन्हें जीवन भर प्रेरणा मिली। अस्तित्व की लड़ाई। जब भी हमारे जीवन में कोई उद्देश्य नहीं होता है या धुंधला होता है तो हमें अपने अस्तित्व के बारे में भी निराशा महसूस होने लगती है। फ्रैंकल इसे किसी साधारण निराशा के समान नहीं समझते। उनका मानना है कि इस निराशा में ऊर्जा होती है, जो नवनिर्माण की वजह बनती है। इसीलिए वह तो इस निराशा को एक सकारात्मक भावना मानते हैं। बाकी थेरेपीज की तरह Logotherapy इस निराशा को मानसिक बीमारी नहीं मानती, उल्टा उसे आध्यात्मिक खोज मानती है। यह तो एक कुदरती प्रक्रिया है जिसमें लोग खुद से या किसी और की मदद से अपने अस्तित्व की खोज करते हैं। इसकी मदद से वे एक नई संतुष्टि की अनुभूति पाते हैं और अपने जीवन का अंतिम लक्ष्य पाने की यात्रा करते हैं। जब भी किसी इंसान को इस प्रकार की मदद की ज़रूरत होती है तो Logotherapy उसकी मदद करने के लिए आगे आती है। साथ ही उसके अंदर की दुविधा को दूर करके उसे अपने लक्ष्य की ओर जाने में मदद करती है। मैन सर्च फॉर मीनिंग नामक किताब में फ्रैंकल ने ऐसी कल्पना की है, जिसे क्यों का जवाब मिल जाता है, उसे कैसे का जवाब भी मिलता है।
अपने अनुभव से फ्रैंकल मानते हैं कि हमने आज तक क्या हासिल किया है और हमें आगे क्या हासिल करना है, इसके बीच जो अंतर होता है वो हमारे अंदर तनाव का निर्माण करता है। यही तनाव हमारे अच्छे स्वास्थ्य की वजह बनती है। जब हमें अपने जीवन में कोई चीज़ हासिल करनी होती है तो हम आराम तलब और सुस्त जीवन जीना पसंद नहीं करते, उल्टा हम चुनौतियों से भरा जीवन पसंद करते हैं। इसके विरुद्ध आज के आधुनिक समाजों में लोग उन्हें क्या करना अच्छा लगता है वह करने के बजाय उन्हें जो बताया जाता है वह करते हैं। खुद की पसंद का काम छोड़कर दूसरे जो काम कर रहे हैं वह काम करते हैं। सिर्फ आर्थिक आज़ादी मिले इस भागदौड़ में वे अपने मन के खिलाफ काम करने को तैयार होते हैं। लेकिन कभी-कभी यह आंतरिक लड़ाई इतने बड़े पैमाने पर पहुंच जाती है कि आत्महत्या के विचार उनके मन में आते हैं। संडे न्यूरोसिस इसका ही एक प्रकार है। इतवार की छुट्टी के दिन लोगों के सामने कोई व्यावसायिक कार्य या दूसरा कोई काम ना होने की वजह से उन्हें सुबह उठते वक्त कोई उद्देश्य नहीं मिलता। उन्हें अपने अंदर एक खालीपन महसूस होता है। आज मैं उठकर क्या करूंगा? इस सवाल का जवाब उन्हें ढूंढना पड़ता है। आज का दिन खुशी से कैसे बिताएं? इस सवाल के जवाब की वे खोज करने लगते हैं। असल में वे लोग ikigai की खोज करने लगते हैं। मुझे खालीपन महसूस हो रहा है। वियना पॉलीक्लिनिक हॉस्पिटल में फ्रैंकल ने जब परीक्षण किया तो उन्हें पता चला कि 55% लोग कुछ हद तक अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रहे हैं। Logotherapy के हिसाब से जब भी किसी इंसान को उसके जीवन का उद्देश्य प्राप्त होता है तो वह अपने अस्तित्व की यह लड़ाई जीत लेता है। फ्रैंकल अपने अनुभव से बताते हैं कि उन्होंने अपने उद्देश्य को कृति में परिवर्तित किया। जब वह अपने भूतकाल में झांक कर देखते हैं तो उन्हें किसी प्रकार का अफसोस नहीं होता, क्योंकि उन्होंने अपने जीवन का उद्देश्य पूरा किया है और इसके प्रति उन्हें संतुष्टि का एहसास होता है। Logotherapy के माध्यम से अच्छे जीवन की ओर यात्रा। कुछ महत्वपूर्ण बातें। सार्त्र कहते हैं कि हम अपने जीवन का उद्देश्य बनाते नहीं, बल्कि उसे खोज कर निकालते हैं। हम में से हर एक के पास जीवन का उद्देश्य होता ही है और जीवन के हर पड़ाव पर उसमें थोड़ा बहुत बदलाव आता रहता है। जिस प्रकार से अगर हम किसी चीज़ के बारे में ज़रूरत से ज़्यादा चिंता करते हैं तो वैसी चीज़ें घटने लगती हैं। उसी प्रकार अगर हम अपने लक्ष्य पर ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान देते हैं तो वह चीज़ हमसे अपने आप दूर जाती है। खुशमिजाज और जोशपूर्ण माहौल में निराशा और नकारात्मकता दूर जाती है। हम में से हर किसी के पास असाधारण और महान कार्य करने की क्षमता होती है। हम उस महान लक्ष्य को हासिल करेंगे या नहीं, इस पर निर्भर नहीं करता कि हम किस परिस्थिति में हैं, बल्कि इस पर करता है कि हम उस परिस्थिति में क्या निर्णय लेते हैं। अगले कुछ पन्नों में हम फ्रैंकल के किए हुए परीक्षणों की जानकारी लेने वाले हैं, जिनकी मदद से हमें यह पता चलेगा कि जीवन के उद्देश्य से हमारे जीवन पर कैसा असर होता है। Case study one, Viktor Frankl.
जर्मन प्रताड़ना शिविर में जो कैदी थे, उनका अध्ययन करने के बाद मनोवैज्ञानिकों को यह पता चला कि जिन कैदियों को वहाँ से बाहर जाने के बाद बाहर के जगत में कुछ करना था, उन लोगों के ज़िंदा बाहर आने की उम्मीद ज़्यादा थी। फ्रैंकल के बारे में भी यह बात सही साबित हुई। वहाँ से बाहर आने के बाद उन्होंने जब Logotherapy की कार्यशाला शुरू की तो उन्हें पता चला कि वह खुद इसका पहला मरीज़ हैं। फ्रैंकल को एक लक्ष्य हासिल करना था, जिसकी वजह से वह उन शिविरों में अपने आप को संभाल पाए। वहाँ से बाहर आकर वह जब ऑस्विस में आए तो उनके पास सभी बातें लिखित में थी और उन्हें उन बातों को प्रकाशित करना था। जब उनका सभी लेखन जब्त कर लिया गया था, तब भी वे सभी बातें लिखने के लिए तैयार थे। शायद यही वजह थी कि शिविर में हो रहे जुल्म वह सहजता से झेल पाए। इतना ही नहीं, टाइप्स जैसी खतरनाक बीमारी से भी वह अपने आप को बचा पाए और उनके जीवन को अर्थ प्राप्त हुआ। वह हर हाल में अपना अध्ययन जारी रखते और उससे संबंधित जो भी बातें उन्हें लिखनी होती, उन्हें वह कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों पर लिखकर रखते थे। केस स्टडी टू, अमेरिकी राजनीतिक। उत्तरी अमेरिका से एक राजनयिक फ्रैंकल से पुनः उपचार वहीं से प्रारंभ कराने आए थे, जिसे कि उन्होंने पाँच वर्ष पहले अमेरिका में लेना शुरू किया था। जब फ्रैंकल ने उनसे पूछा कि पिछली जगह पर उन्होंने उपचार लेना शुरू क्यों किया था, तब राजनयिक ने बताया कि वह अपनी नौकरी और देश की पराराष्ट्र नीतियों से नफरत करते हैं। इन नीतियों का उन्हें पालन करना तथा करवाना पड़ता है। वह जिस अमेरिकी मनोविश्लेषण से वर्षों तक उपचार करा रहे थे, वह यही कहता था कि राजनयिक अपने पिताजी और उसी तरह अपनी सरकार तथा नौकरी के साथ जो दोनों पितृसत्तात्मक छवि का प्रतिनिधि हैं, शांति कायम करें ताकि वैचारिक भिन्नता कम होती दिखे। फ्रैंकल ने महज कुछ सत्रों के बाद उन्हें बताया कि उनकी परेशानी इस वजह से है कि वह कोई अलग करियर पकड़ना चाहते हैं और राजनयिक ने उस विचार को दिमाग में रखते हुए अपना उपचार पूरा किया। पाँच वर्षों के बाद विक्टर फ्रैंकल को पूर्व राजनयिक ने बताया, पाँच वर्षों के बाद फ्रैंकल को पूर्व राजनयिक ने बताया कि अब वह किसी दूसरे क्षेत्र में काम कर रहे हैं और उनकी सभी परेशानियाँ दूर हो गई हैं। वह किसी भी इलाज के बिना अपना जीवन खुशी से जी रहे हैं। फ्रैंकल की राय में उस राजनयिक को वर्षों तक मनोवैज्ञानिक विश्लेषण कराने की ज़रूरत ही नहीं थी। असल में उन्हें मरीज समझने की भी ज़रूरत नहीं थी। वह तो अपने जीवन के उद्देश्य की तलाश में थे। जब उन्हें अपने जीवन का असली उद्देश्य मिला तो अपने आप ही वह ज़्यादा आनंददायक और संतुष्ट जीवन जीने लगे। केस स्टडी थ्री, आत्महत्या की कोशिश करने वाली माँ। एक माँ जिसका 11 साल का लड़का दुनिया छोड़कर चला गया, फ्रैंकल के क्लिनिक में अपना इलाज करवाने के लिए आई। उसका दूसरा लड़का जन्म से लकवाग्रस्त था और उसने उस बेटे के साथ अपने आप को भी ख़त्म करने की कोशिश की थी। लेकिन उस लड़के को ऐसा लग रहा था कि उसके जीवन का कोई उद्देश्य है और वह ज़िंदा रहना चाहता है। लेकिन अगर उसकी माँ ने उसे मार डाला तो उसका उद्देश्य पूरा नहीं हो पाएगा।
उस महिला ने अपनी यह समस्या चर्चा सत्र में सभी के सामने रखी। उसकी मदद करने के लिए फ्रैंकल ने एक दूसरी महिला को स्टेज पर बुलाया और उसे ऐसी कल्पना करने के लिए कहा कि वह बूढ़ी हो चुकी है और जीवन की आखिरी साँसें गिन रही है। उसके पास बहुत सारा पैसा है, लेकिन उसका कोई बच्चा नहीं है। उसे ऐसा लग रहा है मानो सब कुछ होने के बाद भी जीवन व्यर्थ हो गया। पर यही प्रयोग आत्महत्या की कोशिश करने वाली महिला को अपने को मृत्युशैया पर पड़ा मानकर करने के लिए कहा गया। तो उसे लगा कि उन दोनों बच्चों के लिए उससे जो भी मुमकिन था उसने किया। उसने अपने लकवाग्रस्त बच्चे को अच्छा जीवन दिया और उसे दयालु तथा समुचित रूप से खुशहाल व्यक्ति के रूप में बदल दिया। वह रोते हुए कहने लगी, जहाँ तक मेरा सवाल है, मैं शांतिपूर्वक अपने जीवन पर नज़र डाल सकती हूँ, जिसके आधार पर मैं कह सकती हूँ कि मेरा जीवन सार्थकता से भरा है और मैंने पूरी तरह से जीने के लिए मेहनत की है। मैंने अपनी सर्वोत्कृष्ट कोशिशें, खासकर अपने बेटे के लिए की। मेरा जीवन व्यर्थ नहीं है। इस प्रकार अपने को मृत्युशैया पर पड़ा मानने की कल्पना और अतीत पर नज़र डालने के लिए कहने से आत्महत्या की इच्छुक उस महिला को जीवन का एक मकसद पता चला और एक ऐसा लक्ष्य भी मिला जिसके बारे में वह अभी तक सजग नहीं थी। केस स्टडी फोर, दुख से पीड़ित डॉक्टर। एक बार बुज़ुर्ग डॉक्टर फ्रैंकल से थेरेपी लेने के लिए आए। दो साल पहले ही उनकी पत्नी का देहांत हो गया था, जिस वजह से वह काफ़ी दुखी थे। इस निराशा से बाहर आने के लिए कोई इलाज तलाशने वह आए थे। उन्हें कोई भी सलाह देने और यह जानने से पहले कि उनके साथ क्या हुआ और क्या नहीं, फ्रैंकल ने उनसे पूछा कि मान लो तुम्हारी पत्नी की जगह तुम्हारी मृत्यु हो गई होती तो क्या हुआ होता? डॉक्टर ने घबरा कर कहा कि उसकी पत्नी तो काफ़ी सीधी थी, उसे काफ़ी यातनाएँ झेलनी पड़ती, काफ़ी पीड़ाएँ सहन करनी पड़ती। यह सुनकर फ्रैंकल ने कहा, देखा डॉक्टर, आप कितने महान हो। आपने अपनी पत्नी को इन सभी तकलीफों से बचाया। आप खुद दुख भुगत रहे हो, लेकिन आप अपनी पत्नी से इतना प्यार करते हो कि उन्हें इन सभी से मुक्त किया। यह सुनकर वह डॉक्टर बिना कुछ बोले कुछ पल फ्रैंकल का हाथ अपने हाथ में लिए रुके और चले गए, लेकिन उनकी आँखें बहुत कुछ बोल रही थी। वह अपनी पत्नी का गम सहने लायक हो गए थे। उनके जीवन को नया उद्देश्य मिला। मोरिता थेरेपी। जिस दशक में Logotherapy की खोज हुई, उसी दशक में कुछ साल पहले जापान में शोमा मोरिता ने भी जीवन उद्देश्य के आधार पर एक थेरेपी को विकसित किया था। इसका उपयोग न्यूरोसिस, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर और ऑपरेशन या इलाज के बाद आने वाली निराशा से लड़ने के लिए होता है। ऐसा मनोचिकित्सक होने के साथ साथ शोमा मोरिता जैन बुद्धिस्ट भी थे। उनके इलाज करने के तरीके ने जापान पर एक अनोखी आध्यात्मिक छाप छोड़ी है। ज़्यादातर पश्चिमी मनोपचारों में इंसान की भावनाओं पर काम किया जाता है। उन्हें अपनी भावनाओं पर काम करने की या उन्हें काबू में रखने की सलाह दी जाती है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि हम जिस प्रकार की भावनाएँ अपने मन में रखते हैं, उसी प्रकार से सोचते हैं और जिस प्रकार की सोच रखते हैं, वही चीज़ें हमारी क्रिया में भी व्यक्त होती हैं।
इसके विपरीत मोरिता थेरेपी में भावनाओं को जानकर उन्हें स्वीकार करने की सलाह दी जाती है, क्योंकि वह ऐसा मानते हैं कि भावनाएँ हमारी क्रियाओं को दिशा देती हैं। अभी हमारी जो भावनाएँ हैं उन्हें स्वीकार करने के साथ साथ नई भावनाओं का निर्माण करने की कला भी सिखाई जाती है। मोरिता के हिसाब से यह कला अनुभव से और कोशिशों से हासिल की जा सकती है। मोरिता थेरेपी में किसी भी लक्षण को नज़रअंदाज करने की सलाह नहीं दी जाती। उल्टा इसमें हमारी इच्छाओं, आकांक्षाओं, डरों, निराशाओं व चिंताओं आदि सभी भावनाओं का स्वीकार करने की सलाह दी जाती है। Morita therapy and the true nature of anxiety based disorder नामक किताब में मोरिता लिखते हैं, आपको भावनाओं के बारे में समृद्ध होना चाहिए। मोरिता नकारात्मक भावनाओं को छोड़ने की संकल्पना के बारे में एक कथा के माध्यम से लोगों के सामने रखते हैं। वह कहते हैं, समझो किसी गधे को एक खंबे से बांधकर रखा जाए तो वह अपने आप को छुड़ाने की नाकाम कोशिश करता रहता है। इस कोशिश में वह खंबे के ही गोल गोल चक्कर लगाता है, लेकिन उसे लगता है कि उसने बड़ी लंबी यात्रा की है। वह जितनी कोशिश करता है, उतना ही उसका उस खंबे से नाता और गहरा होता जाता है। इंसान के साथ भी ऐसा ही होता है। वह जितना अपने सनक भरे विचारों से दूर भागने की कोशिश करता है, उतना वह उन विचारों से और जुड़ता चला जाता है। मोरिता इलाज पद्धति के मूल सिद्धांत। पहला, अपनी भावनाओं को स्वीकार करें। जब आपको किसी काम के बारे में सनक भरे विचार आ रहे हों, यानी वे विचार आप पर हावी हो गए हों, तो उन्हें रोकने की कोशिश नहीं करें या उनसे भागने की कोशिश भी नहीं करें। अगर आप ऐसा करेंगे तो विचार और भी गहरे होते जाएँगे। इंसानी भावनाओं के बारे में बताते हुए ज़ेन मास्टर कहते हैं कि आप अगर समंदर की एक लहर को दूसरी लहर से तोड़ने जाओगे तो समंदर की गहराई में ही कहीं खो जाओगे। हम कोई भी भावना गढ़ नहीं सकते, वह तो अपने आप निर्मित होती है। हमें तो सिर्फ उसका स्वीकार करना होता है, उसका स्वागत करना होता है। भावनाएँ मौसम की तरह होती हैं, हम उनका अंदाज नहीं लगा सकते, बस उनको बदलते देख सकते हैं। इस बारे में बताते हुए वियतनामी संत तिक न्यात हन की एक पंक्ति याद आती है। उस पंक्ति में तिक न्यात हन अपने अकेलेपन से बात करते हुए कहते हैं, आज तुम कैसे हो? चलो दोनों साथ में बैठते हैं और मैं तुम्हारा इलाज करूंगा। दूसरा, जो कर रहे हों वही करें। लक्षणों को नज़रअंदाज किए बगैर आप जो कर रहे हों वह करते रहें, क्योंकि इलाज पद्धति अपना काम करती रहेगी। हमें बस अपना ध्यान वर्तमान पर केंद्रित करते रहना है। अगर परिस्थिति को स्वीकार करने से तकलीफ हो रही है तो उस तकलीफ पर ध्यान केंद्रित करें। उसके लिए किसी भी प्रकार के काल्पनिक या बौद्धिक बहाने नहीं तलाशें। इलाजकर्ता का काम इतना ही होता है कि वह मरीज को परिस्थिति का सामना करने के लिए तैयार करे। मोरिता इलाज में कभी भी लोगों को वजह ढूँढने के लिए या स्पष्टीकरण देने के लिए नहीं कहा जाता। उल्टा उन्हें उनकी क्रियाओं और अनुभव से सीखने की छूट दी जाती है। पश्चिमी मनोचिकित्सा में जिस प्रकार से डायरी लिखकर टिप्पणियां करने की सलाह दी जाती है, वैसे कोई सलाह यहाँ नहीं दी जाती। उल्टा अपने अनुभव के आधार पर लोग उसे खुद उजागर करें, ऐसी सलाह दी जाती है।
तीसरा, अपने जीवन उद्देश्य की खोज करें। हम अपनी भावनाओं पर भले ही नियंत्रण नहीं पा सकें, लेकिन अपनी दिनचर्या पर काबू ज़रूर पा सकते हैं। इसीलिए हमारे पास जीवन का स्पष्ट उद्देश्य होना चाहिए और मोरिता मंत्र का पालन करने की तैयारी होनी चाहिए। अभी मुझे क्या चाहिए, मैं अभी क्या करूँ, ऐसे सवालों के जवाब हमें अपने अंदर से ही मिलते हैं। बस उन्हें खोजने के लिए अपने अंदर के Ikigai को ढूँढने की तैयारी चाहिए। मोरिता थेरेपी के चार पड़ाव। मोरिता थेरेपी लगभग 15 से 21 दिन तक चलती है, जिसमें चार महत्वपूर्ण पड़ाव होते हैं। पहला, अलग रहना और आराम, पाँच से सात दिन। पहले हफ्ते में मरीज को एक कमरे में आराम करने के लिए भेजा जाता है और बाहरी जगत की चीज़ों से अलग रखा जाता है। टीवी, किताबें, दोस्त, इन सभी से उनका संपर्क तोड़ा जाता है। मरीज ज़्यादातर समय सोया हुआ रहता है। इस दौरान व्यक्ति को अपने भावनाओं में होने वाले बदलाव का अध्ययन करने की सलाह दी जाती है। इन सात दिनों में कुछ भी नहीं करने की वजह से मरीज काफ़ी परेशान हो जाता है और कुछ भी करने के लिए उतावला हो जाता है, जिसके बाद उसे चिकित्सा के अगले चरण में भेजा जाता है। दूसरा, हल्का पेशेवराना प्रशिक्षण, पाँच से सात दिन। इस चरण में मरीज शांत माहौल में कामों को दोहराता है। ऐसे कामों में से एक के तहत उसे डायरी में अपने विचारों और भावनाओं को लिखने को भी कहा जाता है। मरीज एक हफ्ते तक एकाकी जीवन बिताने के बाद बाहर निकलता है, कुदरती माहौल में टहलता है और श्वसन संबंधी व्यायाम करता है। वह बागवानी, चित्रकला या पेंटिंग जैसे हल्के फुल्के कार्य करता है। इस दौरान उपचारकता के अलावा और किसी को भी मरीज के साथ बात करने की अनुमति नहीं होती है। तीसरा, पेशेवराना थेरेपी, पाँच से सात दिन। इस दौरान मरीज को शारीरिक गतिविधियों वाले काम दिए जाते हैं। डॉक्टर मोरिता अपने मरीज को पहाड़ पर लेकर जाते हैं और उससे पेड़ काटने जैसे काम करवाते हैं। इसके साथ ही लिखना, पेंटिंग या सिरामिक बर्तन बनाना जैसे काम भी बताए जाते हैं। इस चरण में मरीज संबंधित लोगों के साथ केवल काम के बारे में बातचीत कर सकता है। चौथा, सामाजिक और वास्तविक दुनिया से जुड़ना। इस पड़ाव में मरीज अस्पताल छोड़ देता है और उसे सामाजिक जीवन में फिर से प्रवेश कराया जाता है। इसके बाद भी व्यक्ति थेरेपी के दौरान सीखे हुए ध्यान और कला का इस्तेमाल करता रहता है। इस पूरी प्रक्रिया का एक ही मकसद होता है, दुनिया को एक नया और एक ऐसा विकसित इंसान देना जिसके पास उसके जीवन का कोई उद्देश्य है। एक ऐसा इंसान जो किसी भी सामाजिक या मानसिक दबाव में आए बिना किसी उद्देश्य से प्रेरित होकर काम करता है। नाइकन ध्यान पद्धति। जेन मास्टर मोरितो इस आत्म परीक्षण से संबंधित ध्यान पद्धति नाइकन के अभ्यासक हैं। उनकी पूरी इलाज प्रक्रिया इस कार्य प्रणाली और ज्ञान पर आधारित है। उनके हिसाब से हर एक को अपने आप से तीन मूलभूत सवाल पूछने चाहिए।
मुझे किसी इंसान से क्या मिला है? मैंने उस इंसान को क्या दिया है? मेरी वजह से उस इंसान को क्या तकलीफ़ हुई है? इन सवालों को पूछने के बाद किसी इंसान की वजह से हमें जो तकलीफ़ होती रहती है, वह अपने आप कम हो जाती हैं। सामने वाले इंसान के दोषी महसूस नहीं होने पर हमें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होता है। मोरितो कहते हैं, अगर आप गुस्से में हो और आपका झगड़ा करने का मन कर रहा है तो तीन दिन रुकें और फिर झगड़े की शुरुआत करें। झगड़े की तीव्रता अपने आप कम हो जाएगी। और अब Ikigai. Logotherapy और मोरिता थेरेपी ये दोनों आप अपने अनुभव से प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए किसी भी मार्गदर्शक या आध्यात्मिक शिविर की आवश्यकता नहीं है। Ikigai आपके अस्तित्व की लड़ाई है। इस बार यह लड़ाई आपने जीती और आपको अपना Ikigai पक्का हो गया तो सिर्फ़ साहस के साथ रास्ते पर चलने की ज़रूरत होती है। एक बार यह लड़ाई आपने जीती और आपको अपना Ikigai पक्का हो गया तो सिर्फ़ साहस के साथ रास्ते पर चलने की ज़रूरत होती है। आगामी अध्यायों में हम इस रास्ते पर चलने के लिए लगने वाले मूलभूत साधनों की जानकारी लेने वाले हैं। आपको उस मार्ग पर चलने की ज़रूरत होगी। आपने जिस कार्य का चुनाव किया है, उसके प्रति आपके मन में आस्था हो, आपका आहार सही हो, आप कम मात्रा में ही सही, लेकिन रोज़ व्यायाम करते हो, कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी हार नहीं मानकर उनका सामना करने की आपकी तैयारी हो तो इस विश्व में परिवर्तन और विकास के कई मौके उपलब्ध होते हैं, जो आपको अपने लक्ष्य तक लेकर जाते हैं। आपको जिस काम को करने की प्रेरणा मिलती है, उस काम में अपने आप को झोंकने के लिए तैयार हैं क्या? पाठ चार, अपने हर काम में प्रवाह की खोज। कार्य और खाली समय का इस्तेमाल अपने विकास के लिए कैसे करें? हम जैसा हमेशा करते हैं, वैसे बनते हैं। इसलिए उत्कृष्टता कोई क्रिया नहीं है, यह तो हमारी आदत है। अरस्तु, प्रवाह के साथ जाना। ऐसा सोचिए कि आप अपनी सबसे मनपसंद जगह पर स्केटिंग कर रहे हो। सफ़ेद रेत जैसी बर्फ़ आपके दोनों ओर उड़ रही है। माहौल एकदम खुशमिजाज है और आपको बड़ा आनंद आ रहा है। आपका पूरा ध्यान स्केटिंग पर है। कौन से समय कौन सी हलचल करनी है, यह आपको पक्का पता है। वहाँ ना भूतकाल है, ना भविष्य। वहाँ तो सिर्फ़ वर्तमान का अस्तित्व है। आप बर्फ़ का आनंद ले रहे हैं। स्केटिंग करने में आप इतने मस्त हो गए हैं कि स्केटिंग, आप और सजगता, ये तीनों बातें तीन नहीं रहकर एक हो गई हैं। आप अनुभव में पूरी तरह डूब चुके हैं। दूसरा कोई भी ख्याल आपके मन में नहीं आता, ना ही आपको तकलीफ़ देता है। आपका अहंकार गायब हो जाता है और आप उस कार्य के साथ एक रूप हो जाते हैं। बी वाटर माय फ्रेंड इस पंक्ति में ब्रूसली ने एक रूपता के अपने अनुभव का बयान किया है। हम में से सभी ने कभी ना कभी इस एकरूपता का अनुभव किया होगा। जब हम अपना सबसे पसंदीदा काम करते हैं तो हमें अपनी इंद्रियों का और समय का कोई अनुभव नहीं होता। कुछ लोग खाना बनाने लगते हैं और घंटों बीत जाने के बाद भी उन्हें पता नहीं चलता। कुछ लोग दोपहर में कोई किताब पढ़ने बैठते हैं और खाना पीना भूलकर उसमें खो जाते हैं।
हम तालाब में तैरने या समंदर में सर्फिंग के लिए जाते हैं तो हमने पानी में कितना समय बिताया, यह दूसरे दिन मांसपेशियों में होने वाला दर्द ही बताता है। इसके उलट जब भी हम कोई नापसंद काम करते हैं तो समय बीतता ही नहीं है। हम हमेशा घड़ी की तरफ़ देखते रहते हैं, न वह आगे बढ़ती है, न ही हमारा काम। अल्बर्ट आइंस्टाइन सापेक्षता के नियम के बारे में हँसी मज़ाक में कहते थे, अगर आपने गैस स्टोव के ऊपर हाथ रखा हो तो एक मिनट भी एक घंटे जैसा लगता है। और वहीं अगर आप किसी सुंदर लड़की का हाथ पकड़कर बैठे हों तो एक घंटा भी पल भर जैसा लगता है। यही सापेक्षता है। इसमें सबसे मज़ेदार बात यह है कि जो काम किसी एक को पसंद आता है, वह दूसरे को तकलीफदेह लगता है। ऐसा कौन सा काम है जिसे करते वक्त हम सबसे ज़्यादा आनंदित होते हैं और समय को भूल कर उस काम में पूरा डूब जाते हैं, सभी समस्याओं को भूल जाते हैं? इस सवाल का जवाब ढूंढना ही Ikigai की खोज है। प्रवाह की शक्ति। मनोवैज्ञानिक मिहली सिसी कजेंट मिहली के मन में भी यह सवाल खड़े हुए थे और उन्होंने उनके जवाबों की खोज की। किसी काम के साथ एकरूप हो जाना, उस काम को करते वक्त पूरा होश खोकर उसमें खो जाने की अवस्था को उन्होंने प्रवाह, फ्लो का नाम दिया। उन्होंने बताया कि प्रवाह का मतलब ऐसी अवस्था है जिसमें हम आनंदित, उत्साहित व सृजनशील जीवन जीते हैं और तन मन खोकर उस कार्य में जुड़ जाते हैं। जैसे अपने Ikigai के अनुरूप जीवन जीते हुए खुशी पाने का कोई जादुई सूत्र नहीं है, उसी प्रकार से प्रवाह में जाने के लिए भी कोई विधि नहीं है। उस अवस्था में पहुँचने के लिए और उसी अवस्था में रहने के लिए सर्वोत्कृष्ट अनुभव की आवश्यकता होती है। इस अनुभव को पाने के लिए हमें अपने आप को ऐसे कामों में व्यस्त करना चाहिए जो हमें इस अनुभव के नज़दीक लेकर जाते हों। ठूस कर खाने, ड्रग्स और शराब का सेवन करने और टीवी के सामने बैठकर जमकर चॉकलेट खाने जैसी क्षणिक व नकली आनंद देने वाली चीज़ों में नहीं फंसते हुए उच्च स्तर और स्थायी आनंद खोजने की आवश्यकता होती है। सिसी कजेंट मेहली ने flow, the psychology of optimal experience नामक पुस्तक में प्रवाह के बारे में लिखा है। इस अवस्था में इंसान अपने कार्य में इतना खो जाता है कि आसपास क्या घट रहा है, इससे उसको कोई फर्क ही नहीं पड़ता। वह कार्य ही उसके लिए प्रेरणा का सबसे बड़ा स्रोत होता है। उस काम को करने से जो फायदा होने वाला है उसके बारे में नहीं सोचते हुए सिर्फ काम करना ही उसे ज़्यादा आनंद देता है। उस आनंद को पाने के लिए वह किसी भी हद तक जा सकता है। सिर्फ सृजनात्मक कार्य करने वाले लोग इस अवस्था में जीते हों ऐसा नहीं है। कई सारे एथलीट्स, खिलाड़ी, शतरंज खेलने वाले, यहाँ तक कि कई सारे इंजीनियर भी अपना काफ़ी सारा समय इस अवस्था में बिताते हैं। सिसी कजेंट मेहली के हिसाब से शतरंज का खिलाड़ी चाल सोचते वक्त, गणितज्ञ सूत्र खोजते वक्त और डॉक्टर ऑपरेशन करते वक्त इस अवस्था में जाते ही हैं। मनोविज्ञान के प्रोफेसर सिसी कजेंट मेहली ने कई सारे प्रयोग करने के बाद यही नतीजा निकाला कि प्रवाह की अवस्था हर उम्र, संस्कृति और विश्व के किसी भी कोने में रहने वाले लोगों के लिए एक जैसी ही होती है। न्यूयॉर्क हो या ओकिनावा, सभी की प्रवाह की अवस्था एक जैसी होती है।
लेकिन जब हम उस अवस्था में जाते हैं तो मन पर उसका क्या परिणाम होता है? जब हम प्रवाह की अवस्था में जाते हैं तो हम उस कार्य में पूरी तरह से खो जाते हैं। उस समय हमारे मन में दूसरा कोई भी विचार नहीं होता। लेकिन जब हम प्रवाह में नहीं होते हैं तो हम एक काम करते रहते हैं और हमारा मन दूसरे विचारों में खोया हुआ होता है। अगर कोई महत्वपूर्ण काम करते वक्त आपको ऐसा महसूस हो कि आपकी एकाग्रता सदा भंग हो रही है तो आगे दिए गए उपाय ज़रूर करके देखें, आपको प्रवाह में आने में मदद होगी। प्रवाह लाने वाली सात अवस्थाएँ। डिपॉल यूनिवर्सिटी के शोधकर्ता ओवेन शॉफर के अनुसार प्रवाह में आने के लिए नीचे दी गई चीज़ों की ज़रूरत होती है। पहला, क्या करना है इसका पता होना आवश्यक है। दूसरा, कैसे करना है यह पता होना चाहिए। तीसरा, हम इस कार्य को कितने अच्छे तरीके से कर सकते हैं इसकी जानकारी होना। चौथा, कहाँ जाना है यह पता होना चाहिए जब कार्य में दिशा महत्वपूर्ण होती है। पांचवा, सामने कौन सी चुनौतियाँ हैं इसकी जानकारी होना। छठा, कौन सी कुशलताओं की ज़रूरत है यह पता होना। सातवां, मन विचलित ना होना। उपाय एक, मुश्किल काम खोजें लेकिन ज़्यादा कठिन ना हो। शॉफर की कार्यप्रणाली कहती है कि ऐसा कोई काम खोजें जिसे करने में हमें थोड़ी कठिनाई हो, हमारी आराम के दायरे से वह काम थोड़ा बाहर हो। हर काम, खेल या नौकरी के अपने नियम होते हैं और हमें उन नियमों के आधार पर ही वे काम करने पड़ते हैं। इसी तरह उन कामों को पूरा करने के लिए हमें कुछ कुशलताओं की भी आवश्यकता होती है। हम जो काम कर रहे हैं उसे करने के लिए अगर कम कुशलता की आवश्यकता हो तो हमें उस कार्य को करने में मज़ा नहीं आता, वह कार्य हमें बोरिंग लगता है। जो गतिविधियाँ बेहद आसान होती हैं वे उदासीनता को बढ़ाती हैं। इसके विपरीत अगर कोई काम हमारी क्षमता के बाहर का हो और उसे पूरा करने में ज़्यादा गुणवत्ता और कुशलता की ज़रूरत होती है तो उस काम को अधूरा छोड़ने की संभावना ज़्यादा होती है। ऐसा होता है तो दुगना नुकसान होता है। एक तो वह काम नहीं होता और उसकी वजह से जो निराशा आती है उससे नया काम करने की प्रेरणा नहीं मिलती। इन दोनों के बीच मध्यम मार्ग पाना ही मूल संकल्पना है। इसीलिए अपनी क्षमता से थोड़े बाहर का लक्ष्य तय करें, इससे हमें भी प्रेरणा मिलती रहेगी और चुनौती का भी एहसास होगा। इसी वजह से अर्नेस्ट इसी वजह से अर्नेस्ट हेमिंगवे कहते हैं कि कभी-कभी मैं अपनी क्षमता से ज़्यादा अच्छा लिखता हूँ। काम करते वक्त हम हमेशा नई चुनौतियों का सामना करते रहना चाहते हैं, क्योंकि इससे हमें स्वयं को आगे बढ़ाने के लिए ऊर्जा मिलती रहती है। बर्ट्रेंड रसल इसके बारे में कहते हैं, मुश्किल उपलब्धियों के लिए आपको समुचित समय लगाने पर ध्यान केंद्रित करने में समर्थवान होना चाहिए। अगर आप ग्राफिक डिज़ाइनर हैं तो अगले काम के वक्त नया सॉफ्टवेयर सीखें। अगर आप प्रोग्रामर हैं तो नई लैंग्वेज सीखें। अगर डांसर हैं तो अपने अगले डांस में ऐसी किसी स्टेप को शामिल करें जो वर्षों से आपको कठिन लग रही थी। हर बार काम करते वक्त उस कार्य में कोई ऐसी बात जोड़ें जिससे आपका आराम का दायरा टूटे। यहाँ तक कि पढ़ने जैसे छोटे कार्य में भी हमें कुछ नियमों का पालन करने की आवश्यकता होती है। उसके लिए भी कुछ गुणों और ज्ञान की आवश्यकता होती है।
जैसे हमने quantum mechanics for specialist in physics विषय की किताब पढ़ने के लिए ली है और हमें फिजिक्स के बारे में कोई जानकारी नहीं है तो हम कुछ ही मिनट में उस किताब को नीचे रख देंगे। या हम किसी ऐसी किताब को पढ़ें जिस विषय में हमें पूरी जानकारी हो तो भी हम उस किताब को तुरंत नीचे रख देंगे। इसी के विपरीत अगर हमने अपनी रुचि और अपनी क्षमता के हिसाब से किताब पढ़ने की शुरुआत की तो हमें पढ़ने में आनंद भी आएगा और हमारी बुद्धि को गति भी मिलेगी। साथ ही हम प्रवाह में भी आसानी से जाएँगे। यही आनंद और प्रवाह इस बात की पुष्टि करता है कि हम सही दिशा में हैं और अपने Ikigai के हिसाब से काम कर रहे हैं। उपाय दो, स्पष्ट और पक्का लक्ष्य तय करें। नियंत्रण के साथ खेले जाने वाले खेलों जैसे वीडियो गेम्स, सांप सीढ़ी, लूडो और मैदान पर खेले जाने वाले खेलों में प्रवाह प्राप्त करने की संभावना ज़्यादा होती है। इसकी महत्वपूर्ण वजह यह होती है कि इन खेलों के पीछे का मकसद साफ होता है। तय किए गए नियमों की मदद से अपने दुश्मन को हराना ही इन खेलों का मकसद होता है। इसके साथ आपके जो भी रिकॉर्ड्स हैं उन्हें तोड़ना भी एक लक्ष्य हो सकता है। दुर्भाग्यवश इन खेलों में मकसद जितने स्पष्ट होते हैं उतने जीवन के बाकी कामों में नहीं होते। बॉस्टन कंसल्टिंग ग्रुप ने एक सर्वे किया था जिसमें उन्होंने कर्मचारियों को अपने बॉस के बारे में शिकायतें लिखने के लिए कहा था। इससे पता चला कि मल्टीनेशनल कंपनी के ज़्यादातर कर्मचारियों को अपने बॉस के प्रति सबसे बड़ी शिकायत यह थी कि हमारे बॉस हमारी टीम को मिशन के बारे में सही तरीके से जानकारी नहीं देते हैं। इसकी वजह से यही समझ नहीं आता कि हमें क्या करना है। बड़ी कंपनियों में बड़े ओहदे पर बैठे हुए लोग बड़ी बड़ी प्लानिंग करते हैं, रणनीति बनाते हैं। वे यह सब इस तथ्य को छिपाने के लिए करते हैं कि इनके पास स्पष्ट और पक्का लक्ष्य नहीं होता। यह तो ऐसा ही है कि हम नक्शे के साथ समंदर की यात्रा पर निकलें, लेकिन यही पक्का नहीं है कि कहाँ पहुँचना है। नक्शे से भी महत्वपूर्ण है कंपास का होना, जो हमें सही दिशा दिखा सकता है। एमआईटी मीडिया लैब के डायरेक्टर जोई इतो हमेशा यही सिद्धांत बताते हैं, नक्शे से भी अच्छा है कंपास। उनके हिसाब से इस अनिश्चितता से भरे विश्व में कंपास ही हमारी मदद कर सकता है। Whiplash how to survive over faster future नामक किताब में जेफ होवे लिखते हैं, जब आपके पास नक्शा होता है तो वह आपको ऐसी जगह पर ज़रूर लेकर जा सकता है जो शानदार होगी, लेकिन वहाँ पर जाना कई बार बेवजह और फिजूल खर्ची वाला भी हो सकता है। लेकिन अगर आपके पास कंपास है तो वह आपको उसी जगह पर लेकर जाएगा जहाँ पर जाना आपके लिए सही होगा। इसका अर्थ यह भी नहीं है कि आपने लक्ष्य तय किया तो तुरंत आपकी यात्रा सही दिशा में शुरू हो जाएगी। इसका अर्थ यह है कि आप एक बार यह तय करें कि कहाँ पहुँचना है और फिर उस लक्ष्य तक कम से कम परेशान हुए और सही समय में कंपास आपको पहुंचाएगा। किसी भी कारोबार में या कोई सृजनात्मक काम करते वक्त यह पता होना ज़रूरी है कि उस काम से हमें क्या हासिल करना है। इसीलिए उस कार्य को शुरू करने से पहले यह पक्का करने के लिए कि हमें उससे क्या पाना है, हम अपने आप से आगे दिए गए सवाल पूछ सकते हैं। पहला, आज दिन भर में मुझे क्या हासिल करना है? अगले महीने प्रकाशित होने वाले आर्टिकल के लिए मैंने आज कितने शब्द लिखे हैं? मेरी टीम का इस वक्त मिशन क्या है? अगर यह काम मुझे इस हफ्ते पूरा करना है तो मुझे किस गति से कार्य को पूरा करना होगा?
प्रवाह हासिल करने के लिए काम शुरू करने से पहले स्पष्ट लक्ष्य होना जितना ज़रूरी है, उतना ही ज़रूरी काम शुरू होने के बाद उस काम में अपने आप को झोंक देना भी होता है। यात्रा शुरू करने से पहले लक्ष्य को ध्यान में रखना ज़रूरी है, लेकिन उसका जाप करते रहने की ज़रूरत नहीं होती, ना ही उसके मोह में बाकी चीज़ों को भूलना होता है। जब कोई खिलाड़ी ओलंपिक गोल्ड मेडल के लिए खेलता है तो उसके मन में 24 घंटे गोल्ड मेडल का विचार आना स्वाभाविक है। वह मेडल कितना आकर्षक होगा, ऐसे विचार तो उसे आने ही वाले हैं, लेकिन उसे ये सभी विचार छोड़कर वर्तमान में जीना होता है। अगर प्रतियोगिता के वक्त उसे ऐसे विचार आने लगे कि मेडल मिलते वक्त माता पिता को कैसा लगेगा तो प्रतियोगिता का सबसे महत्वपूर्ण पल वो खो देगा और उसके सपने अधूरे ही रह जाएँगे। यह सोच विचार ही उसकी हार की वजह बनेगा। लेखक के साथ कई बार ऐसा होता है। समझो कोई लेखिका है जिसे कोई उपन्यास लिखना है। उसके सामने यह लक्ष्य भी स्पष्ट होता है कि उसे तीन महीनों में वह उपन्यास पूरा करना है। रोज सुबह उठने के बाद वह यह तय करती है कि मुझे आज इतने पन्ने लिखने हैं, लेकिन दूसरे ही पल वह इस लक्ष्य को भूलकर अखबार पढ़ने, साफ सफाई करने या ऐसे ही और कामों में व्यस्त हो जाती है। शाम तक कोई भी काम ठीक से नहीं होने की वजह से वह नाराज़ होती है। उस वक्त वह यही सोचती है कि कल सुबह ज़ोरदार शुरुआत करूंगी, लेकिन अगली सुबह फिर वही समय की बर्बादी शुरू हो जाती है। इस तरह दिन, हफ्ते, यहाँ तक कि महीने बीत जाते हैं, लेकिन लेखिका कागज़ पर कुछ भी नहीं लिख पाती है। अगर ये सभी बातें टालनी हैं तो पहला काम तो यही करना चाहिए कि कागज़ और पेन लेकर पहला शब्द लिखने की शुरुआत करनी चाहिए। उसके बाद दूसरा शब्द, फिर तीसरा शब्द, ऐसे लिखने की शुरुआत करनी चाहिए। इस तरह यदि एक एक शब्द के साथ उसने लिखने की शुरुआत की तो कुछ ही समय में वह अपने ikigai को पूरा करने में सफल हो जाएगी। एक बार आपने शुरुआत की और छोटे छोटे कदम उठाए तो अपने आप ही आपकी चिंता नहीं हो जाएगी। फिर आपको प्रवाह की अवस्था प्राप्त होगी। फिर अपने आप प्रवाह में आप उस कार्य को पूरा करेंगे। अल्बर्ट आइंस्टाइन कहते हैं, आनंदित इंसान को वर्तमान में ही इतना आनंद मिलता है कि उसे भविष्य के विचारों में खोने की ज़रूरत ही नहीं होती। उपाय तीन, एक ही लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करें। आज की तकनीक की वजह से हम एक बड़ी समस्या का सामना कर रहे हैं। वह समस्या है हमारे मन का विचलित होना, जिसकी वजह से हम किसी भी एक कार्य पर ध्यान केंद्रित नहीं कर सकते। ईमेल लिखते वक्त हम साइड में यूट्यूब पर कोई वीडियो भी देखते रहते हैं। उतने में चैटिंग का मैसेज पॉपअप हो जाता है और हम उसे जवाब देने में व्यस्त हो जाते हैं, लेकिन हमारी जेब में रखा हुआ स्मार्टफोन कोई नोटिफिकेशन देता है और उसमें खो जाते हैं। फिर हम कंप्यूटर की ओर घूमते हैं और फेसबुक में व्यस्त हो जाते हैं। इन सब बातों में तीस मिनट कैसे बीत जाते हैं पता ही नहीं चलता और हम यही भूल जाते हैं कि हम जो ईमेल लिख रहे थे वह काम तो वैसा का वैसा पड़ा हुआ है। घर में भी लोग टीवी देखते देखते खाना खाते रहते हैं और आखिरी निवाले तक उन्हें यही पता नहीं चलता कि सब्ज़ी अच्छी बनी है या नहीं। लोगों को यह गलतफहमी है कि एक साथ एक से ज़्यादा काम करने की वजह से उनका समय बचता है। अब यह साबित हो गया है कि इसका उल्टा ही परिणाम होता है। जो लोग मल्टीटास्किंग में माहिर होने का दावा करते हैं वे लोग भी ज़्यादा कार्यक्षम नहीं होते हैं। असल में उनकी कार्यक्षमता बाकी लोगों से भी कम होती है।
हमारा मस्तिष्क एक साथ लाखों प्रकार की जानकारी अपने अंदर ले सकता है, लेकिन वह बहुत ही थोड़ी जानकारी पर काम कर सकता है। जब लोग कहते हैं कि वे मल्टीटास्किंग कर रहे हैं तो वास्तव में वे हमेशा एक काम से दूसरे काम की ओर छलांग लगाते रहते हैं। दुर्भाग्यवश हम कंप्यूटर की तरह काम में हुए तुरंत बदलाव को तुरंत स्वीकार नहीं कर सकते। परिणाम स्वरूप कोई भी एक काम ठीक से नहीं होता। हम सिर्फ़ कामों को बदलते रहते हैं, साथ ही हमारी ऊर्जा और समय दोनों व्यर्थ होते हैं। एक ही काम पर ध्यान केंद्रित करना प्रवाह पाने के लिए सबसे महत्वपूर्ण ज़रूरत है। सिसिक जैन मिहाली ऐसा मानते हैं कि किसी भी काम को एकाग्रता के साथ करने के लिए दो बातों का होना ज़रूरी होता है। पहला, काम के लिए अच्छा माहौल। दूसरा, हम जो कर रहे हैं उसके बारे में आत्मविश्वास। टेक्नोलॉजी ने वाकई बड़ी क्रांति की है। जब तक वह हमारे नियंत्रण में है, तब तक वह किसी चमत्कार से कम नहीं है। लेकिन जब हम उसके नियंत्रण में जाते हैं तो वह तकलीफदेह बन जाती है। मान लें आपको शोध कार्य करना है, आप पूरी तैयारी के साथ कंप्यूटर पर गूगल खोलकर जानकारी लेने बैठ जाते हैं। लेकिन अगर आपका खुद पर नियंत्रण नहीं है तो आप अपने विषय के बारे में लिखना छोड़कर और कई अन्य चीज़ों की जानकारी में खो जाते हैं। इस मामले में गूगल और इंटरनेट आप पर हावी हो जाती है और आपको अपने प्रवाह से दूर ले जाती है। आज विज्ञान ने यह साबित कर दिया है कि यदि हम अपना ध्यान हमेशा एक काम से दूसरे काम में और दूसरे से तीसरे काम में लगाते रहते हैं तो हमारा समय व्यर्थ जाता है, गलतियाँ होती हैं और हम जो कर रहे हैं उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते। स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में क्लिफोर्ड इवोर्नोस ने अपने किए हुए परीक्षण के बाद कहा कि आज की पीढ़ी मल्टीटास्किंग की महामारी से ग्रस्त है। उन्होंने कुछ विद्यार्थियों के साथ एक प्रयोग किया। वे विद्यार्थी एक साथ कितने काम करते हैं उसके आधार पर उनको गुटों में विभाजित किया। जिन विद्यार्थियों को मल्टीटास्किंग की आदत थी, वे एक साथ कम से कम चार काम करते थे, जिसमें लिखना, किताब पढ़ना, गाना सुनना और स्मार्टफ़ोन पर मैसेज का जवाब देना जैसे काम शामिल थे। ये सभी काम वे एक साथ करते थे और कभी-कभी तो इतना सब करते वक्त ट्विटर पर अपनी टाइमलाइन भी देखते रहते थे। इस आधार पर उन्होंने विद्यार्थियों के कुल चार गुट बनाए और उनको एक प्रयोग करने के लिए कहा। उनकी स्क्रीन पर कुछ लाल और कुछ नीले तीर दिखाए गए और उनसे लाल तीरों को गिनने के लिए कहा गया। पहले सभी छात्रों ने सही जवाब दिए, उनको वैसा करते वक्त कोई तकलीफ भी नहीं हुई। लेकिन जैसे ही नीले तीरों की संख्या बढ़ाई गई तो जिन बच्चों को मल्टीटास्किंग की आदत थी, उनको दिए गए समय में लाल तीर गिनने की तकलीफ हुई। हालाँकि लाल तीरों की संख्या उतनी ही थी, सिर्फ़ उनकी जगह बदल दी गई थी। इसकी केवल यही वजह थी कि नीले तीरों से उनका मन विचलित हो गया। उनके मस्तिष्क को किसी काम के महत्व पर विचार किए बगैर अन्य कामों पर भी ध्यान केंद्रित करने के लिए प्रशिक्षित किया गया था, जबकि अन्य छात्रों का मस्तिष्क केवल एक कार्य पर केंद्रित रहने के लिए प्रशिक्षित किया गया था।
एक अन्य अध्ययन से पता चला है कि एक साथ एक से ज़्यादा काम करने की वजह से कार्य क्षमता 60 प्रतिशत और आईक्यू 10 पॉइंट कम हो जाता है। Swedish Council for Working Life and Social Research नामक संस्था ने एक परीक्षण किया था, जिसमें उन्होंने 20 से 24 साल की उम्र के युवाओं का अध्ययन किया। इसमें यह बात सामने आई कि जो युवा स्मार्टफ़ोन के आदी हैं, वे काफ़ी कम नींद लेते हैं। वे स्कूल के अन्य बच्चों से कम घुल मिल पाते हैं तथा अवसाद के लक्षण दिखाने लगते हैं। हमारे और प्रवाह के बीच में आने वाली इस महामारी को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? हम अपने दिमाग को एक ही लक्ष्य पर केंद्रित होने की आदत कैसे लगा सकते हैं? आगे कुछ कदम दिए हुए हैं जिनकी मदद से हम एकाग्रता के साथ और Ikigai की मदद से प्रवाह पाने की ओर यात्रा कर सकते हैं। पहला, सोने से पहले और सुबह उठने के बाद किसी भी तरह की स्क्रीन, टीवी, मोबाइल इत्यादि की ओर नहीं देखें। दूसरा, कोई भी महत्वपूर्ण काम करते वक्त अपना मोबाइल बंद रखें, सिर्फ अपने काम पर ध्यान केंद्रित करें। अगर पूर्ण रूप से मोबाइल को बंद रखना संभव नहीं है तो अनचाहे मैसेज, नोटिफिकेशन टालने वाली सुविधा का इस्तेमाल करें। इससे आप इन चीज़ों से बच सकेंगे और ज़रूरत के वक्त आपके नज़दीकी लोग आपसे संपर्क भी कर सकेंगे। तीसरा, हफ्ते में एक दिन खासकर शनिवार या रविवार को टेक्नोलॉजी का उपवास करके उसका पालन करें, जिसमें वाईफाई रहित ई रीडर या एम पी थ्री प्लेयर का अपवाद रखें। चौथा, ऐसे कैफ़े में जाए जहां वाईफाई की सुविधा नहीं हो। पांचवा, दिन भर में एक या दो बार ही ईमेल का जवाब दें। यह समय पहले से ही तय करें और उसी वक्त वह काम करें। छठा, पोमोडोरो तकनीक का इस्तेमाल करें। खुद के लिए पोमोडोरो या टमाटो जैसा दिखने वाला किचन टाइमर लेकर आएं। एक समय तय करें और उस समय तक कोई भी एक काम निरंतरता से करें। टेक्नोलॉजी कहती है कि अगर आप 25 मिनट काम करें तो 5 मिनट आराम करें, 50 मिनट काम करें तो 10 मिनट आराम करने का तय कर सकते हैं। आप कितना समय आराम करते हैं यह महत्वपूर्ण नहीं है, महत्वपूर्ण यह है कि आप जो तय करते हैं उसका पालन करें। अपने पसंदीदा काम से शुरुआत करें। सातवां, जब ऐसा लगे कि मन भटक रहा है तो मन को वर्तमान में लाने की आदत डालें। माइंडफुलनेस या ऐसे ही किसी और ध्यान पद्धति की मदद लें। टहलना, तैरना जैसे कामों पर अपना ध्यान केंद्रित करें। आठवां, ऐसे जगहों पर काम करें जहां मन ज़्यादा भटकने की संभावना नहीं हो। अगर घर में ऐसी कोई शांत जगह नहीं है तो लाइब्रेरी या कैफ़े की तलाश करें। जब तक कोई आदर्श जगह नहीं मिल जाती तब तक खोज जारी रखें। नौवां, काम के हिसाब से उसे अलग-अलग समूहों में विभाजित करें। हर काम का समय और जगह पहले से ही तय करें। मान लें कि आप किसी मैगजीन के लिए कुछ लिखने जा रहे हैं तो सुबह घर में उसके नोट्स बनाएं, दोपहर को लाइब्रेरी में आर्टिकल लिखें और शाम को उसके संपादन का काम करें। दसवां, बिल भरना, फ़ोन करना और ईमेल जैसे काम करने के लिए समय निश्चित करें और उसी समय पर वह काम पूर्ण करें।
जापान में प्रवाह, तकुमिस यानी कलाकार, इंजीनियर, शोधकर्ता और ओताकुस, एनिम या मंगा के चहेते, इन सब में कौन सी समानता है? इन सभी को Ikigai के माध्यम से प्रवाह में रहने का महत्व पता चलता है। एक ऐसी मान्यता है कि जापान के लोग काफ़ी ज़्यादा काम करते हैं। वे अपने कार्य को समर्पित होकर खुद को उसमें झोंक देते हैं। हालाँकि जापान के लोग कहते हैं कि हम ज़्यादा काम नहीं करते, लेकिन सामने वाले को वैसा लगता ज़रूर है। वे चाहें कुछ भी कहें, लेकिन काम करते वक्त उनकी लगन या समस्या का समाधान करते वक्त वे जिस प्रकार से उसमें दिल और जान लगा देते हैं, वह कला असाधारण है। जापानी भाषा सीखते वक्त जो पहला शब्द सिखाया जाता है वह है गंबारू। इसका अर्थ है डटे रहना या अपना श्रेष्ठ करते हुए दृढ़ बने रहना। जापान के लोग छोटे से छोटे काम में भी तन मन लगाकर काम करते हैं। वे अपना पूरा होश खोकर काम में अपने आप को झोंक देते हैं। रिटायर होने के बाद भी खेत में जाकर धान की देखभाल करने वाले लोग हों या छुट्टी के दिनों में कोनिबिस जैसी चीज़ें बेचने वाले अथवा दुकानों में काम करने वाले कॉलेज के विद्यार्थी हों, सभी के अंदर काम के प्रति एक अजीब सी आस्था आपको दिखाई देगी। आप अगर नाहा, कानाझावा या क्योटो में से किसी हस्तकला की दुकान में गए तो आपको महसूस होगा कि जापान में हस्तकला का खजाना है। एक और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में जापान ने असाधारण विकास किया है, तो वहीं दूसरी ओर हस्तकला और अपनी संस्कृति को भी संभाल कर रखा है। तकुमी की कला। टोयोटा में कुछ ऐसे कारीगर हैं जिनके हाथों में जादू है। वे अपने हाथों से कुछ चीज़ें बनाते हैं। वे लोग इतने कुशल होते हैं कि उनका काम असाधारण होता है और उनके जैसा काम और कोई नहीं कर सकता। कुछ विशेष लोग कुछ कामों में माहिर हैं और आज की तारीख में ऐसा लगता है कि नई पीढ़ी उनकी जगह नहीं ले सकती। टर्न टेबल सुई एक जैसी चीज़ है जो आज भी सिर्फ जापान में ही बनाई जाती है। आज भी इस सुई को बनाने के लिए जिन साधनों का इस्तेमाल होता है उनमें लगने वाली कुशलता से काम करने वाले कुछ ही लोग हैं। वे अपनी कुशलता अपनी आगे की पीढ़ी को सिखा रहे हैं। जब हम हिरोशिमा के पास कुमानो नामक एक छोटे से कस्बे में गए थे तो वहाँ हमारी मुलाकात तकुमी से हुई। हम मेकअप के लिए इस्तेमाल होने वाले ब्रश बनाने वाले एक बड़े ब्रांड के लिए शूटिंग करने वहाँ गए थे। हम जैसे ही वहाँ पहुँचे तो हमने देखा कि सामने के बोर्ड पर हाथों में ब्रश लेकर एक बड़ा जानवर हमारा स्वागत करते हुए दिखाई दिया। ब्रश कारखानों के अलावा वह कस्बा छोटे-छोटे घरों, बाग बगीचों से भरा हुआ था। आगे बढ़ने पर आप कस्बे के आसपास मौजूद पहाड़ों की तलहटी में कई शिंतो स्मारकों को देख सकते हैं। एक कतार में बैठकर काम कर रहे कई सारे लोगों के हमने लगभग एक घंटा फोटो खींचे। सब अपने तय काम को पूरा कर रहे थे। कोई ब्रश के डंडे को रंग दे रहा था, कोई तैयार ब्रश को गाड़ी में भर रहा था। लेकिन इन सभी बातों को देखते हुए हमें ध्यान में आया कि ब्रश में बाल लगाने का काम कोई भी नहीं कर रहा था। हमने इसके बारे में और जानकारी ली, कई सारे लोगों से पूछताछ की और विनती करने के बाद एक कंपनी के अध्यक्ष ने हमें यह दिखाने की तैयारी दिखाई कि वहाँ काम कैसे चलता है। उन्होंने हमें फैक्ट्री के बाहर बुलाया और कार में बैठने को कहा। कुछ समय बाद हमारी गाड़ी एक छोटे से घर के बाहर आकर रुकी और हम सीढ़ियाँ चढ़कर उस घर के दरवाजे तक पहुँचे।
हम जैसे ही उस छोटे से घर के अंदर गए तो हमने देखा कि उस कमरे में ढेरों खिड़कियाँ थी, जिनमें से काफ़ी से कुदरती रोशनी अंदर आ रही थी। उस कमरे के बीच में एक महिला एक मास्क लगाकर बैठी हुई थी। हमने गौर से देखा तो वह महिला ब्रश के लिए एक एक बाल जुटाने में लगी हुई थी। कैंची, कंघी और ऐसी ही कुछ औजारों की मदद से उसका काम चल रहा था। उन बालों की गुणवत्ता के आधार पर वह उन्हें छांट रही थी। वह अपने काम में इतनी मशगूल थी कि उसे हमारे आने की कोई खबर ही नहीं थी। हमने जब गौर से देखा तो पाया कि वह इतनी गति से काम कर रही थी कि वह क्या कर रही थी यह समझना बड़ा मुश्किल था। कंपनी के अध्यक्ष ने उसे हमारे आने के बारे में बताया और यह भी बताया कि हम उसके फ़ोटो लेने वाले हैं। तब उसकी आँखों में खुशी के भाव हमें तुरंत दिखाई दिए। भले ही हमें उसका चेहरा दिखाई नहीं दिया, लेकिन उसके चेहरे पर खुशी थी, यह बात हमें उसकी आँखों से पता चली। उसकी आवाज़ में भी एक जोश था। वह अपने काम के बारे में और अपनी जिम्मेदारियों के बारे में खुलकर बता रही थी। उसके हाथों की हलचल कैमरे में कैद करने के लिए हमें काफ़ी फास्ट शटर का इस्तेमाल करना पड़ा। बालों का चयन करते समय उसके हाथ मानो नृत्य कर रहे थे और वह औजारों का प्रभावपूर्ण इस्तेमाल कर रही थी कि हालाँकि हमने इसे छोटे से कमरे में छुपा कर रखा है, लेकिन असल में यह कंपनी की महत्वपूर्ण कारीगर है। इस कंपनी के हर ब्रश का हर बाल इसी के हाथों से होकर जाता है। जापान में स्टीव जॉब्स। एप्पल के सह संस्थापक स्टीव जॉब्स जापान के बड़े प्रशंसक थे। उन्होंने 1980 के दशक में सोनी कंपनी को एक भेंट दी। उन्होंने जब एप्पल कंपनी की स्थापना की तो सोनी कंपनी में इस्तेमाल की जाने वाली कई कार्य प्रणालियों का इस्तेमाल किया। इसी के साथ जापान की सादगी और क्योटो में पोर्सेलिन से बनाए गए बर्तन उन्हें काफ़ी पसंद आए। स्टीव जॉब्स का ध्यान क्योटो के शिल्पकार ने खींचा था। तोयामा में रहने वाले शिल्पकार का नाम था युकियो शाकुनागा, जो कि एक तकुमी थे। शाकुनागा को इच्चू शेतोयाकी नामक वह कला आती थी जिससे काफ़ी कम लोग अवगत थे। जॉब्स जब क्योटो में थे तो उन्हें शाकुनागा के काम की प्रदर्शनी देखी। वह जल्द ही समझ गए कि शाकुनागा के पोर्सेलिन के बर्तनों में कुछ विशेष ज़रूर है। वहाँ से उन्होंने कई कपों, गुलदस्तों और प्लेटों को खरीद लिया। यही नहीं, उस हफ़्ते वह प्रदर्शनी देखने तीन बार गए। जॉब्स इसी प्रेरणा की खोज में कई बार टोक्यो आए थे। वह शाकुनागा से मिले। उनको बर्तनों के और खासकर उन्हें बनाने की प्रक्रिया के बारे में कई सारे सवाल पूछने थे। वह कौन सी सामग्री का इस्तेमाल करते हैं, इसके बारे में जानने की भी उनके मन में चाह थी। साकुनागा ने उन्हें बताया कि वह तोयामा प्रांत के पहाड़ों से स्वयं ही ढूंढकर लाए हुए सफ़ेद रंग के पोर्सिलिन मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं। इस प्रकार से सामग्री को खोज कर लाने और उससे बर्तन बनाने वाले वह एकमात्र कलाकार थे। यह सुनकर जॉब्स इतने प्रभावित हुए कि उन्होंने उस पहाड़ को देखने की इच्छा ज़ाहिर की। जॉब्स को यह सुनकर और ज़्यादा आश्चर्य हुआ कि जिस पहाड़ से यह सामग्री लाते थे, वह पहाड़ नज़दीक नहीं बल्कि काफ़ी दूर था।
उन्हें उस पहाड़ तक जाने के लिए ट्रेन से चार घंटे से भी अधिक यात्रा करनी पड़ती थी। जॉब्स की मृत्यु के बाद शाकुनागा से वार्तालाप हुआ तो उन्होंने बताया कि जिस इंसान ने आईफोन बनाया, उन्होंने मेरे काम को सराहा, इसका मुझे अभिमान है। उन्होंने यह भी बताया कि जॉब्स ने उनके पास से बारह कपों का एक सेट खरीदा। जॉब्स ने उन्हें नए तरीके के विशेष कप बनाने के लिए कहा। इस आग्रह से, इस आग्रह के अनुकूल कप बनाने के लिए शाकुनागा ने 150 अलग अलग प्रकार के कप बनाए। इनमें से जॉब्स को जो सबसे ज़्यादा अच्छे लगे, उस प्रकार के 12 कपों का एक सेट बनाकर शाकुनागा ने जॉब्स के परिवार को भेजा। जापान में आकर वापस जाने के बाद जॉब्स जापान के शिल्पकारों, इंजीनियरों, दर्शन और खाद्य संस्कृति के दीवाने हो गए। अत्याधुनिक सादगी। सोचने वाली बात यह है कि जापान के शिल्पकार, इंजीनियर, जैन दर्शन और खाद्य संस्कृति में कौन सी चीज़ एक समान है? इसका जवाब है सादगी और लक्ष्य। यह सादगी आलस की वजह से नहीं आई है, इसे तो आधुनिकता से आई हुई सादगी कह सकते हैं। हर कोई अपने ikigai के अनुसार काम को तन मन में एकाग्र करके उस चीज़ को विकास की नई ऊंचाई पर लेकर जाते हैं। सी सिक्स जैन महिली के हिसाब से अगर हमें हमेशा प्रवाह में रहना है तो कोई ना कोई अर्थपूर्ण चुनौती हमारे सामने होनी ज़रूरी है। ज़ीरो ड्रीम्स ऑफ़ सुशी नामक वृत्तचित्र में तकुमी का और एक उदाहरण दिखाया गया है। इसमें दिखाया गया उदाहरण किचन से संबंधित है। इसमें जो मुख्य किरदार है ज़ीरो, उसका टोक्यो में गिंजा सबवे स्टेशन के पास एक छोटा सा सुशी रेस्तरा दिखाया है। उस रेस्तरा में ज़ीरो और उनका बेटा पिछले 80 सालों से सुशी पदार्थ बनाते थे। दोनों रोज़ सुकीजी बाजार जाते थे और अच्छी गुणवत्ता की मछलियाँ लाते थे। उस वृत्तचित्र में ऐसा दिखाया गया है कि ज़ीरो के पास सीखने वाला एक विद्यार्थी टामागो यानी पतला और छोटा मीठा ऑमलेट बनाना सीख रहा होता है। वह लाख कोशिश करता है, लेकिन उसके द्वारा बनाए गए टामागो को ज़ीरो की प्रशंसा नहीं मिलती। लेकिन वह कई वर्षों तक जी तोड़ मेहनत करता है और एक दिन ज़ीरो की प्रशंसा पाता ही है। वह विद्यार्थी कोशिश करना क्यों नहीं छोड़ देता है? रोज़ ऑमलेट बनाने से वह उबता नहीं है क्या? नहीं, क्योंकि सुशी बनाना उसका ikigai होता है। ज़ीरो और उनका पुत्र दोनों खाना बनाने में कुशल होते हैं। खाना बनाते वक्त उन्हें कभी भी ऊब नहीं होती थी। सच बात तो यह थी कि वे प्रवाह की अवस्था में जाते थे और कार्यमग्न होकर काम करते थे। वे अपने किचन में बहुत खुशी से काम करते थे। इसकी असली वजह यही थी कि वह ikigai था। उनको काम करते वक्त इतनी खुशी होती थी कि वे समय से परे चले जाते थे। इस पिता पुत्र के अच्छे संबंधों के पीछे की और एक वजह थी, उनके काम की जगह और वहाँ का शांत माहौल, जिसकी वजह से वे एकाग्रता से काम कर पाते थे। हालाँकि उनको काम के लिए कई सारे पुरस्कार मिले, लोगों ने उनके काम की सराहना की और मिशेलिन की ओर से उन्हें थ्री स्टार रेटिंग भी मिली। फिर भी उन्होंने व्यवसाय को बढ़ाने के बारे में या शाखाएँ खोलने के बारे में कभी नहीं सोचा। वे अपने छोटे से होटल में एक साथ दस लोगों के लिए खाना बनाते रहे।
ज़ीरो के परिवार ने कभी भी ज़्यादा पैसे कमाने के बारे में नहीं सोचा। उन्होंने हमेशा शांत, आनंददायक और जोशपूर्ण माहौल में काम करने पर ज़्यादा जोर दिया, जिसकी वजह से वो विश्व के सर्वश्रेष्ठ सुशी बनाते रहे और प्रवाह में रहे। ज़ीरो भी युकियो शागुनाका की तरह ही अच्छे माल से शुरुआत करते थे। ज़ीरो रोज़ सुबह खुद बाजार जाते और जिस प्रकार शाकुनागा पहाड़ से सामग्री तलाश कर लाते थे, उसी प्रकार वह सबसे अच्छी मछलियाँ ढूंढ कर लाते। जब वह अपने काम की शुरुआत करते थे तो प्रवाह की अवस्था में चले जाते। इस प्रकार से काम के साथ एकरूप होने की अवस्था को जापान में काफ़ी महत्व दिया जाता है। शिंतोवाद ऐसा मानता है कि पेड़, जंगल और वस्तुओं में कामी का अंश होता है। हर इंसान की, फिर चाहे वह कलाकार हो, इंजीनियर हो या शेफ हो, यही जिम्मेदारी होती है कि वह उस चैतन्य के साथ मेलजोल करके उसमें जान डाले। इसकी वजह से कलाकार कला के साथ एकरूप हो जाता है। इसी की मदद से वह कार्यमग्नता की अवस्था में जाता है। इसी की मदद से वह कार्यमग्नता की अवस्था में जाता है। लोहे के साथ काम करने वाले को लोहे के अंदर का, सिरेमिक के बर्तन बनाने वाले को मिट्टी के अंदर का चैतन्य पहचान कर उसके साथ अपने आप को एकरूप करना चाहिए। जापान के लोग कुदरत और टेक्नोलॉजी को संयुग्मित करने में माहिर हैं। वे कभी भी कुदरत और तकनीक में संघर्ष नहीं होने देते, बल्कि दोनों का एक साथ फायदा लेने में माहिर हैं। गिबली की शुद्धता। आज कुछ लोग ऐसा मानते हैं कि कुदरत के साथ एकरूप होने से शिंतो मूल्य गायब होते जा रहे हैं। इसके सबसे बड़े और साहसी आलोचक हैं हायाओ मियाज़ाकी, जिन्होंने स्टूडियो गिबली के माध्यम से कई सारे एनिमेटेड फिल्म्स बनाए हैं। उनको उनका Ikigai स्पष्ट था। उनकी लगभग हर फिल्म में इंसान, तंत्रज्ञान, असंभव कल्पनाएं और प्रकृति देखने को मिलती है। शुरुआत में भले ही सभी एक दूसरे से लड़ते हुए दिखाई देते हैं, लेकिन बाद में सभी इकट्ठा हो जाते हैं। स्पिरिटेड अवे नामक फिल्म में उन्होंने एक ऐसी स्पिरिट की कल्पना दिखाई है जो कचरे के माध्यम से नदी के प्रदूषण पर रोशनी डालती है। मियाज़ाकी की फिल्मों की विशेषता यही है कि जंगल में भी व्यक्तित्व होते हैं, जो पेड़ हैं उनकी भी भावनाएं होती हैं, रोबोट की पंछियों के साथ दोस्ती होती है। राष्ट्रीय संपत्ति माने गए मियाज़ाकी पूर्ण रूप से अपनी कला में डूबे रहते हैं। वह 1980 में बनाए गए सेलफोन का इस्तेमाल करते हैं और आज भी अपनी टीम के लोगों को हाथों से चित्र बनाने के लिए प्रेरित करते हैं। उनकी फिल्मों का निर्देशन कागज़ और पेन लेकर किया जाता है। यहाँ तक कि बारीक से बारीक विवरण के लिए चित्रकला का सहारा लिया जाता है। कंप्यूटर का इस्तेमाल नहीं किया जाता। गिबली स्टूडियो ही पूरी दुनिया में एकमात्र स्टूडियो है जहां उत्पादन प्रक्रिया पारंपरिक तरीके से की जाती है। जिन्होंने गिबली स्टूडियो देखा है उन्हें वहां रविवार का दृश्य पता होगा।
आप रविवार को भी उस स्टूडियो में जाएँ तो आपको किसी कोने में साधारण से कपड़े पहना हुआ एक इंसान बैठा व काम करते हुए दिखाई देगा। वह अपने काम में व्यस्त रहता है और बिना आपकी ओर देखे ओहायो यानी हेलो कहकर आपका स्वागत करता है। मियाज़ाकी अपने काम को इतना पसंद करते हैं कि रविवार के दिन भी वह अकेले ही स्टूडियो में काम करते रहते हैं और अपना दिन प्रवाह में बिताते हैं। वह पूरा समय अपने ikigai में बिताते हैं। जो लोग वहाँ पर आते हैं, वे खासकर चित्र बनाने, समय बाधा डालने पर जल्द नाराज़ होने वाले मियाज़ाकी को परेशान नहीं करते। 2013 में मियाज़ाकी ने रिटायर होने की घोषणा की। उनकी याद में एनएचके टेलीविज़न ने एक जानकारीपूर्ण वृत्तचिन्ह बनाया था। इसमें उनके रिटायर होने के आखिरी दिनों के कुछ लम्हे दिखाए गए थे। उसमें दिखाया गया था कि कई सारे लोग मीटिंग कर रहे हैं, कुछ घूम फिर रहे हैं, लेकिन मियाज़ाकी एक कोने में अपना काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक अन्य सीन में ऐसा दिखाया गया कि 30 दिसंबर को, जो कि जापान की राष्ट्रीय छुट्टी का दिन भी है, उस दिन भी वह स्टूडियो खोलकर काम कर रहे हैं। मियाज़ाकी काम करने की अपनी इस चाहत को रोक नहीं सके। उन्होंने रिटायरमेंट के बाद छुट्टी पर जाने या घर पर रहने के बजाय गिबली स्टूडियो में आकर एक कोने में बैठकर चित्र बनाना शुरू कर दिया। बाकी लोग समझ नहीं पाए कि वह क्या कर रहे हैं। उनके चेहरे देखने जैसे हो गए थे। उस दिन के एक साल बाद उन्होंने घोषणा की कि वह फीचर फ़िल्में बनाना बंद कर देंगे, लेकिन जीवन के आखिरी पल तक चित्र बनाते रहेंगे। कोई अपने काम के साथ इतना जुड़ा हो और उसे अपने काम से ही प्रेरणा मिलती हो तो क्या वह कभी भी सचमुच रिटायर हो सकता है? एकांतवास। ऐसे लोग सिर्फ़ जापान में ही हैं, ऐसा कहना सही नहीं होगा। ऐसे कई सारे वैज्ञानिक, कलाकार इत्यादि हुए हैं जो जीवन के आखिरी पल तक काम करते रहे हैं। आइंस्टीन ने जब आखिरी सांस ली तो उससे कुछ क्षण पहले ही उन्होंने एक सूत्र लिखा था, जिसमें यह बताया गया था कि विश्व की सभी ताकतों को इकट्ठा कैसे करना है। वह आखिरी पल तक वह काम करते रहे जो उन्हें सर्वाधिक आनंद देता था। वह कहते थे कि अगर मैं भौतिकविद नहीं बना होता तो संगीतकार बनता। जब भी वह भौतिक शास्त्र या गणित पर काम नहीं कर रहे होते थे, तब वायलन बजाते थे। सूत्रों की खोज करना और संगीत का आनंद लेना यही दो उनके ikigai थे। इन दोनों कामों में उन्हें असाधारण आनंद मिलता था। कई बार बाकी लोग इन लोगों को लोगों में नहीं घुलने वाले या अकेले रहने वाले लोग मानते होंगे, लेकिन लोगों से मिलने में समय बिताने के बजाय उन्हें अपने पसंदीदा कामों में समय देना ज़्यादा पसंद आता था। ये ऐसे लोग हैं जो प्रवाह में रहकर अपने जीवन का असाधारण इस्तेमाल करते हैं। इसकी एक मिसाल है उपन्यासकार हारुकी मुराकामी। वे काफ़ी कम मित्रों से मिलते थे और लोगों से कुछ वर्षों में एक बार ही मिलते थे। अगर हमें हमेशा प्रवाह में रहना हो और ikigai हासिल करना हो तो हमारे आजू बाजू का माहौल शांत, सुरक्षित और समस्याओं से परे होना चाहिए। यह बात कलाकार काफ़ी अच्छे तरीके से जानते हैं। माइक्रोफ्लो, रोज़ के काम में मिलने वाला आनंद।
किसी कलाकारी के वक्त प्रवाह को पाना मुमकिन है, लेकिन जब हमें कपड़े धोने हो, फर्श साफ करना हो या कागज़ पत्रों की तैयारी करनी हो, तब क्या? क्या रोज़मर्रा के ये काम आनंददायी हो सकते हैं? टोक्यो के अहम केंद्रों में से एक शिजुंकी सबवे स्टेशन के पास स्थित एक सुपरमार्केट में अब भी एलिवेटर ऑपरेटर्स नौकरी पर रखे जाते हैं। वैसे देखा जाए तो वहाँ के एलिवेटर्स तो सीधे साधे होते हैं और ग्राहक सजगता से उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर भी वहाँ के मालिकों को ऐसा लगता है कि ग्राहकों के लिए दरवाज़ा खोलना और बंद करने वाला कोई व्यक्ति होना चाहिए। अगर आपने जानकारी ली हो तो आपको पता चलेगा कि सन 2004 से एक एलिवेटर ऑपरेटर वहाँ पर काम कर रही है। वह हमेशा जोश के साथ और खुशी से अपना काम करती रहती है। लेकिन सवाल यह है कि उतना उबाऊ काम कोई इंसान इतनी खुशी के साथ कैसे कर सकता है? वह काम करते वक्त उसे ऊब नहीं होती। अगर आप उसके काम का अवलोकन करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वह सिर्फ बटन नहीं दबाती, वह तो काम की पूरी श्रृंखला को पूरा करती है। जब कोई इंसान लिफ्ट के पास आता है तो वह हल्की और मीठी आवाज़ में थोड़ा सा झुककर उसका स्वागत करती है। फिर वह उसे अंदर बुलाती है और काफ़ी अनोखे अंदाज में लिफ्ट का बटन दबाती है। सिसिक जेन महिली इसे ही माइक्रोफ्लो कहते हैं। हम कई बार किसी क्लास में, सभा में या कार्यक्रम में ऊब जाते हैं और मनोरंजन का कोई साधन खोजते रहते हैं। हम दीवार को कलर करते वक्त सीटी बजाने लगते हैं। जब तक हमें किसी काम में चुनौती महसूस नहीं होती, तब तक हम उस काम में खो नहीं पाते। छोटे छोटे कामों में खोकर उनमें आनंद प्राप्त करना ही माइक्रोफ्लो प्राप्त करने की अनोखी कला है। इसकी वजह से हम अपने रोज़ के कामों को भी खुशी से कर सकते हैं। बिल गेट्स भी रोज़ शाम को बर्तन मांजते हैं। वह कहते हैं कि शांत होने और मन की शुद्धि में उन्हें इसका फ़ायदा होता है, जिसकी वजह से उन्हें बर्तन मांजना अच्छा लगता है। इतना ही नहीं, वह कोशिश करते हैं कि कल की तुलना में आज ज़्यादा अच्छे तरीके से बर्तन मांजें। उन्होंने बर्तन धोने के लिए एक कार्य प्रणाली भी बनाई है, जैसे पहले थाली धोएँगे, फिर चम्मच और फिर अन्य चीज़ें। यह उनकी माइक्रोफ्लो की पद्धति है। सर्वाधिक महान भौतिकविदों में से एक रिचार्ड फाइनमैन भी रोज़ के कामों में आनंद लेते थे। सुपर कंप्यूटर निर्माता थिंकिंग मशीन के संस्थापकों में से एक डब्ल्यू डैनियल हिलिस बताते हैं कि फाइनमैन को कंप्यूटर विकास करने को रखने के उद्देश्य से वह जब पहली बार उनसे मिले थे तो फाइनमैन ने पूछा कि उन्हें कौन सा काम करना है। असल में उन्हें काम देने वाले लोगों की कोई भी तैयारी नहीं थी। तब उन्होंने उन्हें गणित के कुछ सूत्र सिद्ध करने के लिए दिए, लेकिन फाइनमैन ने कहा, यह सही काम नहीं है, आप मुझे कोई ऐसा काम दें जो वाकई फ़ायदेमंद हो। तब हिलिस ने फाइनमैन को बाजू की दुकान में जाकर ऑफिस के लिए सामान लाने को कहा। यह काम उन्होंने खुशी से और हंसते हंसते किया। जब फाइनमैन के पास कोई भी काम नहीं होता था तो वह माइक्रोफ्लो में चले जाते थे। कभी कभी वह ऑफिस की दीवारों को रंगने का काम भी करते थे। कुछ हफ्तों बाद जब थिंकिंग मशीन के ऑफिस में कुछ निवेशक आए तो उन्होंने ऑफिस की दीवारें देखकर कहा, आपके ऑफिस की दीवारों को रंगने वाले इंसान को तो नोबेल पुरस्कार देना चाहिए।
ध्यान मार्ग से तुरंत छुट्टी। प्रशिक्षण के माध्यम से हम प्रवाह की अवस्था में जल्दी पहुँच सकते हैं और ध्यान मन को प्रशिक्षित करने का सबसे प्रभावी माध्यम है। माना कि ध्यान की कई सारी पद्धतियाँ हैं, लेकिन सभी का मकसद एक ही है, मन को शांत करना, विचारों को देखना, भावनाओं को जानना और खुद को एक ही जगह पर केंद्रित करना। मूलभूत प्रक्रिया में सीधे बैठकर अपनी सांस पर ध्यान केंद्रित करने की प्रक्रिया होती है। यह कोई भी कर सकता है। एक बार ऐसा करने के बाद आपको बदलाव महसूस होगा। आपके अंदर चलने वाली सांस की मदद से आप अपने अंदर चलने वाले विचारों के भूचाल को शांत कर सकते हैं और उनकी ओर अलगाव के नज़रिए से देख सकते हैं। अगर हमें प्रवाह की स्थिति में पहुँचना है तो ध्यान, मेडिटेशन सबसे अच्छा तरीका है। हमेशा चलने वाले नोटिफिकेशंस और स्मार्टफोन के संदेशों का यह सटीक इलाज है। ध्यान की शुरुआत करने वाले लोगों से अमूमन एक गलती होती है। वे इसे सही तरीके से करने के लिए चिंतित रहते हैं और वे चाहते हैं कि जल्द से जल्द निर्वाण की अवस्था तक पहुंचें। लेकिन सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि इस ध्यान की यात्रा का आनंद लेना। इस ध्यान की यात्रा का आनंद लेना। मन विचारों का, कल्पनाओं का और भावनाओं का समंदर है। इन सभी से मिलकर एक तूफान तैयार होता है। ध्यान के माध्यम से हम कुछ पल के लिए ही सही, लेकिन इस तूफान को शांत करके शांति का अनुभव कर पाते हैं और जीवन में नई स्पष्टता ला सकते हैं। हमारे अंदर कोई भी विचार आए, उसका तनाव लेने की ज़रूरत नहीं है। यह महत्वपूर्ण बात हम ध्यान के माध्यम से सीख सकते हैं। किसी को तकलीफ देने, मारने या झगड़ा करने जैसा कोई नकारात्मक विचार किसी के भी मन में आ सकता है, लेकिन इस विचार को हावी नहीं होने देते हुए यह तो सिर्फ एक विचार है, इस प्रकार का लेबल लगाकर उससे बचा जा सकता है। कुछ विशेषज्ञों के अनुसार दिन भर में आने वाले साठ हजार विचारों में से यह भी एक विचार है। इस तरीके से उस विचार को देखकर उसे हावी होने से रोका जा सकता है। ध्यान करते वक्त हमारे मस्तिष्क में अल्फा और थीटा लहरें तरंगें उत्पन्न होती हैं। अनुभवी लोगों में ये लहरें जल्दी उत्पन्न होती हैं, जबकि नए लोगों को इसकी अवस्था में पहुँचने में आधा घंटा लग सकता है। वैसे देखा जाए तो ध्यान के बिना हम इन तरंगों का लाभ ले सकते हैं। नींद में जाने से पहले कुछ पल और गर्म पानी से नहाने के बाद कुछ समय हम इन तरंगों का आनंद ले सकते हैं। वैसे देखा जाए तो हम सभी अपने साथ स्पा लेकर ही घूमते हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल कैसे करना है यह हमें पता होना चाहिए। थोड़े से प्रयास से हम इस कला को सीख सकते हैं। इंसान एक धार्मिक जीव है। हमारा जीवन धर्मों पर आधारित है। हम तर्क दे सकते हैं कि लोग सिर्फ व्यस्त रहने के लिए अपने धर्म का पालन करते हैं। कुछ आधुनिक संस्कृतियों में हम कामयाबी पाने के लिए अपने धर्म को छोड़कर एक के बाद एक दूसरा लक्ष्य हासिल करने के पीछे लग जाते हैं। लेकिन इतिहास कहता है कि हम हमेशा से ही व्यस्त रहे हैं। हम शिकार करने, खाना पकाने, खेती, शोध कार्य और परिवार पालने जैसी चीज़ों में व्यस्त रहते थे। ये ऐसी गतिविधियाँ हैं जिन्हें हमने व्यस्त रहने के लिए धार्मिक नियमों के रूप में गढ़ लिया है। इसीलिए व्यस्त रहना हमारा स्वभाव बन गया है।
जापान के आधुनिक युग में भी दिनचर्या और धर्म का सही मात्रा में मेलजोल रखा गया है। जापान में विशेष रूप से कन्फ्यूशियस, बुद्ध और शिंतो धर्म माने जाते हैं। इनमें नियमों से भी ज़्यादा धर्म को महत्व दिया जाता है। जापान में व्यापार करते वक्त अंतिम नतीजों के बजाय प्रक्रिया, तरीकों और आप उस काम को कैसे कर रहे हैं, इन बातों को ज़्यादा महत्व दिया जाता है। ऐसा करना अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा है या नहीं, यह इस किताब का विषय नहीं है, लेकिन इतना पक्का है कि अपने बॉसों के तय हुए अनिश्चित लक्ष्यों को तनावपूर्ण माहौल में पूरे करने से अच्छा है धार्मिक रीति रिवाजों के आधार पर प्रभाव को ढूंढना और उसमें रहकर काम करना। धार्मिक रिवाज हमें स्पष्ट नियम और आसान सा मकसद दिखाते हैं, जिसकी वजह से हमें प्रवाह की अवस्था में जाने में मदद मिलती है। एकदम बड़ा लक्ष्य हो तो उसे हासिल करना हमें कठिन या असंभव लग सकता है, लेकिन रीति रिवाजों से हमें कदम कदम पर मार्गदर्शन मिलता है और लक्ष्य पाने के लिए उस रास्ते पर कैसे चलना है इसका प्रशिक्षण भी मिलता है। इसीलिए जब आपका लक्ष्य बड़ा हो तो उस लक्ष्य को टुकड़ों में विभाजित करें और उसमें से एक एक टुकड़े पर हमला बोलें। रोज के कार्यों में आनंद लेने की कला प्राप्त करें। इसकी वजह से आपको प्रवाह में जाने में सहायता होगी। नतीजे की चिंता करना छोड़ दें, अपने आप सकारात्मक परिणाम सामने आएँगे। आनंद कृति में होना चाहिए, नतीजों में नहीं। हमने क्या हासिल किया इससे भी अधिक महत्वपूर्ण है काम करते वक्त आनंद लेना। एक बात हमेशा ध्यान रखनी चाहिए, धर्म नियमों से बड़ा है। जो लोग ज़्यादा चीज़ें हासिल करते हैं वे ज़्यादा आनंदित नहीं होते, बल्कि जो लोग ज़्यादा समय प्रवाह की स्थिति में होते हैं वे ज़्यादा आनंदित होते हैं। Ikigai ढूँढने के लिए प्रवाह का इस्तेमाल। इस अध्याय को पढ़ने के बाद आपको यह ज़रूर समझ आ गया होगा कि वह कौन से काम हैं जिन्हें करते वक्त आप प्रवाह में जाते हैं। उन सभी कामों को कागज़ पर लिख लें। अब यह खोजें कि वो कौन सी गतिविधियाँ हैं जिन्हें करते वक्त आप प्रवाह के नज़दीक पहुँच जाते हैं। ये गतिविधियाँ आपको क्यों प्रवाह की ओर ले जाती हैं? उदाहरण के लिए, जिन गतिविधियों को करना आप सर्वाधिक पसंद करते हैं उन्हें आप अकेले करना चाहेंगे या टीम के साथ। आपको शारीरिक श्रम करने वाले काम में ज़्यादा मज़ा आता है या सोचने वाले काम में? हो सकता है कि इन सवालों के जवाबों में आपको आपका ikigai मिल जाए और जीवन को चलाने का रास्ता मिल जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो अपनी खोज जारी रखें और ऐसा काम खोजें जिसे करते वक्त आप जल्द से जल्द प्रवाह में जाते हों। इसी के साथ आप ऐसे नए नए कामों की भी खोज करें जो आपको प्रवाह की ओर लेकर जाते हों। आपको जिन कामों के प्रति उत्सुकता है उन्हें करना शुरू करें। उदाहरण के लिए, अगर आपको फोटोग्राफी के वक्त प्रवाह का अनुभव मिलता है तो पेंटिंग या इसी प्रकार का कोई और काम भी करके देखें। हो सकता है आप उसे ज़्यादा पसंद करने लगें। अथवा यदि आपको स्नोबोर्डिंग पसंद है और कभी सर्फिंग की कोशिश नहीं की है तो प्रवाह रहस्यमयी है। आप उसका जितना ज़्यादा बार अनुभव करेंगे, उतना आप उसके नज़दीक पहुंचेंगे। वह अनुभव आपको जल्द से जल्द मिलेगा और उतने ही जल्द आप अपने Ikigai के नज़दीक पहुंचेंगे। पार्ट पाँच, दीर्घायु मास्टर्स, विश्व के सबसे दीर्घायु लोगों को महत्वपूर्ण मार्गदर्शन। जब हमने इस किताब की शुरुआत की थी तो हमारा मकसद सिर्फ इतना ही जानना नहीं था कि आनंददायी और दीर्घायु जीवन जीने के लिए कौन से तत्व ज़रूरी हैं, बल्कि जो लोग लंबी आयु के हैं वे इसके बारे में क्या कहते हैं, यह जानना भी हमारे लिए उतना ही महत्वपूर्ण था। ओकिनावा में हमने जो भेंटवार्ता की वह बिल्कुल असाधारण थी। इसके साथ हम विश्व भर में जो लंबी आयु के लोग हैं उनके जीवन के तत्व ज्ञान को भी समझने जा रहे हैं। हम ऐसे लोगों के बारे में बात करेंगे जो 110 सालों से ज़्यादा समय से जिंदा हैं। इन लोगों को सुपर सेंटेनेरियंस कहा जाता है। सुपर सेंटेनेरियंस शब्द का प्रयोग सबसे पहले 1970 में the Guinness book of world record के संपादक नेरिस मैर्क्वेटर ने किया था। सन 1980 में विलियम स्ट्राउट्स और नील हाउ ने सुपर सेंटेनेरियन शब्द का और ज़्यादा प्रचार किया। आज की तारीख में विश्व भर में करीब साढ़े तीन सौ से 400 लोग ऐसे हैं जिनकी उम्र 110 साल से ज़्यादा है। हालांकि उनमें से लगभग 75 लोगों की उम्र के प्रमाण उपलब्ध हैं। ये लोग भले ही सुपर हीरो नहीं हों, लेकिन इतना तो पक्का है कि इन लोगों ने बाकी लोगों से ज़्यादा समय पृथ्वी पर बिताया है। आज जिस प्रकार से विश्व के लोगों की औसत आयु बढ़ रही है, उससे यकीनन सुपर सेंटेनेरियंस की संख्या बढ़ने की संभावना है। एक स्वस्थ और मकसदपूर्ण जीवन से हम उनकी पंक्ति में शामिल हो सकते हैं। आइए अब समझते हैं कि इन दीर्घायु लोगों का अपने जीवन के प्रति क्या कहना है। मिसाओ ओकावा, 117 साल। खाना खाइए, नींद लीजिए और दीर्घायु बनिए। आपको आराम करने की कला सीखनी होगी। जेरेंटोलॉजी रिसर्च ग्रुप के प्रशिक्षण के हिसाब से अप्रैल 2015 तक मिसाओ ओकावा विश्व की सबसे ज़्यादा आयु की महिला के तौर पर जानी जाती थी। जब अस्पताल में उनकी मौत हुई तो उस वक्त उनकी उम्र 117 वर्ष और 27 दिन थी। सन अठारह में एक टेक्सटाइल व्यापारी के घर में मिसाओ का जन्म हुआ। तब स्पेन ने क्यूबा और फिलीपींस में अपने ठिकानों को गंवा दिया था तथा अमेरिका ने हवाई को हड़प लिया था और पेप्सी कोला की लंचिंग हुई थी। तीन अलग अलग सदियों में जीने वाली इस महिला ने अपने जीवन में कई सारी चीज़ें देखी। 110 की उम्र तक वह अकेली ही जीती थी और किसी की मदद के बिना अपने सभी काम खुद करती थी। जब लोगों ने उनके रोज़ के कामों के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया, सुशी खाना और नींद लेना। उनके इस जवाब में हम एक और चीज़ जोड़ सकते हैं, जीने की उनकी इच्छा शक्ति। जब उनसे उनकी लंबी आयु का राज पूछा गया तो उन्होंने हंसते हुए जवाब दिया, मैं भी वह खोज रही हूँ।
जापान लंबी आयु वाले लोगों की भूमि है। इस बात के सबूत मिलते हैं। 112 वर्ष और 150 दिन जीने वाली साकारी मामुई की जब मौत हुई, तब वह विश्व के सबसे बुज़ुर्ग पुरुष थे, लेकिन उस वक्त भी उनसे ज़्यादा उम्र वाली सत्तावन महिलाएँ जीवित थी। मारिया केपोविल्ला 116 साल। कभी भी मांसाहार नहीं किया। सन उन्नीस सौ नवासी यानी 1889 में इक्वेडोर में जन्मी मारिया कोपोविल्ला का नाम गिनीज बुक्स ने विश्व के सबसे ज़्यादा उम्रदराज महिला के तौर पर दर्ज किया है। सन 2006 में उनकी निमोनिया से मौत हो गई। उनके तीन बच्चे, बारह पोते और बीस पड़पोते थे। 100 साल की उम्र में दिए हुए अपने आखिरी साक्षात्कार में उन्होंने अपनी यादों और विचारों के बारे में बताया। मैं खुश हूँ और इतनी लंबी आयु देने के लिए हमेशा ईश्वर को धन्यवाद देती हूँ। मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा था कि मैं इतने साल ज़िंदा रहूँगी। मेरे पति एंटोनियो केपेविल्ला जहाज़ पर कप्तान थे और जब उनकी मौत हुई तब वह और जब उनकी मौत हुई तब वह चौरासी यानी 84 साल के थे। तब मेरे साथ दो बेटियाँ और एक बेटा था। उसके बाद उनका संसार बढ़ता गया और आज मेरे पोते और पड़पोते भी हैं। वैसे देखा जाए तो पुराने ज़माने में चीज़ें काफ़ी अच्छी होती थी। लोग बहुत ही अपनेपन से रहते थे। हम नाचते थे, खेलते थे। उसमें भी एक अनोखा अनुशासन होता था। मुझे मारिया लुइस ओलरकॉन का गाना बहुत पसंद आता था। आज भी मुझे उसके, आज भी मुझे उसके सभी बोल याद हैं। आज भी मुझे कई प्रार्थनाएँ याद हैं और आज भी मैं उन्हें बोलती रहती हूँ। मौका मिलने पर आज भी मैं गाना गाती हूँ, नाचती हूँ। स्कूल के वक्त मैं जो हाथों से चीज़ बनाती थी, वह काम मैं आज भी करती हूँ। भूतकाल की इन यादों को पूरा करते समय वह अचानक नाचने लगी। उनके अंदर की ऊर्जा देखकर ऐसा महसूस हुआ मानो वह कई साल जवान हो गई हों। जब उनकी उस लंबी आयु का राज पूछा गया तो उन्होंने कहा, राज जैसा तो कुछ नहीं है, लेकिन एक बात मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ कि मैंने अपने पूरे जीवन में एक बार भी मांसाहार नहीं किया है। मुझे लगता है कि मेरी लंबी आयु का यही राज है। जेन केल में 122 साल। सब अच्छा चल रहा है। सन 1975 में फ्रांस के अहेले में जन्मी जेन केल में 4 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को विश्व की सबसे बुज़ुर्ग महिला के तौर पर पहचानी गई थी। उस वक्त उनकी उम्र 122 वर्ष की थी। एक बार मजाक में उन्होंने बताया था कि मैंने मिथ्यू सलाह, जो कि बाइबल के मुताबिक 969 इयर्स तक जीने वाले इंसान हैं, उनसे स्पर्धा की है। जेन ने अपने जीवन में कई रिकॉर्ड ब्रेक किए। जीवन के आखिरी पल तक वह स्वस्थ और आनंदित रही। सौ वर्ष की उम्र तक वह साइकिल चलाती रही। 110 साल तक वह अकेले ही रहती थी। अपार्टमेंट में ज़रा सी आग लगने की वजह से सुरक्षा के हिसाब से उन्हें नर्सिंग होम जाना पड़ा। उन्होंने 120 की उम्र में सिगरेट पीना बंद कर दिया था। तब मोतियाबिंद की तकलीफ की वजह से उन्हें ठीक से दिखना बंद हो गया था, जिससे सिगरेट होठों तक लेकर जाना कठिन हो गया था। शायद उनकी लंबी आयु का एक राज मजाक करने की आदत रहा होगा। 120 की उम्र में उन्होंने कहा था, मुझे ठीक से दिखाई नहीं देता, सुनने में भी तकलीफ होती है, मेरा स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहता है, लेकिन बाकी सब बढ़िया चल रहा है।
वॉल्टर ब्रूनिंग 114 साल। अगर आपने अपने मन और शरीर को सक्रिय रखा तो आप यकीनन लंबी उम्र तक जिएँगे। सन अठारह में मिनेसोटा में जन्मे वॉल्टर ब्रूनिंग ने अपने जीवन में तीन अलग अलग सदियाँ देखी। मोन्टाना में सन 2011 में उनकी कुदरती मौत हो गई। उनकी दो पत्नियाँ थीं और उन्होंने 50 साल रेलवे में सेवा की। तिरासी साल की उम्र में वह मोन्टाना से रिटायर हुए और जीवन के आखिरी पल तक काम करते रहे। उन्होंने अपने आखिरी वर्षों में कई साक्षात्कार किए। वह अपनी लंबी आयु का श्रेय अपनी कुछ आदतों को देते थे। जब तक शरीर साथ देता हो, तब तक काम करते रहना और दिन में सिर्फ़ दो बार भोजन करना, इन दोनों बातों को वह ज़्यादा महत्व देते थे। 112 वर्ष की उम्र में उन्होंने बताया था, आप अपने मन और शरीर दोनों को सक्रिय रखेंगे तो यकीनन लंबी उम्र तक जिएँगे। वह अपने जीवन के आखिरी दिनों तक व्यायाम करते रहते थे। उनकी आदतों में लोगों की मदद करने की आदत भी शामिल थी। विशेष बात तो यह थी कि उन्हें मौत से कभी डर नहीं लगता था। सन 2010 में एक मुलाकात में उन्होंने बताया, हम सभी कभी ना कभी तो मरने वाले ही हैं। कुछ लोग मौत से डरते हैं, पर मौत से डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपका जन्म हुआ है तो इसका अर्थ ही यही है कि आपकी मौत होने ही वाली है। सन 2011 में अपनी मृत्यु के कुछ समय पहले उन्होंने पादरी को बताया था, मैंने ईश्वर को कहा है कि जीवन में अब इससे अच्छा कुछ होना बाकी नहीं है, इसीलिए मेरे जाने का समय आ चुका है। अलेक्जेंडर इमिच 111 साल, मैं अभी तक मरा नहीं हूँ। पोलैंड में सन 1903 में जन्मे अलेक्जेंडर इमिच केमिस्ट और पैरासाइकोलॉजिस्ट थे। वह अमेरिका में रहते थे। 2014 में अपने पूर्ववर्ती की मृत्यु के कारण वह विश्व के सबसे ज़्यादा आयु वाले प्रमाणित व्यक्ति हो गए। यद्यपि इसके कुछ समय बाद ही उस वर्ष जून में उनकी मृत्यु हो गई थी। इमिच अपनी लंबी आयु का श्रेय व्यसन रहित रहने तथा मद्यपान नहीं करने को देते थे। जब उनका ज़िक्र विश्व के सबसे ज़्यादा आयु के व्यक्ति के तौर पर हुआ तो उन्होंने बताया, यह नोबेल पुरस्कार जीतने जैसा महान कार्य बिल्कुल नहीं है। सच बताऊँ तो मुझे कभी भी ऐसा नहीं लगा था कि मैं इतनी लंबी आयु तक जी सकता हूँ। मेरी लंबी आयु का राज मैं भी नहीं बता सकता, लेकिन एक बात तो सच है कि मैं अभी तक मरा नहीं हूँ। Ikigai कलाकार। लंबी आयु का राज सिर्फ़ सुपर सेंटेनेरियंस को ही पता है, ऐसा नहीं है। ऐसे कई सारे लोग हैं जिनका नाम भले ही गिनीज बुक में दर्ज नहीं हुआ हो, लेकिन उन्होंने अपनी लंबी आयु और ऊर्जा से जीवन का नया अर्थ समझाया है। उदाहरण के लिए कलाकार रिटायर होने के बाद भी अपने ikigai के हिसाब से जीवन के आखिरी पल तक काम करते रहे। उनके पास यह ताकत रहती है। कला, फिर चाहे वो किसी भी प्रकार की क्यों ना हो, एक ikigai होती है। हमारे जीवन को अर्थ देती है और खुशी के कई पल लाकर देती है। सुंदरता को गढ़ना या उसका आनंद लेना निःशुल्क है। विशेष बात यह है कि ये पल सभी के लिए उपलब्ध होते हैं। जापानी कलाकार होकुसाई 18वीं सदी के मध्य से लेकर 19वीं सदी के मध्य तक 88 साल जिए। वे युकियो ई स्टाइल पद्धति से लकड़ी की वस्तुओं पर छपाई का काम करते थे।
इस कलाकार ने 100 व्यूज़ ऑफ माउंट फूजी नामक किताब में लिखा है, मैंने 70 साल की उम्र तक जिन चीज़ों का निर्माण किया, उनकी असल में गिनती ही नहीं करनी चाहिए। तिहत्तर वर्ष की आयु के बाद मुझे जानवरों, घासों, पेड़ पौधों, पंछियों, मछलियों और यहाँ तक कि कीड़े मकोड़ों की भी रचना समझ में आने लगी। अपनी उम्र के अस्सीवें साल में मैंने थोड़ी बहुत तरक्की की, ऐसा मुझे लगा। मुझे यकीन है कि नब्बे साल का होने तक मैं अपने कामों के रहस्यों को सही तरीके से समझने लगूंगा। सौ का होने तक मैं ज़रूर महान काम करूंगा और मुझे यकीन है कि जब मेरी उम्र 110 साल होगी तो मैं सही मायने में अपने काम के माध्यम से अपनी भावनाओं को और जीवन के असली अर्थ को व्यक्त कर सकूंगा। अगले कुछ पन्नों में हम न्यूयॉर्क टाइम्स के लिए कमील स्वीने द्वारा साक्षात्कार लिए गए कुछ महान कलाकारों के प्रेरणास्पद शब्द जानने वाले हैं। इनमें से जो भी अब जिंदा हैं, उनमें से किसी ने रिटायरमेंट नहीं लिया है। आज भी वे अपने काम का आनंद ले रहे हैं। अगर हमारे पास स्पष्ट लक्ष्य हो तो कोई भी हमें रोक नहीं सकता। यही बात उन्होंने अपने जीवन द्वारा लोगों के सामने रखी। अपनी उम्र के 46 साल पूरे होने पर भी अभिनेता क्रिस्टोफर प्लमर अपने काम के प्रति प्रेम को व्यक्त करते हुए कहते हैं, मुझे स्टेज पर काम करते वक्त ही मौत आए। दुनिया छोड़कर जाने का यह सबसे अच्छा मार्ग होगा। ओसामु तेजुका को आधुनिक जापानी मंगा पद्धति का जनक माना जाता है। उन्होंने सन उन्नीस सौ नवासी में अपनी मौत के कुछ समय पहले अपनी भावनाओं को व्यक्त करते हुए एक कार्टून निकाला, जिस पर लिखा हुआ था, please just let me work, अर्थात कृपा करके मुझे काम करने दें। फिल्म निर्माता फ्रेडरिक वाइजमैन छियासी साल के होने के बाद कह रहे थे कि वह जो आज भी अपना काम इतने प्रभावी तरीके से कर पाते हैं, उसके पीछे एक ही वजह है और वह है अपने काम के प्रति उनका प्रेम। उनके अनुसार मेरी उम्र के कई सारे लोग हमेशा बीमारी और शरीर के साथ नहीं देने का बहाना बनाते रहते हैं, लेकिन मेरा पूरा मित्र परिवार अपनी कला से प्रेम करता है और हम में से हर कोई जीवन के आखिर तक काम करता रहेगा। कॉर्मेन हरेरा, जिन्होंने अपने जीवन के सौ साल पूरे किए, ने उनासी की उम्र में पहला कैनवास बेचा था। Tate Modern and the Museum of Modern Art में उनको काम में रखा गया था। इस अवसर पर जब उनसे उनके भविष्य के बारे में पूछा गया, तब उन्होंने बताया, मैं हमेशा अगला काम पूरा करने का विचार करती रहती हूँ। कुछ लोगों को यह मूर्खता लगेगी, लेकिन मैं दिन ब दिन अच्छा काम करने का प्रयास करती रहती हूँ। सदा सीखते रहें। भले ही आप बुजुर्ग हो जाएं और आपका शरीर थक जाए, भले आपके शरीर में तकलीफ हो रही हो और दर्द आपको दिन रात जगाता रहे, भले ही आपकी प्यारी पत्नी आपको छोड़कर चली गई हो और आपके सपने नष्ट हो गए हों, और भले ही आपका आत्मविश्वास कम हो गया हो, तो भी सदा सीखते रहें, क्योंकि यही एकमात्र चीज़ है जो परिस्थितियों को बदल सकती है। इसी की वजह से आपको फ़ायदा हो सकता है। सीखते वक्त मन कभी भी थकता नहीं है और आपको कभी भी इसका पश्चाताप नहीं होगा।
T H White, the once and future king. प्रकृति प्रेमी और लेखक एडवर्ड ओ विल्सन ने एक बार कहा था, मुझे हमेशा ऐसा लगता था कि मेरे पास काफ़ी जानकारी है और मैं किसी भी सवाल का जवाब दे सकता हूँ। लेकिन पिछले दस सालों में जब से मैंने मैं कौन हूँ, हम कहाँ से आए हैं और हमें कहाँ जाना है जैसे विषयों पर पढ़ना शुरू किया है, तब से मुझे महसूस होने लगा है कि मैं कितना कम जानता हूँ। एल्सवर्थ केली, जिनकी सन 2015 में बयानबे साल की उम्र में मौत हुई, उन्होंने कहा था, यह बहुत बड़ा भ्रम है कि उम्र के साथ हमारी इंद्रियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। मुझे तो ऐसा लगता है कि जैसे जैसे उम्र बढ़ती है वैसे वैसे हम ज़्यादा देखने लगते हैं, ज़्यादा सुनने लगते हैं। आपकी उम्र जितनी बढ़ती है, उतना ही आप ज़्यादा देखने की कला सीखते हैं। मुझे रोज़ नई नई चीज़ें दिखाई देती हैं, जिसकी वजह से ही मैं नए नए चित्र बना सकता हूँ। छियासी वर्ष के आर्किटेक्ट फ्रैंक गेहरी हमें बताते हैं कि कुछ इमारतों को बनाने में सात साल, यानी आपके नियोजित होने से चूक जाने तक का समय लग जाता है। गुगनहाइम म्यूजियम बिलबाओ के निर्माता गहरी को वर्तमान में रहने की कला काफ़ी अच्छे तरीके से आती थी। वह कहते थे, आप सिर्फ वर्तमान में ही जी सकते हैं, आप कभी भी भूतकाल में नहीं जी सकते। आप कभी भी भूतकाल में नहीं जा सकते। वर्तमान में जीने के लिए आंखें और कान खुले रखें, अखबार पढ़ें और आसपास क्या हो रहा है उसके प्रति सजग रहें। हर काम के प्रति जिज्ञासा रखें। ऐसा करने से आप अपने वर्तमान में जीने लगेंगे। जापान का दीर्घायु जीवन। जन्म मृत्यु की जानकारी रखने के लिए अमेरिका के पास तगड़ी सिविल रजिस्ट्री है। शायद इसीलिए यहाँ ज़्यादा लंबी आयु के लोग होने के सबूत मिलते हैं। लेकिन वास्तव में जापान में सबसे ज़्यादा लंबी आयु के लोग रहते हैं। गांव का ज़्यादा शांत और आनंदित जीवन ही शतायु का राज है। जापान सबसे ज़्यादा लंबी आयु के लोगों का देश है, इसमें कोई शंका नहीं है। विश्व के किसी भी और देश के मुकाबले यहाँ उच्च जीवन प्रत्याशा है। उचित खाद्य संस्कृति, बीमार होने से पहले ही डॉक्टरों की राय लेना और अपनी संस्कृति से जुड़े रहना, ये सभी बातें उनकी लंबी आयु में योगदान करती हैं। टीम भावना, मिलजुल कर रहना और जीवन के अंत तक सक्रिय रहना, ये सभी बातें जापानी लोगों को ये सभी बातें जापानी लोगों की लंबी आयु का राज हैं। ज़रूरत हो या नहीं हो, सदा सक्रिय रहने के लिए आपको आपका ikigai पता होना आवश्यक है। आपका ikigai आपको हमेशा आकर्षक और लोगों के उपयोग में आने वाली चीज़ें बनाने के लिए प्रेरित करता रहता है। पाठ छः, जापान के शतायु लोगों की सीख। खुशहाली और लंबी आयु के लिए जापान के रीति रिवाज और कहावतें। हमें ओगिमी पहुंचने के लिए टोक्यो से ओकिनावा की राजधानी नाहा तक करीब तीन घंटे उड़ान भरनी पड़ी। कुछ महीने पहले हमने उस गांव के मुखिया को फ़ोन करके अपने आने का प्रयोजन बनाया था। वहाँ के सबसे लंबी आयु के लोगों से मुलाकात करने की इच्छा भी हमने जाहिर की थी।
काफ़ी चर्चा करने के बाद हमें सहमति मिली। तब हमने उसी गाँव के नज़दीक एक कमरा भाड़े पर लिया। किताब का काम शुरू करने के करीब एक साल बाद हम ऐसे लोगों के बीच पहुँचे जो सबसे लंबी आयु के लोग थे। हमें महसूस हुआ कि जैसे वहाँ पर समय थम सा गया था, रुक गया था, क्योंकि वहाँ के लोग आज, अभी, यहीं वाली भावना में जी रहे थे। ओगिमी पहुँचना। नाहा से दो घंटे ट्रैफ़िक के बीच में से यात्रा करने के बाद हम कम भीड़ वाले इलाके में पहुँचे। हम जिस रास्ते से जा रहे थे उसके एक और समंदर था और दूसरी ओर यानबारू जंगल से भरा हुआ पहाड़ था। अट्ठावन क्रमांक के रास्ते से जाते हुए हम नागो पहुँचे। यहाँ पर ओकिनावा की मशहूर ओरियन बियर बनाई जाती है। इस मार्ग से जाते हुए पहाड़ के बाजू में छोटे छोटे घर और दुकानें देखने को मिल सकती हैं। छोटी छोटी दुकानों को पार करके हम ओगिमी नगर पालिका के पास पहुँचे, लेकिन उस इमारत में हमें कुछ भी खास नहीं दिखाई दिया। जीपीएस की मदद से हम अपने तय स्थान पर पहुँच गए थे। यह इमारत काफ़ी पुराने तरीके से बनाई गई थी और महामार्ग से लगकर ही थी। तायरा नाम की एक महिला वहाँ हमारी राह देख रही थी। हम दरवाजे से अंदर गए। तायरा के बाजू में एक छोटे कद की महिला खड़ी थी। उसने हंसकर हमारा स्वागत किया और अपना नाम यूकी बताया। वह तुरंत हमारा स्वागत करने के लिए अपनी जगह से उठी और हमें कॉन्फ्रेंस रूम दिखाया। उन्होंने हमें ग्रीन टी और सिकुवासा नामक का बहुत ही पौष्टिक फल दिया। तायरा हमारे औपचारिक वेशभूषा में सामने बैठी और उसने हमें अहम दस्तावेज़ व फ़ाइल दिखाई। यूकी उनके बाजू में ही बैठी थी। उनके पास जो फ़ाइल थी, उसमें शहर में रहने वाले लोगों की उम्र और क्लब यानी मोआई के अनुसार विभाजित करके लिस्ट बनाई हुई थी। तायरा ने बताया कि ये सभी लोग एक दूसरे की मदद करते हैं और संघ से मिलकर रहते हैं। यही ओगिमी की विशेषता है। मोआई किसी ठोस उद्देश्य के लिए शुरू किया गया गुट नहीं होता है। वे एक परिवार की तरह काम करते हैं। तायरा ने बताया कि यह स्वयं सेवा से चलने वाला गुट होता है और इसमें बाकी चीज़ों को पैसे से ज़्यादा महत्व दिया जाता है और इसकी वजह से लोग प्रेरित होकर काम करते हैं। इसमें सभी को सम्मिलित होने का मौका मिलता है और सरकार सभी को काम बांट कर देती है। इसकी वजह से सभी के अंदर ऐसी भावना होती है कि वे महत्वपूर्ण हैं और इस समाज का एक अंग हैं। केप हेडो द्वीप समूह की धुर उत्तर दिशा वाले बिंदु से ठीक पहले ओगिमी कस्बा आता है। वहाँ के पहाड़ से हम पूरा ओगिमी कस्बा एक साथ देख सकते हैं। यहाँ से देखने पर बहुत कम घर दिखाई देते हैं और ज़्यादातर इलाका हरे पेड़ों से ढका हुआ दिखाई देता है। यहाँ लगभग बत्तीस सौ लोग रहते हैं। सामाजिक जीवन। हमें ओगिमी के एक छोटे से होटल में खाना खाने के लिए बुलाया गया था। जब हम वहाँ पहुँचे तो हमें पता चला कि वहाँ सिर्फ़ तीन ही टेबलें आरक्षित करके रखी गई हैं। कोई हर्ज नहीं, हम चुराउमी में जाते हैं, वह खाली होगा, युकी अपनी कार की ओर जाती हुए बोली।
अट्ठासी वर्ष के होने के बावजूद वह काफ़ी अच्छे तरीके से कार चला रही थी और इसका उन्हें अभिमान भी था। उनके साथ काम करने वाला उनका सहायक निन्यानवे साल का था और उसने भी हमारे साथ पूरा दिन बिताने का वादा किया था। उनके साथ रहने के लिए हमें कई बार ज़ोर से गाड़ी चलानी पड़ती थी। हालाँकि वहाँ की सड़कों पर ऐसा करना हमारे लिए थोड़ा कठिन था। बहरहाल हम जंगल की दूसरी ओर पहुँचे और वहाँ एक होटल में खाना खाने बैठे। मैं ज़्यादा बार रेस्तराओं में नहीं जाती हूँ, युकी ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। मैं जो भी खाती हूँ वह ज़्यादातर मेरे बगीचे में उगाई हुई सब्जियों से बना हुआ होता है। मैं मछलियाँ हमेशा अपने पुराने दोस्त तनाका से खरीदती हूँ। ये रेस्तरा समंदर के पास ही था। स्टार वॉर्स फ़िल्म में जैसा ग्रह टेटुइन दिखाया गया था, उसी प्रकार का था। उस रेस्तरा के मेन्यू कार्ड में लिखा था कि हम गाँव के बगीचे में उगी जैविक व मौसमी सब्जियों से स्लो फ़ूड बनाते हैं। मुझे लगता है कि खाना जीवन का महत्वपूर्ण अंग नहीं है, युकी ने अपने विचारों को सबके सामने रखा। उनको बातचीत का शौक था। स्थानीय सरकार द्वारा संचालित कई सारी संस्थाओं के प्रमुख पदों पर काम करने की वजह से उनके पास बोलने का तजुर्बा और अधिकार दोनों थे। खाने से आपकी लंबी आयु पर सच में कोई प्रभाव नहीं होता। खाने के बाद मिठाई के छोटे से टुकड़े को मुँह में डालते हुए युकी ने बताया, असली वजह तो हँसते हँसते जीवन जीना और आज को अच्छे तरीके से बिताना ही है। ओगी में, ओगिमी में बार नहीं है, रेस्तराओं की संख्या भी कम है। हमारे यहाँ पर खुशी की व्याख्या अलग है। यहाँ पर लोग एक दूसरे से सामाजिक केंद्रों में मिलते हैं। कस्बे को सत्रह छोटे छोटे हिस्सों में बांटा गया है। हर हिस्से का एक प्रमुख होता है और कुछ लोगों को कला, त्योहार, सामाजिक कार्य और लंबी आयु जैसे विभागों के लिए नियुक्त किया जाता है। यहाँ के लोग लंबी आयु विभाग की ओर ज़्यादा ध्यान देते हैं। हमें एक छोटे से हिस्से के एक सामाजिक केंद्र की ओर से न्योता आया था। हमें जिस जगह पर जाना था, वह जगह यानबारू जंगल में थी और पुरानी इमारत थी। वह जगह महत्वपूर्ण भी थी। जन्मदिन की पार्टी। हम उस सामाजिक केंद्र पर पहुँचे। वहाँ लगभग बीस लोग थे और उन्होंने हमारा जोरदार स्वागत किया। उन्होंने हमें बताया, हमारे समूह के सबसे छोटे सदस्य की उम्र तिरासी साल है। हमने टेबल पर ग्रीन टी के साथ उनसे वार्तालाप भी किया। उसके बाद हम पास के खुले मैदान में आए और वहाँ पर तीन लोगों के जन्मदिन की पार्टी की। उसमें से एक महिला निन्यानवे साल की थी, एक चौरानवे साल की थी और यंग मैन की उम्र उनासी होने वाली थी। हमने गाँव में गाए जाने वाले कुछ गाने गाए और अंग्रेज़ी में हैप्पी बर्थडे कहकर कार्यक्रम समाप्त किया। निन्यानवे साल की महिला ने मोमबत्ती फूंककर पार्टी में आए लोगों के प्रति आभार व्यक्त किया। हमने घर में ही बनाया हुआ सिकुवासा का केक खाया और जैसे किसी 20-22 साल के लड़के का जन्मदिन मनाते हैं, उसी प्रकार नाचते गाते जन्मदिन मनाया। हमारी यह पहली पार्टी थी, लेकिन वहाँ के हफ़्ते भर के प्रवास की आखिरी पार्टी नहीं थी। हम वहाँ के लोगों के साथ कराओके करने वाले थे। हालाँकि वहाँ के लोग हमसे भी अच्छा गाते थे। हम उनके पारंपरिक समारोह में सम्मिलित हुए। उनके साथ पहाड़ की तलहटी में खाना खाया और नाच गाने के साथ उनकी खुशी में शामिल हुए।
हर दिन एक साथ खुशी से मनाओ। ओगिमी जीवन शैली में समारोहों को काफ़ी महत्व दिया जाता है। बुज़ुर्ग लोगों में काफ़ी मशहूर खेल गेटबॉल देखने के लिए हमें बुलाया गया था। इसमें लकड़ी के हाथों से बॉल को मारा जाता है। कम जगह में और कम साधनों के साथ यह खेल खेला जाता है। इसीलिए जब चार लोग मिलते हैं तो समय निकालकर इस खेल को खेलने में जुट जाते हैं। वहाँ के लोग आपस में प्रतियोगिताएँ आयोजित करते हैं और सम्मिलित होने के लिए उम्र की कोई शर्त नहीं होती। हम भी खेल में शामिल हो गए, लेकिन दुर्भाग्यवश हमें 104 साल की उम्र की एक महिला ने हरा दिया। सभी लोग खुश थे और हमारे चेहरे पर आए पराजय के भावों ने खुशी को गायब कर दिया था। गाँव में रहने वाले लोगों की खुशी के लिए खेल, समारोह और सामाजिक तालमेल के साथ आध्यात्मिक विकास को महत्व दिया जाता है। ओकिनावा के भगवान। ओकिनावा का महत्वपूर्ण धर्म है रियुक्यू शिंतो। रियुक्यू ओकिनावा के टापुओं के समूह का नाम है और शिंतो मतलब भगवान की ओर जाने वाला मार्ग। रियुक्यू शिंतो में चीन को तओवाद, कन्फ्यूशियस और बुद्ध धर्म की कुछ संकल्पनाएँ हैं। शिंतो धर्म ऐसा मानता है कि कुछ लोगों के पास ईश्वरीय चैतन्य प्राप्त करने की क्षमता होती है। इसी के साथ पेड़ पौधे, जानवर, पत्थर और कुदरत की चीज़ों में भी ईश्वरीय चैतन्य होता है, जिसका इंसान पर असर होता रहता है। प्राचीन समय से चले आ रहे इस धर्म के अनुसार ऐसा माना जाता है कि कई सारी आत्माओं से मिलकर इस विश्व का निर्माण हुआ है। यह चैतन्य घर में, जंगलों में, पेड़ों में और पहाड़ों में भी होता है। शांत अंतःकरण से और धार्मिक विधि द्वारा हम पवित्र माहौल में उस चैतन्य को आमंत्रित कर सकते हैं। ओकिनावा ऐसे कई सारे पवित्र स्थानों से और जंगलों से भरा हुआ है। इसमें दो महत्वपूर्ण मंदिर भी शामिल हैं। एक है उटाकी और दूसरा है उगांजू। हम उगांजू मंदिर गए थे। एक छोटा सा मंदिर है जिसके बाजू में एक झरना है। यह काफ़ी खुला, हवादार और रोशनी युक्त मंदिर है। धूप की खुशबू सभी ओर फैली हुई होती है। उटाकी मंदिर पत्थरों से बनाया गया है और वहाँ पर लोग पूजा करने जाते हैं। उनका ऐसा मानना है कि वहाँ पर आत्माएँ जमा होती हैं। ओकिनावा धर्म में महिलाओं को पुरुषों से ज़्यादा सक्षम माना जाता है। युता ऐसी महिलाएँ होती हैं जिनके माध्यम से आत्माओं से संपर्क बनाया जा सकता है। जापान में पूर्वजों की पूजा करना उनकी दिनचर्या का हिस्सा है। घर के सबसे बड़े बेटे के घर में एक छोटे से बुत्सुदान या वेदी में इन पूर्वजों के लिए पूजा अर्चना की जाती है। हर इंसान में ईश्वर का अंश यानी माबुई होता ही है। यह चैतन्य का अंश होता है और हमारे जीवन का असली स्रोत होता है। यह चैतन्य अमर होता है और हमारे अस्तित्व की असली पहचान होता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी भी मृत इंसान की आत्मा या माबुई जीवित इंसान में अटक जाती है। किसी की अचानक मौत हो जाती है तो ऐसा होने की संभावना ज़्यादा होती है। खासकर किसी की कम उम्र में मौत होती है तो उसकी आत्मा मृत्युलोक से जाने के लिए तैयार नहीं होती।
एक माबुई एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में शारीरिक संपर्क से प्रवेश कर सकती है। कोई दादी माँ अपनी पोती को दी हुई अंगूठी से भी उसके शरीर में प्रवेश करती है। इतना ही नहीं, वह फोटो के माध्यम से भी प्रवेश करती है। जितने बुजुर्ग उतने सशक्त। ओगिमी में हमारे दिन भले ही व्यस्त थे, लेकिन फिर भी आरामदायी थे। हम वहाँ के लोगों की तरह काम कर रहे थे। वैसे देखा जाए तो यहाँ के लोग हमेशा व्यस्त रहते हैं और कुछ ना कुछ काम करते रहते हैं, लेकिन गौर से देखा जाए तो वे काफ़ी शांत और तनाव रहित दिखाई देंगे। वे सभी अपने ikigai के हिसाब से काम करते हैं, लेकिन कहीं पर भी कोई भागदौड़ या जल्दबाजी नहीं होती। वे खुशी के साथ काम करते हैं, साथ ही 200 साल पहले वॉशिंगटन बेनर्ब के बताए हुए उस सिद्धांत का पालन भी करते हैं, जिसके अनुसार अगर आपको हमेशा खुश रहना हो तो कोई ऐसा लक्ष्य जिसके लिए आपके दिल में बेपनाह मोहब्बत हो और हमेशा कुछ ना कुछ हासिल करने की उम्मीद होनी चाहिए और हमेशा कुछ ना कुछ हासिल करने की उम्मीद होनी चाहिए। ओगिमी में अपने आखिरी दिन हम शहर के पास स्थित एक बाज़ार में खरीदारी करने के लिए गए। उस जगह पर सब्जी, ग्रीन टी, सिकुआसा का रस और चैतन्य से भरा हुआ पानी पीने को मिलता है। उन बोतलों पर लिखा होता है, लंबी आयु के लिए पानी। हमने वह लंबी आयु देने वाला पानी खरीदा और समंदर की ओर देखकर इस आशा से वह पानी पिया कि उस पानी की वजह से हमें भी स्वस्थ तथा लंबी आयु की प्राप्ति होगी और हमें भी अपना ikigai मिलेगा। उसके बाद हमने बुनगया की मूर्ति का फोटो लिया और फिर वहाँ पर लिखे हुए तमाम संदेश पढ़ने की शुरुआत की। उस शहर से एक घोषणा जहाँ के लोग लंबे समय तक जिंदा रहते हैं। अस्सी की उम्र में भी मैं छोटा ही था। जब मैं नब्बे साल का होने के बाद तुम्हें मिलने आऊँ तो मुझे सौ साल तक रुकने की सलाह देना। <laughs> व्यसक और सशक्त। अपनी उम्र कितनी भी बढ़ जाए, कभी भी अपने बच्चों पर निर्भर नहीं होना। अगर आप लंबी आयु और स्वास्थ्य की खोज में हैं तो आपका हमारे गांव में स्वागत है। यहाँ आपको कुदरत का वरदान मिलेगा। हम दोनों मिलकर लंबी आयु के राज को उजागर करेंगे। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, Ogimi federation of senior citizen clubs. मुलाकात। हम जब वहाँ पर थे तो हमने कई लोगों से बातचीत की। उस दौरान हमने वहाँ के बुजुर्ग लोगों से उनकी लंबी आयु, तत्वज्ञान और ikigai के राज पूछे। हमने उनसे कहा कि हमें उस पर एक डॉक्यूमेंट्री बनानी है, साथ ही उसे किताब में भी शामिल करना है। उन लोगों ने जो राज बताए वे इस प्रकार थे। पहला, चिंता नहीं करें। लंबी आयु का राज है चिंता नहीं करना। मन से सदा युवा रहना और मन को कभी भी बूढ़ा नहीं होने देना। खुले मन से और हंसते हंसते सामने आए इंसान का स्वागत करें। अगर आप खुले मन से और हंसते हंसते लोगों के सामने जाएंगे तो आपके पोतों समेत सभी लोग आपसे मिलने के लिए उत्साहित रहेंगे। अगर आपको चिंता दूर करनी है तो उसका सबसे आसान तरीका है लोगों के साथ घुल मिल कर रहना और उनसे बातचीत करना। मैं यह रोज़ करता हूँ। मैं लोगों के पास जाता हूँ और हेलो करके बातचीत की शुरुआत करता हूँ। अंत में दोबारा मिलने का आश्वासन भी देता हूँ। फिर मैं घर आकर अपने बगीचे में लगी सब्जियों की देखभाल करता हूँ और दोपहर में दोस्तों से मिलता हूँ।
हम सब इकट्ठा होते हैं, हम मिलने के लिए वजह नहीं ढूंढते और मिलने के बाद समस्याएँ नहीं खोजते। इकट्ठा होना और मज़ा करना ही हमारा एकमात्र उद्देश्य होता है। दूसरा, अच्छी आदतें। सुबह छः बजे उठकर बगीचे में उगी सब्जियों की ओर देखना मुझे बहुत पसंद आता है। मैं वहाँ जाकर अपने लगाए हुए टमाटरों और मैडरीन संतरों को देखता हूँ। ऐसा करने से मुझे शांति और खुशी महसूस होती है। एक घंटा बगीचे में बिताने के बाद मैं घर आकर नाश्ता करता हूँ। मैं अपनी सब्ज़ी अपने बगीचे में उगाती हूँ और उन्हें अपने लिए पकाती हूँ। यही मेरा Ikigai है। बूढ़े होने पर भी अपनी बुद्धि को तेज़ रखने की कला आपकी उंगलियों में है। अगर आपने अपने हाथों को सदा सक्रिय रखा तो यकीनन आप सौ साल जिएंगे। मैं अलार्म लगाकर ठीक चार बजे उठता हूँ। उसके बाद कॉफ़ी पीता हूँ, फिर हल्का सा व्यायाम करता हूँ। इस व्यायाम की वजह से मुझे दिन भर के लिए ऊर्जा मिलती है। मैं हर चीज़ को थोड़ा थोड़ा खाता हूँ। मुझे लगता है यही मेरी लंबी आयु का राज है। मुझे खाने में अलग अलग पदार्थ अच्छे लगते हैं, इसमें मज़ा आता है। अगर आपने काम करना बंद किया तो आपका शरीर टूट जाता है। मैं उठते ही बुत्सुदान में धूप लगाता हूँ। आपको हमेशा अपने पूर्वजों का स्मरण करना चाहिए। मैं सुबह की शुरुआत प्रार्थना से करता हूँ। मैं रोज़ सुबह जल्दी उठता हूँ और सुबह का समय बगीचे में सब्जियों के साथ बिताता हूँ। मैं हफ्ते में कम से कम एक बार दोस्तों के साथ नाचता हूँ। मैं रोज़ व्यायाम करता हूँ और टहलने के लिए जाता हूँ। मैं रोज़ बिना चूके ढाई सौ प्रकार का व्यायाम करता हूँ। सब्जियाँ खाता हूँ। सब्जियाँ आपको लंबी आयु देती हैं। लंबी आयु के लिए तीन चीज़ें ज़रूरी होती हैं: स्वस्थ रहने के लिए व्यायाम, अच्छा आहार और मित्र परिवार। तीसरा, अपनी दोस्ती को रोज़ सींचें। दोस्तों के साथ रहना ही मेरा सर्वाधिक महत्वपूर्ण Ikigai है। हम रोज़ मिलते हैं और गपशप करते हैं। मेरे लिए यही सबसे महत्वपूर्ण बात है। मुझे पता होता है कि कल हम दोबारा यहीं पर मिलेंगे और यह बात मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। दोस्तों और पड़ोसियों के साथ रहना ही मेरे लिए सबसे आनंदित करने वाली बात है। अपनी पसंद के लोगों के साथ बातचीत करना ही मेरी लंबी आयु का राज है। मैं जब भी रास्ते से जाता हूँ तो स्कूल जाने वाले बच्चों को हेलो करता हूँ और जल्दी मिलेंगे ऐसा भी कहता हूँ। जो लोग कार से जाते हैं उनका अभिवादन करता हूँ और उनसे कहता हूँ गाड़ी धीमे चलाएं। सुबह सात बीस से आठ पंद्रह बजे तक मैं घर से बाहर रहता हूँ। सभी से मिलता हूँ और सभी निकल जाते हैं तो अपने घर लौटता हूँ। एक साथ गाना गाना और चाय पीते पीते पड़ोसियों से गपशप करना मेरे विचार से मेरी जीवन की ये दो सबसे अच्छी बातें हैं। मैं रोज़ सुबह पाँच बजे उठता हूँ, समंदर के किनारे टहलने जाता हूँ, फिर दोस्तों के पास जाकर चाय पीता हूँ। लोगों से मिलना और उनके साथ अलग अलग जगहों पर जाना ही मेरी लंबी आयु का राज है। चौथा, आराम से जिएं। आराम से और इत्मीनान से जीना ही मेरी लंबी आयु का राज है।
अगर आप जल्दबाजी नहीं करेंगे तो यकीनन लंबी आयु पाएंगे। मैं कौड़ियों से चीज़ें बनाता हूँ, वही मेरा Ikigai है। मैं सुबह जल्दी उठता हूँ और प्रार्थना करता हूँ, उसके बाद मैं व्यायाम और नाश्ता करता हूँ। सात बजे मैं काम की शुरुआत करता हूँ। पाँच बजे तक या जब तक मन करता है तब तक काम करता हूँ और उसके बाद दोस्तों से मिलने जाता हूँ। रोज़ नई नई चीज़ें करना और हमेशा व्यस्त रहते हुए एक समय में एक ही काम करना, यही मेरी लंबी उम्र का राज है। मैं किसी भी काम को अपने ऊपर हावी नहीं होने देता हूँ। जल्दी सोएं, जल्दी उठें और लंबी आयु पाएं। रोज़ सुबह टहलने जाएं, छोटी छोटी चीज़ों में भी आनंद लेने की कला सीखें और शांति से जिएं। धूप हो, बारिश हो या सर्दी हो, हर वक्त अपने दोस्तों के साथ बिताएं। पांचवा, सकारात्मक बनें। रोज़ सुबह उठने के बाद मैं अपने आप को बताता हूँ कि आज का दिन स्वास्थ्य और ऊर्जा से भरा हुआ है और मैं उसका पूरा फ़ायदा लूँगा। मैं अठानवे साल की हूँ, लेकिन अपने आप को युवा ही समझती हूँ। मुझे अभी भी बहुत सारी चीज़ें करनी हैं। हंसिए, हंसना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। मैं जहाँ भी जाती हूँ हमेशा हंसती रहती हूँ। मैं सौ साल तक जीऊँगी, यही मेरी वृहद प्रेरणा है। अपने पोते के साथ नाचना और गाना जीवन में सबसे अच्छी बात है। मैं यहाँ जन्म लेने के लिए सौभाग्यशाली महसूस करती हूँ। मैं इसके लिए हर दिन धन्यवाद देता हूँ। ओगिमी जीवन की सबसे महत्वपूर्ण बात है सदा मुस्कुराते रहना। मुझे इस गांव से जो भी मिला है उसे वापस देना ही मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण है। इसीलिए मैं हमेशा स्वेच्छापूर्वक सामाजिक कार्यों में सम्मिलित होता हूँ। उदाहरण के लिए मैं दोस्तों के लिए हमेशा अपनी कार तैयार रखता हूँ। इसमें कोई राज नहीं है, जीते रहना ही इसके पीछे का राज है। ओगिमी जीवन शैली के मुख्य बिंदु। हमने जिन जिन लोगों से बात की उन सभी के पास खुद के सब्जियों के बगीचे थे, चाय के बगान थे, आम और शिकुवाशा के बगीचे थे। हर एक के अपने पड़ोसियों के साथ अच्छे घरेलू संबंध थे और वे एक दूसरे की काफ़ी अच्छे तरीके से देखभाल करते थे। वे हमेशा आयोजन करते थे, छोटी छोटी बातों में आनंद लेते थे। नाच गाना और संगीत उनके जीवन का महत्वपूर्ण अंग था। वे सभी जीवन का एक अहम उद्देश्य रखते थे। उन सभी को अपना Ikigai स्पष्ट था। वे उन चीज़ों का तनाव नहीं लेते थे। उनको अपनी संस्कृति और परंपराओं का अभिमान था। काम कितना भी छोटा क्यों ना हो, वे उसे उतने ही उत्साह के साथ पूरा करते थे। यहाँ के लोगों को यूई मारू मतलब एक दूसरे के साथ घुल मिलकर जीना अच्छा लगता था। वे खेती से लेकर इमारत बनाने जैसे हर काम में एक दूसरे की मदद करते थे। हमारे वहाँ से निकलने के एक दिन पहले वाली रात को खाना खाते वक्त हमारे मित्र मियागी ने बताया कि वह अपने दोस्तों के साथ मिलकर हमारे लिए एक घर बना रहे हैं और अगली बार ओगिमी आने पर आप उस घर में रह सकते हैं। वे हमेशा व्यस्त रहते हैं, लेकिन व्यस्त रहते हुए भी आराम से रहने की कला उन्हें अच्छे तरीके से आती है। किसी बगीचे में बेंच पर खाली बैठे हुए कोई बुजुर्ग हमें कहीं पर भी दिखाई नहीं दिए। वे हमेशा घूमते रहते हैं, किसी से मिलते रहते हैं, गेट बॉल खेलते रहते हैं या कराओके गाते रहते हैं।
पार्ट सात, Ikigai खाद्य संस्कृति। विश्व के सबसे लंबी आयु वाले लोगों का खान पान कैसा होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार जापान का आयुर्मान विश्व में सबसे ज़्यादा है, पुरुषों के लिए पिचासी और महिलाओं के लिए सतासी वर्ष। इसी के साथ जापान में सौ साल के ऊपर की आयु वाली सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं। देखा जाए तो ओकिनावा जापान का एक ऐसा प्रदेश है जिसका दूसरे महायुद्ध में बड़ा नुकसान हुआ था। सिर्फ युद्ध के वक्त ही नहीं बल्कि उसके बाद भी यहाँ के लोगों को भूख और साधनों के अभाव का सामना करना पड़ा था। 1940 से 1950 के दशक में यह आयुर्मान ज़्यादा नहीं था, लेकिन जैसे ही वे लोग उस झटके से उभरे, इस जगह की सबसे ज़्यादा आयुर्मान वाले इलाके के तौर पर गिनती होने लगी। जापान में ऐसा क्या राज छुपा हुआ है जिसकी वजह से यहाँ के लोग इतनी लंबी आयु तक जीते हैं? उसमें भी ओकिनावा में ऐसा क्या छुपा हुआ है कि लंबी आयु के बारे में यहाँ के लोग सबसे आगे होते हैं? ओकिनावा एकमात्र ऐसा इलाका है जहाँ पर ट्रेन नहीं जाती। यहाँ पर कार से यात्रा करना भी संभव नहीं है। यहाँ के लोग यात्रा करने के लिए साइकिल या पैदल जाने का विकल्प चुनते हैं। साथ ही दिन में 10 ग्राम से कम नमक खाने के सरकार के नियमों का यहाँ पर काफ़ी गंभीरता से पालन होता है। ओकिनावा का चमत्कारी आहार। हार्ट अटैक से मौत होने की संभावना ओकिनावा में सबसे कम है। इसकी मुख्य वजह है उनकी खाद्य संस्कृति। इसकी वजह से सभी आहार विशेषज्ञों की ओकिनावा की खाद्य संस्कृति की ओर नज़र होती है। यूर्कुस यूनिवर्सिटी के प्राचार्य माकोटो सुजुकी द्वारा लिखी गई शोधपरक पुस्तकों में ओकिनावा खाद्य संस्कृति के बारे में काफ़ी जानकारी मिलती है। सन 1970 में उन्होंने ओकिनावा खाद्य संस्कृति और लंबी आयु पर 700 से ज़्यादा लेख प्रकाशित किए थे। द ओकिनावा प्रोग्राम नामक पुस्तक काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती है। इसे ब्रॉडली जे विलकॉक्स और डी क्रैग विलकॉक्स ने डॉक्टर माकोटो सुजुकी के साथ मिलकर लिखा था। इसमें कुछ महत्वपूर्ण बातें लिखी गई हैं, जैसे कि यहाँ के लोग काफ़ी विविधतापूर्ण खाना खाते हैं, जिसमें सब्जियों की मात्रा ज़्यादा होती है। भोजन में यह विविधता उनकी लंबी आयु का राज हो सकता है। ओकिनावा में लंबी आयु के लोगों का सर्वेक्षण किया गया तो पता चला कि वे 206 प्रकार के पदार्थ खाते हैं, जिसमें कई मसाले भी शामिल हैं। वे दिन में कम से कम 18 विभिन्न प्रकार के पदार्थ खाते हैं। हमारे खाना खाने की संस्कृति से यह बिल्कुल विपरीत है। वे दिन में कम से कम पाँच बार फल और सब्जियां खाते हैं। वे दिन में सात अलग अलग प्रकार के फल खाते हैं। हम जो खाना खा रहे हैं वह सही है या नहीं, यह देखने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि अपने खाने की ओर देखकर यह पक्का करें कि हम इंद्रधनुषी खाना खा रहे हैं या नहीं। मतलब हमारे खाने में लाल शिमला मिर्च, गाजर, पालक, गोभी और बैगन है या नहीं। इसमें काफ़ी रंग समाये हुए हैं। साथ ही सब्जियां, आलू, अंकुरित अनाज और तोफू जैसे पदार्थ खाने में होना ज़रूरी है।
ओकिनावा निवासियों को 30 प्रतिशत से ज़्यादा कैलोरीज सब्जियों से मिलती है। अनाज उनकी खाद्य संस्कृति की नींव है। वे रोज़ चावल खाते हैं और चावल के साथ नूडल्स भी खाते हैं। चावल ओकिनावा का महत्वपूर्ण खाद्य है। वे लोग शक्कर बहुत ही कम खाते हैं और सिर्फ़ गन्ने से बनी हुई शक्कर खाते हैं। हम ओगिमी जाते समय हर रोज़ गन्ने के खेतों से गुजरे और नाकीजिन कैसल में हमने गन्ने का रस भी पिया। वहाँ की कई दुकानों में गन्ने का रस निकालकर पीने के लिए दिया जाता है, जिसके कई सारे फ़ायदे हैं। इन मूल खाद्य सिद्धांतों के अतिरिक्त ओकिनावा के लोग हफ़्ते में तीन बार मछली खाते हैं। जापान की बाकी जगहों पर कम मिलने वाला सुअर का मांस यहाँ पर ज़्यादा पैमाने पर, यानी हफ़्ते में एक या दो बार खाया जाता है। इसके अलावा माकोटो सुजुकी के परीक्षण में ऐसी कई बातें सामने आई। ओकिनावा के लोग जापान के बाकी लोगों की तुलना में तिहाई शक्कर खाते हैं। इसका अर्थ है कि उनके खाने में मीठे पकवान और चॉकलेट बहुत कम होते हैं। वे बाकी जापानी लोगों की तुलना में आधा ही नमक खाते हैं। जापान में प्रतिदिन औसतन 12 ग्राम नमक खाया जाता है, जबकि ओकिनावा में यह औसत केवल 7 ग्राम है। जापान के बाकी हिस्से में लोग रोज़ अंदाजन 2000 कैलोरीज लेते हैं, जबकि ओकिनावा में यह मात्रा केवल 1700 ही है। देखा जाए तो दुनिया की पाँच ब्लू जोन्स में जहाँ ज़्यादा आयु के लोग रहते हैं, कैलोरीज लेने की मात्रा कम ही होती है। हारा हाचीबू। कैलोरीज की इस मात्रा का ज़िक्र आया है तो हम पहले प्रकरण में बताए गए हारा हाचीबू यानी 80 प्रतिशत खाने की सलाह पर थोड़ी और बात कर लेते हैं। यह करने में आसान है। जब आपको लगे कि पेट भरने को आया है, लेकिन आप थोड़ा और खा सकते हैं, उसी वक्त खाना बंद कर दें। हारा हाचीबू को अमल में लाने का सबसे आसान तरीका है कि खाना खाने के बाद अगर आप कुछ मीठा खाते हो तो उसे खाना बंद कर दें। डिश का आकार छोटा कर दें। मुख्य बात यह है कि खाना खाने के बाद भी थोड़ी भूख रहनी चाहिए। इसी वजह से जापान में बर्तनों का आकार बाकी देशों के मुकाबले थोड़ा छोटा होता है। वहाँ पर खाना एपिटाइज़र यानी भूख बढ़ाने वाले पदार्थ, मुख्य खाना और अंत में मीठा इस प्रकार से तीन हिस्सों में नहीं परोसा जाता। इसके बजाय सभी पदार्थ छोटी छोटी थालियों में एक साथ परोसे जाते हैं। एक थाली में भात, दूसरी में सब्ज़ियाँ, एक कटोरे में मीसो सूप और उसके साथ कुछ नमकीन दिया जाता है। छोटे छोटे बर्तनों में परोसने की वजह से ज़्यादा खाने की संभावना ही खत्म हो जाती है। साथ ही एक से ज़्यादा पदार्थ खाना भी संभव हो जाता है। हारा आचीबू एक प्राचीन पद्धति है। बारहवीं सदी में जैन बौद्ध जजेन योजिंकी ने अपनी क्षमता के दो तिहाई खाना खाने की सलाह दी थी। ज़रूरत से कम खाना खाना लगभग सभी बौद्ध मंदिरों की प्रथा है। कम कैलोरीज लेने के फ़ायदे 900 साल पहले बौद्ध धर्म जानने वाले लोगों को पता थे। कम खाएँ, भरपूर जिएँ। कुछ लोग शायद इस विचार से सहमत नहीं हों। कुपोषण के चरम पर ले जाए बगैर निसंदेह लंबे जीवन के लिए शरीर की ज़रूरत से कुछ कम कैलोरीज लेना चाहिए। कम कैलोरीज लेते हुए भी स्वस्थ रहने की कुंजी यह है कि जो भी खाएँ वह उच्च पौष्टिकता वाला, विशेषतः सुपर फ़ूड होना चाहिए।
हमें वैसे खाने से बचना चाहिए जिससे हमारे द्वारा ली जाने वाली कैलोरीज की मात्रा बढ़ जाए, लेकिन उसमें पौष्टिकता का अभाव हो। हम जिस कैलोरीज पाबंदी की बात कर रहे हैं, वह आपकी उम्र बढ़ाने के लिहाज से महत्वपूर्ण है। अगर हम नियमित रूप से ज़्यादा मात्रा में कैलोरीज लेते हैं या बहुत खाना खाते हैं तो आलस आने की संभावना होती है। शरीर की अधिकतर ऊर्जा खाना पचाने में लग जाती है। कम कैलोरीज का और एक फ़ायदा होता है। शरीर में आई जी एफ एक की मात्रा कम होती है। आई जी एफ एक एक ऐसा प्रोटीन है जो कि इंसानों व जानवरों में उम्र बढ़ाने की प्रक्रिया में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। मनुष्यों और जानवरों के खून में इसकी अधिकता बुढ़ापा लाने के कारणों में से एक होती है। क्या कैलोरीज लेने पर पाबंदी से मनुष्यों की उम्र बढ़ेगी, अभी तक स्पष्ट नहीं है, लेकिन बढ़ते हुए आंकड़ों से संकेत मिलता है कि पर्याप्त पोषण के साथ उदारतापूर्ण कैलोरी पाबंदी से मोटापा, टाइप टू मधुमेह, जलन, उच्च रक्तचाप और हृदय रोग के खिलाफ एक शक्तिशाली सुरक्षात्मक प्रभाव बढ़ता है और कैंसर से जुड़े चयापचयी जोखिम कारक खत्म होते हैं। अस्सी प्रतिशत का नियम हफ्ते में एक या दो दिन का उपवास रखने से भी प्राप्त किया जा सकता है। पाँच रेशियो दो सूत्र के अनुसार हफ्ते में दो दिन उपवास रखने का सुझाव दिया जाता है। इन दो दिनों में हर दिन पाँच सौ कैलोरीज खाने की सलाह दी जाती है। बाकी पाँच दिनों में नियमित कैलोरीज ले सकते हैं। उपवास के कई सारे फायदों में हजम करने की प्रक्रिया अच्छी होना और आराम मिलना भी शामिल है। ओकिनावा के भोजन में पंद्रह कुदरती एंटीऑक्सीडेंट। एंटीऑक्सीडेंट ऐसे अणु होते हैं जो कोशिकाओं में आने वाली ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया धीमी करते हैं, उम्र बढ़ने की प्रक्रिया धीमी करते हैं। उदाहरण के लिए ग्रीन टी ऐसा ही एक जाना माना कुदरती एंटीऑक्सीडेंट है। ओकिनावा में यह कुदरती एंटीऑक्सीडेंट लगभग रोज़ लिया जाता है। आगे दिए गए पंद्रह पदार्थ भी उनकी जीवन शैली का अंग हैं। तोफू, मीसो, टूना, गाजर, गोया, कोम्बू, गोभी, नोरी, प्याज, अंकुरित सोया, हेचिमा, सोयाबीन, शकरकंद, काली मिर्च और सेनपिन चा। सेनपिन चा मन जीतने की प्रभावी वस्तु। ओकिनावा में किसी भी और चाय की तुलना में सेनपिन चा बहुत ज़्यादा मात्रा में पी जाती है। यह ग्रीन टी और जैस्मीन की चाय का मिश्रण होती है। सन उन्नीस सौ अट्ठासी में Okinawa Institute of Science and Technology में हिरोको शो द्वारा किए गए अध्ययन में यह पता चला कि जैस्मीन की चाय की वजह से खून के अंदर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा कम होती है। ओकिनावा में विभिन्न प्रकार की सेनपिन चा मिलती हैं। यह मशीन के द्वारा भी बनाई जाती हैं। एंटीऑक्सीडेंट ग्रीन टी के साथ वह जैस्मिन के फायदे भी हासिल करवा देती है। इससे दिल का दौरा पड़ने की संभावना कम होती है, रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ती है, तनाव कम होता है, कोलेस्ट्रॉल की मात्रा घटती है। ओकिनावा में लोग हर दिन तीन कप सेनपिन चा पीते हैं। पश्चिमी दुनिया में इतनी अच्छी गुणवत्ता की चाय नहीं मिलती है, लेकिन जैस्मिन टी और अच्छी गुणवत्ता की ग्रीन टी से हम इसके जैसा फ़ायदा ले सकते हैं।
ग्रीन टी का राज। ग्रीन टी सदियों से वैद्यकीय फायदों के लिए जानी जाती है। आधुनिक युग में इस पर अध्ययन करने के बाद लोगों ने माना है कि इसका लंबी आयु के लिए फ़ायदा होता है। इस चाय की शुरुआत चीन में हुई, लेकिन इसे पूरे विश्व में पहुँचने के लिए काफ़ी समय लगा। पिछले कुछ दशकों से लोगों में इसके प्रति सजगता बढ़ गई है। शुद्ध कुदरती रूप में मिलने वाली इस चाय के कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित होता है, ब्लड शुगर की मात्रा कम होती है, रक्त संचार तेज होता है, फ्लू से संरक्षण मिलता है, हड्डियाँ मजबूत होती हैं, कुछ जीवाणुओं के संक्रमण से बचाव होता है, यूवी किरणों की वजह से होने वाले नुकसान से बच सकते हैं, शरीर की शुद्धता होती है और मूत्रवर्धक प्रभाव होता है। वाइट टी में मौजूद पॉलीफेनोल्स की मात्रा उम्र बढ़ाने वाली प्रक्रिया धीमी करने के काम आती है। इसे विश्व का सबसे अच्छा एंटीऑक्सीडेंट माना जाता है। वाइट चाय का एक कप संतरे के रस के 12 कप इतनी ऊर्जा देता है। सारांश, ग्रीन टी और वाइट टी पीने की वजह से उम्र बढ़ने की प्रक्रिया धीमी हो जाती है और इंसान ज़्यादा जवान दिखने लगता है। शक्तिशाली शिकुवासा। शक्तिशाली शिकुवासा। शिकुवासा एक खट्टा फल है। इसका सबसे ज़्यादा उत्पादन ओकिनावा में होता है। यह फल बेहद एसिडिक होता है। पानी में मिलाए बिना हम उसका रस भी नहीं पी सकते। उसका स्वाद नींबू और मैंडोरिन संतरे के जैसा होता है। सिकुआसा में उच्च स्तर का नेबोलेटिन होता है, जो एंटीऑक्सीडेंट का बड़ा स्रोत होता है। अंगूर, नींबू और संतरे में भी नेबोलेटिन की मात्रा होती है, लेकिन सिकुआसा में इसकी मात्रा संतरे से 40 गुना ज़्यादा होती है। नेबोलेटिन की वजह से कैंसर, टाइप टू डायबिटीज़ और मोटापा कम करने में फ़ायदा होता है। सिकुआसा में बी और सी विटामिन होते हैं, बीटा कैरोटीन और मिनरल्स भी होते हैं। इसका इस्तेमाल कई सारे परंपरागत खाद्य पदार्थों में और स्वाद को बढ़ाने के लिए किया जाता है। इसका रस भी निकालते हैं। जब हम एक बुजुर्ग के जन्मदिन की पार्टी में गए थे तो हमें इसी शिकुआसा का केक दिया गया था। पार्ट आठ, दीर्घायु के लिए स्वस्थ और शतायु जीवन के लिए व्यायाम। ब्लू जोन में जो लोग रहते हैं उनका अध्ययन करने के बाद यही निष्कर्ष निकलता है कि वे लोग भरपूर व्यायाम भले ही नहीं करते हों, लेकिन भरपूर गतिविधियां ज़रूर करते हैं। हम जब दीर्घायु वाले लोगों के गांव ओगिमी गए तो हमें एक बात पक्की पता चल गई कि वहाँ के 80 और 90 साल के लोग भी काफ़ी कार्यक्षम हैं। वे घर में बैठकर खिड़की से झांकते रहने और अखबार पढ़ने जैसे कामों में अपना समय नहीं बिताते। ओगिमी में रहने वाले लोग सुबह जल्दी उठते हैं, भरपूर चलते हैं, दोस्तों के साथ बातचीत करते हैं और गाना गाते रहते हैं। सुबह के नाश्ते के बाद या कई बार नाश्ता करने से पहले भी वे लोग बगीचे में काम करने जाते हैं। वे लोग कभी भी जिम जाकर व्यायाम नहीं करते हैं, लेकिन सदा कुछ ना कुछ गतिविधियां करते रहना मानो उनकी दिनचर्या का अंग सा होता है।
कुर्सी से उठने जितना आसान। 30 मिनट एक ही जगह पर बैठे रहने के बाद मेटाबॉलिज्म की प्रक्रिया 90 प्रतिशत धीमी होती है। जो एंजाइम्स आपकी धमनियों से मांसपेशियों में जलाने के लिए खराब चर्बी पहुंचाते हैं, वह प्रक्रिया धीमी होने लगती है। करीब दो घंटे बाद अच्छे कोलेस्ट्रॉल की मात्रा 20 प्रतिशत कम हो जाती है। सिर्फ़ पाँच मिनट अपनी जगह से उठने की वजह से भी यह प्रक्रिया फिर से शुरू होती है। ये बातें इतनी साधारण हैं कि बचकानी लगती हैं। गोविंद ब्रॉडली ने ब्रिगिट शोएटो को सन 2015 में वॉशिंगटन पोस्ट को दिए गए साक्षात्कार में यह जानकारी दी थी। ब्रॉडली उस संस्था के अध्यक्ष हैं जो इस विषय पर काम करती हैं कि एक ही जगह पर बैठे रहना हमारे स्वास्थ्य के लिए कितना हानिकारक है। अगर हम शहर में रहते हैं तो कुदरती और शांत जगह पर टहलने जाना शायद हमारे लिए कठिन होगा, लेकिन अपने शारीरिक स्वास्थ्य के लिए हम हल्के फुल्के व्यायाम तो कर ही सकते हैं। आज पश्चिमी जगत में मन, शरीर और बुद्धि को स्वस्थ रखने के लिए पूरब में सदियों से आजमाई जा रही व्यायाम पद्धतियाँ प्रचलित हो रही हैं। पूरब के देशों में इन व्यायाम पद्धतियों को दिनचर्या का और संस्कृति का अंग माना जाता है। योग का उद्यम भारत में हुआ और आज जापान और चीन के क्विगांग और ताइची में इसका बहुत सारा प्रचार हो गया है। इसकी मदद से मनुष्य को शरीर और मन स्वस्थ रखने में मदद मिलती है। ज़ाहिर सी बात है कि इसकी मदद से हम जीवन की घटनाओं का ज़्यादा आनंद, ताकत और जोश के साथ सामना कर सकते हैं। सदा जवान रहने के लिए योग को सटीक तरीका माना गया है और विज्ञान ने भी इसे मान्य किया है। इसकी वजह से शरीर को कई सारे असाधारण फायदे होते हैं। विशेषकर बुज़ुर्ग लोगों के लिए योग सबसे अच्छा व्यायाम है। ताई ची का अभ्यास करने वाले लोगों में ऑस्टियोपोरोसिस और पार्किंसन जैसी बीमारियाँ काफ़ी कम पाई जाती हैं। उनका शरीर ज़्यादा तंदुरुस्त होता है और खून का बहाव भी सही मात्रा में होता रहता है। उनका मानसिक विकास भी अच्छा हुआ होता है और वे उसका इस्तेमाल तनाव और निराशा के खिलाफ ढाल की तरह करते हैं। यह ज़रूरी नहीं है कि आप रोज़ जिम जाकर पसीना बहाएँ या मैराथन की रेस लगाएँ। जापान में शतायु वाले लोगों ने यह साबित किया है कि आप हमेशा हलचल करके भी लंबी आयु हासिल कर सकते हैं। जापान और चीन की संस्कृति में बताए गए किसी भी व्यायाम प्रकार को हम प्रयोग में लाएँगे तो हमें भी बड़ा फ़ायदा होगा। इन व्यायामों का सबसे बड़ा फ़ायदा यही है कि इनकी जानकारी बड़ी ही आसान भाषा में और विस्तार से दी गई है। इस प्रकार का अनुशासित और निरंतरता से व्यायाम प्रवाह के लिए भी अच्छा होता है। अगर आपको इनमें से कोई व्यायाम पसंद नहीं आए तो आप अपनी पसंद का व्यायाम प्रकार चुन सकते हैं और उस पर काम कर सकते हैं। अगले कुछ पन्नों में हम स्वस्थ और लंबी आयु के लिए पोषक पद्धति देखने वाले हैं, लेकिन शुरुआत हम एक छोटे से जापानी व्यायाम प्रकार से करते हैं। रेडियो ताइसो। सुबह किया जाने वाला यह व्यायाम प्रकार जापान में दूसरे महायुद्ध के बाद किया जाने लगा। उसके नाम में जो रेडियो शब्द है, वह इस बात का प्रतीक है कि उस वक्त इस व्यायाम की सूचनाएँ रेडियो से दी जाती थी। आज लोग टीवी की मदद से और इंटरनेट के द्वारा इस व्यायाम को करते हैं। रेडियो ताइसो का मुख्य उद्देश्य होता है कि उपस्थित लोगों के अंदर जोश और एकता की भावना का निर्माण करना।
ये व्यायाम पाठशालाओं में पढ़ाई शुरू होने से पहले और कंपनियों में काम शुरू होने से पहले करवाए जाते हैं। उपलब्ध जानकारी के आधार पर जापान में 30 प्रतिशत लोग अपने दिन की शुरुआत रेडियो ताइसो व्यायाम से करते हैं। ओगिमी में हमें पता चला कि जिन लोगों से हमने बात की, उनमें से 100 प्रतिशत लोग इससे दिन की शुरुआत करते हैं। इतना ही नहीं, हमने जिन अस्पतालों को भेंट दी, वहाँ पर भी लोग सुबह पाँच मिनट यही व्यायाम करते हैं। कुछ लोग तो कुर्सी से हिल भी नहीं पाते थे, लेकिन वहाँ पर बैठे बैठे ही वे व्यायाम में सम्मिलित होते थे। हम भी उनमें शामिल हो गए और हमें महसूस हुआ कि हमारा बाकी दिन काफ़ी जोश के साथ गुजरा। इस व्यायाम को सभी लोग मिलकर करते हैं, जिसकी वजह से इसे बड़े से मैदान में या हॉल में कराया जाता है। इसमें सूचनाएँ देने के लिए माइक और लाउड स्पीकर का भी इस्तेमाल करते हैं। आप कौन से व्यायाम करते हैं, उससे यह तय होता है कि व्यायाम में पाँच मिनट लगेंगे या दस मिनट। शरीर का तनाव हटा देना और फिर जोड़ों को लचीलापन देना इस व्यायाम का मुख्य उद्देश्य होता है। सबसे आसान रेडियो ताइसो व्यायाम प्रकार होता है। अपनी उंगलियों को ऊपर खींचना और गोलाकार पद्धति से उन्हें नीचे लाना। यह एक हल्का फुल्का व्यायाम प्रकार होता है। यह शरीर को सतर्क करने का साधन है। इसमें गतिविधियों की तीव्रता कम होती है और जितने भी संभव हो सके उतने जोड़ों का व्यायाम किया जाता है। हो सकता है यह काफ़ी आसान लगे, लेकिन आज के इस आधुनिक जगत में हम बिना ज़रूरत के तो अपना हाथ कान के ऊपर भी नहीं लेकर जाते हैं। जब हम कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं, फ़ोन का इस्तेमाल करते हैं, किताब पढ़ते हैं या खाना बनाते हैं तो हमारा हाथ नीचे ही रहता है। जब हम अलमारी से या ऊपर रखी हुई किसी चीज़ को निकालने जाते हैं, तभी हमारा हाथ ऊपर जाता है। जापान के साथ साथ पश्चिम में करीब हर जगह पर योग काफ़ी मशहूर है। इसे हर कोई कर सकता है। इसमें आने वाले कुछ प्रकार तो गर्भवती महिलाएँ और विकलांग भी कर सकते हैं। योग की शुरुआत भारत में हज़ारों साल पहले हुई थी। इसका इस्तेमाल शरीर और मन को एक करने के लिए किया जाता है। संस्कृत के योग शब्द का मतलब होता है दो चीज़ों का एकीकरण करना, दो चीज़ों को जोड़ना। योग हमारे मन को और शरीर को जोड़ता है, विश्व के साथ जोड़ने वाली जीवन शैली जीने में मदद करता है। योग के मुख्य उद्देश्य हैं हमारे मूल धर्म की यानी स्वभाव की पहचान होना, शारीरिक और मानसिक शुद्धि, हमें देवत्व के नज़दीक लेकर जाना। योग के प्रकार। हालाँकि सभी प्रकारों का मकसद एक ही होता है, फिर भी विभिन्न संस्कृतियों और रीतियों की वजह से उसके भिन्न भिन्न प्रकार होते हैं। जिन लोगों ने योग का प्रचार किया, उन्होंने उस वक्त के हिसाब से उसमें बदलाव किए। ज्ञान योग, अनुशासन और मानसिक विकास के लिए किया जाने वाला योग, इसमें ज्ञान मार्ग की खोज की जाती है। कर्म योग, हमारे और समाज के लिए उपयुक्त कृतियों पर ज़ोर देना। भक्ति योग, देवत्व को समर्पित और भक्ति भाव के साथ किया जाने वाला योग। मंत्र योग, मंत्रोच्चारों के मार्ग से शांति और संतुष्टि पाने का मार्ग।
मंत्रोच्चारों के मार्ग से शांति और संतुष्टि पाने का प्रकार, कुंडलिनी योग। शरीर में जो विभिन्न चीज़ें होती हैं, उन्हें इकट्ठा करके मानसिक विकास हासिल करना। राजयोग, इसे राजमार्ग भी कहते हैं। सभी मिलकर इकट्ठा फ़ायदे की दिशा में यात्रा करते हैं। हठ योग, जापान में और पश्चिमी जगत में यह प्रकार काफ़ी मशहूर है। विभिन्न आसनों की मदद से अपेक्षित स्थिरता तक पहुँचा जाता है। सूर्य नमस्कार करने का तरीका। सूर्य नमस्कार हठ योग की सबसे विशिष्ट क्रिया है। इसमें आपको 12 कदम पूरे करने होते हैं। पहले पैरों को एक दूसरे से जोड़ते हुए सीधे खड़े हो जाएँ, लेकिन मांसपेशियों को शिथिल रखें, सांस छोड़ें। अपने हाथों की हथेलियों को अपने सीने के सामने रखें। इस स्थिति में भुजाओं को अपने सिर के ऊपर ले जाते हुए थोड़ा पीछे झुकें। इस स्थिति में आगे की ओर तब तक झुकें जब तक आपके हाथों की हथेलियाँ ज़मीन नहीं छूने लगें और श्वास धीरे धीरे बाहर छोड़ें। अपने एक पैर को पीछे की ओर फैलाते हुए अंगूठे के सिरे से फर्श को छुएँ, सांस लें। अब अपने पैरों और भुजाओं को सीधा रखते हुए दूसरे पैर को पीछे की ओर ले जाएँ, अपनी सांस रोकें, श्वास छोड़ें। अपनी भुजाओं को मोड़ें तथा अपने सीने को ज़मीन तक लाएँ। फिर आगे होकर ज़मीन पर अपने घुटने टिकाते हुए विश्राम करें। अपनी भुजाओं को सीधा करें और रीढ़ को पीछे की ओर झुकाएँ। अपने शरीर का आधा हिस्सा ज़मीन पर टिकाएँ, सांस लें। अपने हाथों और पैरों को ज़मीन पर टिकाते हुए अपने नितंबों को जब तक उठाएँ, तब तक अपनी भुजाएँ और पैर सीधे बने तथा आपका शरीर उल्टा भी नहीं बना ले। ऐसा करते समय सांस छोड़ते रहें। उस पैर को आगे लाएँ जिसे आपने पहले पीछे किया था। अब इसे इतना झुकाएँ कि आपका घुटना तथा पैर आपके सिर की सीध तथा हाथों के बीच में आ जाए। अपने पीछे किए गए पैर को आगे लाते समय सांस छोड़ें तथा पैरों को सीधा करें। अपने हाथों को तीसरी मुद्रा की तरह ज़मीन पर टिकाएँ। अपनी भुजाओं को अपने सिर के ऊपर लाते हुए हथेलियों को जोड़ें और सांस लेते हुए पीछे की ओर धीरे से झुकें, जैसा कि आपने दूसरी मुद्रा में किया था। अपनी भुजाओं को उनकी प्रारंभिक स्थिति में ले जाएँ और सांस छोड़ें। आपने अभी सूर्य नमस्कार किया है और अब आप एक शानदार दिन के लिए तैयार हैं। ताई ची। ताई इची युआन या ताई जिक्वान नाम से जाने जाने वाला ताइची व्यायाम जापान में सैकड़ों सालों से प्रचलित है। बौद्ध धर्म और कन्फ्यूशियसवाद में इसका ज़िक्र है और यह चीनी मार्शल आर्ट का एक प्रकार है। यह जापान में भी बेहद मशहूर है। चीन की परंपरा के अनुसार इसकी खोज ताओवादी गुरु और मार्शल आर्ट के प्रैक्टिशनर झांग सनफेंग ने की थी। 19वीं सदी में योंग लुचोन ने इसका बाकी दुनिया में प्रसार किया। ताइची मूलतः नेइजिया या आंतरिक मार्शल आर्ट है। इसका इस्तेमाल व्यक्तिगत विकास के लिए किया जाता है। चपलता का इस्तेमाल करके कम ऊर्जा में अपने प्रतियोगी को कैसे हरा सकते हैं, यह बात इसमें सिखाई जाती है। इसमें खुद हमला करने के बजाय खुद को बचाने पर ज़्यादा ज़ोर दिया जाता है। ताइची माने शरीर और मन का उपचार। इसका भरपूर उपयोग आंतरिक शांति और संतुष्टि के लिए किया जाता है।
देश के लोगों को स्वस्थ और सशक्त रखने के लिए चीन के सरकार ने खुद इस व्यायाम को लोगों तक पहुंचाया। ताइची के प्रकार। ताइची सिखाने वाली कई पद्धतियां और शैलियां हैं। उनके कई अलग अलग प्रकार भी हैं, जिनमें से कुछ प्रमुख यहाँ दिए हुए हैं। पहला, चेन स्टाइल, धीमी गतिविधियों और एकदम विस्फोटक हलचल का संगम। दूसरा, योंग स्टाइल, सबसे ज़्यादा मशहूर, इस प्रकार में धीमी और द्रव पदार्थ जैसी हलचल की जाती है। तीसरा, वू स्टाइल, छोटी छोटी और सजगता से की गई हलचल। चौथा, हाउ स्टाइल, अपने अंतरंग में झांक कर सूक्ष्म हलचल करना। यह प्रकार विश्व में ही नहीं बल्कि चीन में भी काफ़ी कम इस्तेमाल होता है। हालांकि ये सभी शैलियाँ एक दूसरे से अलग हैं, फिर भी इनके पीछे का उद्देश्य समान है, जैसे कि स्थिरता की मदद से अपनी हलचल को नियंत्रित करना, शक्ति बल कुशलता की मदद से जीत हासिल करना, दूसरे क्रमांक की हलचल करके पहले स्थान पर पहुंचना, खुद को और प्रतियोगी को जानना। ताइची के दस मुख्य सिद्धांत। मास्टर योंग चेंग फू ने ताइची के निम्नलिखित दस मूलभूत सिद्धांत बताए हैं। पहला, सीधे खड़े रहकर अपनी पूरी ऊर्जा अपने माथे पर केंद्रित करना। दूसरा, अपने सीने को दृढ़ करें और अपनी पीठ को विस्तारित करते हुए अपने निचले शरीर को हल्का करें। कमर को ढीला करके उसके माध्यम से शरीर को नियंत्रित करना। हमारे शरीर का वजन कैसे विभाजित हुआ है यह जानकर भारीपन और हल्केपन के बीच के अंतर को पहचानना। कंधे ढीले छोड़कर हाथों को मुक्त रूप से गतिविधि करने दें ताकि ऊर्जा का प्रवाह अच्छा हो सके। शरीर की शक्ति से ज़्यादा महत्व मन की चुस्ती फुर्ती को देना। शरीर के ऊपरी और निचले अंग में लयबद्धता लाना। मन, शरीर और सांस में एकरूपता रखना। हलचल नियंत्रित करने के बजाय लचीलापन और लयबद्धता को महत्व देना। हर पल में जो शांति है, स्थिरता है, उसको खोजना। शरीर का शरीर कार्यरत होता है तो मन अपने आप शांत हो जाता है। बादलों का अनुकरण। ताइची की सबसे प्रसिद्ध हलचल है बादलों की तरह हाथों को हिलाना। उसे नीचे दी हुई पद्धति से किया जाता है। दोनों हाथ आगे ले जाएं और हथेलियों को नीचे करें। अपनी हथेलियों से ऐसी आकृति बनाएं जैसे किसी पेड़ के तने का आलिंगन कर रहे हों। अपनी भुजाओं को बगल की ओर खोलें। बायां हाथ ऊपर से मध्य की तरफ और दायां हाथ नीचे से मध्य की ओर हिलाएं। अपने शरीर के सामने बॉल की आकृति महसूस करें। बाईं हथेली चेहरे की ओर ले जाएं। अपने शरीर का वजन बाएं पैर पर देते हुए अपने नितंब की ओर से शरीर को उस तरफ घुमाएं। इस दौरान आपकी आंखें आपके हाथों की ओर देखती रहें। अपने बाएं हाथ को कमर पर और दाहिने हाथ को चेहरे के सामने लाएं। अपना वजन दाहिने पैर पर रखें। दाहिनी ओर मुड़ें और पूरे समय अपने ऊपर उठाए गए दाहिने हाथ को देखते रहें। यह गतिविधि बार बार करें। जब भी अपने हाथों की स्थिति बदलें, अपना वजन एक पैर से दूसरे की ओर स्थानांतरित करें। अपनी बाजुओं को अपने सामने फिर फैलाएं। उन्हें धीरे धीरे नीचे लाते हुए अपनी प्रारंभिक मुद्रा में वापस आ जाएं।
क्वीगोंग। चीगुंग इस नाम से जाने जाने वाला यह व्यायाम प्रकार दो शब्दों से बना है, क्वी यानी जीवन की चेतना या ऊर्जा और गांग यानी काम। इसका अर्थ है ऐसा काम करना जिससे आप चैतन्य के साथ जुड़ जाएँ। काफ़ी हद तक आधुनिक यह व्यायाम ताओ यिन पर आधारित है, जो कि मानसिक और शारीरिक पोषण देती है। ऐसा कहते हैं कि 20वीं सदी की शुरुआत में यह प्रकार मार्शल आर्ट में इस्तेमाल होने लगा और 1930 के दशक से इसका इस्तेमाल अस्पतालों में भी होने लगा। उसके बाद चीनी सरकार ने ताई ची की तरह इस व्यायाम प्रकार को भी लोगों तक पहुँचाने के लिए खास प्रयास किए। क्वीगोंग में मुख्यतः सांस लेने की प्रक्रिया पर जोर दिया जाता है। जब हम बैठे हुए हों या खड़े हों अथवा शरीर की हर अवस्था में अपनी सांस पर काम करके उसे स्थिरता में रखा जाता है। क्वीगांग में जो भी प्रकार है, उन सभी का उद्देश्य ऊर्जा को बढ़ाना है। हालाँकि इसके अंदर जो हलचल है, वह काफ़ी धीमी होती है, लेकिन उसमें बहुत संयमित हलचल होती है। क्वीगोंग के फायदे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर से कई सारे वैज्ञानिक अध्ययनों से यह पता चला है कि ताई ची और योग की तरह क्वीगोंग के भी कई सारे फायदे होते हैं। सैन फ्रांसिस्को में स्थित क्वीगोंग इंस्टीट्यूट के शास्त्रज्ञ डॉक्टर केनेथ एम सेंसनियर ने अपने लेख क्वीगोंग में चिकित्सीय उपयोग में इसके कई फायदे लिखे हैं, जैसे कि जैसे कि मस्तिष्क की तरंगों का विकास होता है, सेक्स हार्मोन्स का संतुलन सुधरता है, हार्ट अटैक से आने वाली मौत की संभावना कम होती है, हाइपरटेंशन से ग्रस्त मरीजों का रक्तचाप घटता है, हड्डियों में तंदुरुस्ती आती है, खून का बहाव अच्छे तरीके से होता है, बुढ़ापे की वजह से होने वाली बीमारियों की संख्या कम होती है, शारीरिक कार्यों में व्यापक संतुलन आता है और कार्य क्षमता बढ़ती है, मस्तिष्क को अच्छे तरीके से खून की मात्रा मिलती है, मन और मस्तिष्क का तालमेल अच्छा होता है, हृदय का कार्य सही तरीके से चलता है, कैंसर का उपचार लेने वाले लोगों में जो दुष्परिणाम होते हैं उनकी मात्रा कम होती है। इस व्यायाम की वजह से हमारा शरीर सुडौल तो होता ही है, साथ ही साथ लंबी आयु भी मिलती है। क्वीगोंग करने की पद्धति। क्वीगोंग का व्यायाम करने से पहले हमें यह जानना होगा कि हमारे पूरे शरीर में ऊर्जा भरी हुई है। शरीर में स्थित इस ऊर्जा का सही तरीके से नियोजन कैसे करना है, यह हमें पता होना चाहिए। पहला, त्याउशेन, शरीर का नियोजन। सही आसन में बैठना, जमीन से जुड़े हुए होना अति आवश्यक है। दूसरा, त्याउशीय, सांस का नियोजन। सांस धीमी गति से लेते हुए संयमित और शांत करना। तीसरा, त्याउ हिसीन, मन का नियोजन। यह स्टेप बहुत ही कठिन है क्योंकि इसमें मन को विचार रहित रखना पड़ता है। चौथा, त्याउची, ऊर्जा का नियोजन। पहले तीन घटकों का उचित समन्वय करके ऊर्जा को सही मात्रा में नियंत्रित करना। पांचवा, त्याउशेन, चेतना का विनियमन। The essence of taiji qigong में योंगजिंग मिंग कहते हैं कि चेतना शक्ति भी है और नींव भी। इस प्रकार से पूरा शरीर इकट्ठा होकर एक ही दिशा में कार्यरत होता है और एक ही लक्ष्य के लिए काम करता है।
क्वीगोंग के पाँच सिद्धांत। क्वीगोंग में पाँच सिद्धांतों पर काम किया जाता है: पृथ्वी, जल, लकड़ी, धातु और अग्नि। इस व्यायाम के माध्यम से पाँच प्रकार की ऊर्जा संतुलित होती है, जिससे शरीर के अंग और मस्तिष्क के कार्य विकसित होते हैं। यह व्यायाम कई तरीकों से किया जाता है। हम बार्सिलोना स्थित क्विगोंग इंस्टीट्यूट में प्रोफेसर मारिया इसाबेल गार्सिया मेनिल की पद्धति देखेंगे। पृथ्वी। पहला, अपने पैरों में कंधे की चौड़ाई जितना अंतर रखते हुए सीधे खड़े हो जाएँ। दूसरा, फिर पैरों में जो अंतर है उसे थोड़ा बढ़ाएँ ताकि आप आसानी से खड़े हो सकें। तीसरा, अपने कंधों को ढीला और नीचे की ओर छोड़ें तथा अपनी बाहों को शरीर के बगल में थोड़े अंतर के साथ ढीला छोड़ दें। चौथा, सांस लेते हुए अपने हाथों को तब तक सामने की ओर उठाएँ जब तक वे कंधे के बराबर नहीं आ जाएँ। उस समय हथेलियों को नीचे की तरफ़ रखें। पांचवा, जब आप सांस छोड़ते हैं तो अपने घुटनों को थोड़ा मोड़ें और अपनी बाहों को पेट तक नीचे लाएँ। उस समय हथेलियों को अंदर की ओर करें। छठा, कुछ पल के लिए इस अवस्था में रहें और अपनी सांस पर ध्यान केंद्रित करें। जल। पहला, पृथ्वी की अवस्था से शुरुआत करें। घुटने पर झुकें और सीना सीधा करके नीचे बैठें, सांस छोड़ते रहें। दूसरा, पुच्छा अस्थि टेल बोन को सीधा रखते हुए बैठें। तीसरा, जब आप फिर से सांस लें तो पृथ्वी पर वापस आएँ। चौथा, इस क्रिया को तीन बार करें। लकड़ी। पृथ्वी की अवस्था से शुरुआत करें। हथेलियों को ऊपर ले जाएँ और अपने हाथों को बगल की तरफ़ खोलें। फिर सांस लेते हुए एक गोल आकार बनाएँ। ऐसा करते करते हाथों को अपनी हसूली के बराबर तक ले जाएँ। अपने हाथों को इतना मोड़ें कि आपकी हथेलियाँ और कोहनियाँ नीचे की ओर मुड़ जाएँ। कंधों को ढीला छोड़ें। इसके बाद सांस छोड़ते समय उसी क्रिया को उल्टा करें। प्रारंभिक स्थिति में आने से पहले अपनी भुजाओं से नीचे की ओर गोल आकार बनाएँ। यह क्रिया तीन बार करें। धातु। पृथ्वी की अवस्था से शुरुआत करें और अपने हाथों को अपनी ओर तक उठाएँ। अपनी हथेलियों को एक दूसरे की ओर रखकर अपनी उंगलियों को ढीला तथा थोड़ा अलग रखते हुए करीब चार इंच दूर रखें। अंगुलियाँ ऊपर की ओर इशारा करती हुई हों। सांस लेते समय हाथ एक दूसरे से दूर रखें और उनमें कंधों की चौड़ाई जितना अंतर रखें। सांस छोड़ते समय फिर दूसरे बिंदु में जो बताया गया है, उसी के अनुरूप हाथों को एक दूसरे की ओर ले जाएँ। इस गतिविधि को दोहराते हुए तीन बार करें। जब आप अपने हाथों को अपने फेफड़ों के समान एक दूसरे के करीब लाते हैं और दूर ले जाते हैं, तब उनमें उत्पन्न होने वाली ऊर्जा का अनुभव लें। आग। पृथ्वी आसन से शुरुआत करें। सांस लेते हुए हथेलियाँ एक दूसरे की ओर रखते हुए दोनों हाथों के बीच कुछ दूरी रखकर उन्हें हृदय तक ऊपर लेकर आएँ।
अपने हृदय की ऊर्जा को जानने के लिए अपना हाथ घुमाएँ। कमर से थोड़ा बाएँ मुड़ें, धड़ को ढीला छोड़ें और अपनी अग्रबाहुओं को ज़मीन के समानांतर रखें। दोनों हथेलियों को एक दूसरे की तरफ़ रखें और अपने हाथों को एक दूसरे से दूर ले जाएँ। एक हाथ कंधों तक ले जाएँ और दूसरा हाथ पेट तक ले जाएँ। अब अपनी अग्रबाहुओं को ज़मीन के समानांतर रखते हुए कमर से दाईं ओर मोड़ें। धड़ को ढीला छोड़ें। सांस छोड़ते हुए अपने हाथों को हृदय के पास लाएँ। हाथों के बीच दोबारा दूरी बढ़ाएँ। एक हाथ कंधे और दूसरा हाथ पेट तक नीचे लाएँ। श्रृंखला को पूरा करना। पृथ्वी की स्थिति से शुरुआत करें। सांस लेते हुए अपने हाथों को कंधों तक उठाएँ। ऐसे में हथेलियाँ नीचे की ओर रहें। सांस छोड़ते हुए अपने हाथों को बगल में छोड़ें और क्वी वू की स्थिति में लाएँ। शिएत्सु। हाथ के अंगूठे और हथेली के दबाव की मदद से ऊर्जा पर काम करने का यह तरीका 19वीं सदी की शुरुआत में जापान में बनाया गया था। इसका उपयोग मुख्य रूप से गठिया के लोगों के लिए इलाज के लिए किया जाता है। शरीर को तनाव देते हुए श्वसन क्रिया के माध्यम से अपने शरीर के सभी अंगों का संतुलन बनाए रखना है। यह महत्वपूर्ण नहीं है कि ताओ यिन का एक नाम है, यह किसी की नकल है या स्वर्ण अक्षरों में लिखवाया गया है। इसके बजाय यह अहम है कि वह तकनीक क्या है और जो वास्तव में प्रचलित है उसका सार क्या है। शरीर को तनाव देना और ढीला छोड़ना, सिर का उठाना, चलना, लेटना, खड़े होना या एक जगह रुकना, ये सब बातें भी ताओ यिन के रूप हो सकती हैं। अच्छी तरह से सांस लें और लंबे समय तक जीवित रहें। मन और शरीर को विकसित करने के लिए कई स्थानों से एकत्रित की गई जानकारी का एक संग्रह है शीझेन शिशु। यह पुस्तक तेरहवीं शताब्दी में बहुत प्रसिद्ध रही। इसे पश्चिमी जगत में ten books on the cultivation of perfection के नाम से जाना जाता है। इस प्रक्रिया का आविष्कार छठी शताब्दी के चीनी चिकित्सक और निबंधकार सीन सिमायाओ ने किया था। इसमें ध्वनियों और गतिविधियों के समन्वय से अपने हृदय को शांत करने के लिए छह अलग अलग तरीकों का उपयोग किया जाता है। छह आवाज़ें। सु गहरी ऊंसास के साथ शौ जैसी उच्चरित होने वाली यह ध्वनि यकृत के लिए ही उपयोगी है। ही हर जैसी उच्चारित होने वाली यह ध्वनि हृदय से संबंधित है। सी धीमी सांस छोड़ते हुए सर जैसी उच्चारित होने वाली यह ध्वनि फेफड़ों से संबंधित है। चुई जोरदार सांस लेकर चुई की तरह सुनाई देने वाली यह ध्वनि किडनी से संबंधित है। हु हु की तरह उच्चारित होने वाली यह ध्वनि प्लीहा से संबंधित है। सी शी की तरह सुनाई देने वाली यह ध्वनि पूरे शरीर से संबंधित है। सन सिमियाओ ने एक कविता के माध्यम से इस बात का वर्णन किया है कि विभिन्न मौसमों में इन ध्वनियों के माध्यम से एक अच्छा जीवन कैसे जिया जा सकता है। यह कविता आपको यह भी बताती है कि जब आप ध्वनि निकालते हैं तो आपको किस अंग के बारे में सोचना है। वसंत में क्सू कहकर अपनी आँखें साफ करें तो वुड आपके लीवर को ठीक कर देगा। गर्मियों में ही का लाभ लें तो हृदय को स्वस्थ रखने में मदद मिलेगी। पतझड़ के मौसम में सी का इस्तेमाल करें और धातु इकट्ठी करें तो यह फेफड़ों की मदद करेगी।
किडनियों के लिए चुई के सहारे सांस लें तो आपके अंदर का पानी होगा इसमें शांत। उसी की मदद से सभी गर्मियों और परेशानियों को दे मात। चारों मौसमों में से लें एक लंबी सांस जो है पाचन के लिए खास। सांस छोड़ना इतना धीमा रखें कि आपके कानों को आवाज़ सुनाई न दे। अभ्यास करना सबसे बढ़िया है और यह आपको अपना अमृत्व संरक्षित करने में सहायक होगा। इस अध्याय में वर्णित सभी पूर्वी परंपराओं को समझना शायद आसान नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप इनमें से किसी एक सूत्र की तलाश करते हैं तो आप पाएँगे कि हर किसी में श्वसन संबंधी और शारीरिक व्यायामों का समन्वय किया गया है। जब हम अपनी सांस और शरीर का समन्वय करते हैं तो हम अतीत और भविष्य की चिंता किए बिना वर्तमान में जीना शुरू कर देते हैं। सबसे बड़ा लाभ यह है कि आप श्वास लेते वक्त और छोड़ते वक्त जागृत रहेंगे। पाठ नौ, दृढ़ता और वाबी साबी। चिंता और तनाव का स्वास्थ्य पर असर ना होने देते हुए चुनौतियों का कैसे सामना करें। दृढ़ता यानी क्या? Ikigai स्पष्ट होने वाले लोगों में एक चीज़ समान रूप से पाई जाती है। वे अपने ikigai को हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। परिस्थितियाँ पूरी तरह उनके खिलाफ हों तो भी और उन्हें समस्याओं का सामना करना पड़े तो भी वे अपने ikigai को नहीं छोड़ते। मनोचिकित्सकों के बीच में दृढ़ता के बारे में जो बातें मानी जाती हैं, उन्हें हम अभी समझने वाले हैं। दृढ़ता का अर्थ सिर्फ़ किसी काम के पीछे लगना नहीं है। अभी हम यही समझने का प्रयास करेंगे कि दृढ़ता का वास्तविक अर्थ क्या होता है। यह दुनिया की तरफ़ देखने का हमारा वह नज़रिया है जिसमें तुरंत क्या करने की आवश्यकता है, इससे भी ज़्यादा ध्यान इस पर दिया जाता है कि क्या करना ज़रूरी है। साथ ही इंसान नकारात्मक भावनाओं में बहता नहीं है। अध्याय के आखिरी भाग में हम जानने वाले हैं कि दृढ़ता से आगे जाकर कठोरता कैसे निर्मित करनी चाहिए। आज नहीं तो कल हम सभी को कठिन परिस्थितियों का सामना करना ही पड़ता है। हम उनका कैसे सामना करते हैं, इस पर कई सारी बातें निर्भर होती हैं। कठिन घाट कठिन घटनाओं का सामना करने में हमारा शरीर, मन और भावनाओं को मिला हुआ दृढ़ता का प्रशिक्षण ही काम आता है। नाना कोरोबी याओकी, सात बार गिरें, आठ बार उठें। जापानी कहावत। समस्याओं का सामना करने की हमारी क्षमता मतलब हमारी दृढ़ता। हम जितनी ज़्यादा दृढ़ता के साथ समस्याओं का सामना करेंगे, उतनी ही जल्दी उनसे बाहर आएँगे और अर्थपूर्ण जीवन जी पाएँगे। दृढ़ लोगों को यह पक्का पता होता है कि कभी भी निराशा का शिकार नहीं होते हुए हमें हमेशा अपने लक्ष्य पर ध्यान केंद्रित करके जीना चाहिए। उनकी दृढ़ता ही उनकी शक्ति होती है। सामने आई परिस्थिति का सामना करके उसमें से कैसे राह निकालनी है, यह उन्हें पक्का पता होता है। जिन बातों पर उनका नियंत्रण होता है, उन पर वे अपना ध्यान केंद्रित करते हैं और जो चीज़ें उनके नियंत्रण में नहीं होती, उनकी चिंता करना वे छोड़ देते हैं। राइनहोल्ड निबर की शांति के लिए रची हुई निम्नलिखित प्रार्थना काफ़ी मशहूर है। हे भगवान, जिन चीज़ों को हम नहीं बदल सकते, उनको स्वीकार करने की हमें शक्ति देना। जिन चीज़ों को बदलना चाहिए, उन्हें बदलने का साहस दो और ऊपर दी गई दोनों चीज़ों का अंतर पहचानने की समझ देना। बुद्धिज्म और स्टोइसिज्म के माध्यम से भावनात्मक दृढ़ता।
सिद्धार्थ गौतम बुद्ध नेपाल के कपिलवस्तु के राजपुत्र थे। उनका बचपन महलों में बीता। धन वैभव की उन्हें कोई कमी नहीं थी। सोलह साल की उम्र में उनकी शादी हो गई। उन्हें एक बेटा भी हुआ। सांसारिक जीवन में मन नहीं लगने की वजह से उन्होंने उनतीस की उम्र में ही महल छोड़ दिया और साधु जैसा जीवन जीने लगे। लेकिन उस वैराग्य में भी उन्हें आनंद नहीं मिला। उन्हें जिस आनंद की तलाश थी, वह उन्हें ना महल में मिला, ना ही सब कुछ छोड़कर। तब उन्हें पक्का हुआ कि ये दोनों भूमिकाएँ गलत हैं। मनुष्य को संसार में रहकर सभी चीज़ों का लाभ भी लेना चाहिए और साथ ही उन सभी चीज़ों से किसी भी पल मुक्त होने के लिए सजगता आवश्यक है। वह भी उसके पास होनी चाहिए। जेनो ने इसका अभ्यास संन्यासी लोगों से शुरू किया। ये ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने सभी सांसारिक चीज़ों का त्याग किया होता है और उनके शरीर पर जो कपड़े हैं, उतनी ही उनकी दौलत होती है। लेकिन यह वैराग्य जेनों के रास नहीं आया। उन्होंने स्टोइसिज्म का अभ्यास करने की शुरुआत की, जिसमें यही बताया जाता है कि इस जगत में सांसारिक आनंद लेने में कुछ भी गलत नहीं है। जब तक आप उसके गुलाम नहीं हो जाते, तब तक यह करना सही है। किसी भी पल वे सभी सुख सुविधाएँ शून्य हो जाएँ तो भी आप उसके लिए तैयार हैं। यह अवस्था पाना उस गुलामगिरी से हमारी असली मुक्ति है। संन्यासी की तरह इन सभी चीज़ों को और उनसे मिलने वाले आनंद को छोड़ना लक्ष्य नहीं है, बल्कि उससे जुड़ी नकारात्मक भावनाओं पर विजय पाना लक्ष्य है। इन भावनाओं पर विजय पाना ही बुद्धिज्म और स्टोइसिज्म संप्रदायों का मुख्य उद्देश्य है। ये दोनों मार्ग भले ही अलग हों, फिर भी दोनों अहंकार और नकारात्मक भावनाओं पर ही काम करते हैं। स्टोइसिज्म और बुद्धिज्म दोनों में अच्छी जीवन शैली पर ज़ोर दिया जाता है। स्टोइसिज्म के हिसाब से सुख और इच्छाएँ समस्या नहीं है। अगर हम उनके गुलाम नहीं बने तो उनका लाभ लेने में कोई हर्ज नहीं है। किसी भी परिस्थिति में अपनी भावनाओं पर काबू पाना ही स्टोइक का गुणधर्म माना जाता है। बुरे से बुरा क्या हो सकता है? हमें हमारा पसंदीदा जॉब मिलता है, लेकिन कुछ ही समय में हम दूसरी अच्छी नौकरी ढूँढने लग जाते हैं। हमारी लॉटरी लग जाती है तो हम कार खरीदते हैं, लेकिन कुछ ही दिनों में हमें लगने लगता है कि हमारे पास बोट भी होनी चाहिए। हमें हमारा मनचाहा साथी मिल जाता है, लेकिन कुछ ही दिनों में हमारे मन में कोई और कल्पनाएँ बनने लगती हैं। इंसान कभी भी संतुष्ट नहीं होता है। स्टोइकवादी ऐसा मानते हैं कि इच्छाओं और आकांक्षाओं के पीछे भागने का कोई अर्थ नहीं है। सद्गुणी इंसान का उद्देश्य होता है निश्चल और स्थिर चित्त अवस्था प्राप्त करना, यानी ऐसी अवस्था जिसमें क्रोध, लोभ, भय, चिंता जैसी भावनाएँ नहीं होती, सिर्फ़ आनंद, प्रेम, शांति और धन्यवाद के भाव होते हैं। स्टोइक्स इस प्रकार के गुण प्राप्त करने के लिए नकारात्मक कल्पना चिन्हों का प्रयोग करते हैं। वे ऐसी कल्पना करते हैं कि उनके पास जो भी सुविधाएँ और साधन हैं, वे छिन गए तो क्या होगा। इस प्रकार वे बुरे से बुरा क्या हो सकता है, इसके बारे में पहले ही सोच कर रखते हैं और उस परिस्थिति का सामना करने की तैयारी करते हैं।
नकारात्मक कल्पना करते वक्त हमें घटनाओं के बारे में सोचना होता है, लेकिन उनकी चिंता नहीं करनी होती है। सेनेका नाम के एक अमीर इंसान रोम में रहते थे। उनके पास सभी सुख सुविधाएँ थी और वह स्टोइक के अभ्यासकर्ता भी थे। रोज रात को सोने से पहले वह इस कल्पना का प्रयोग करते थे कि बुरे से बुरा क्या हो सकता है। वह सिर्फ़ कल्पना ही नहीं करते थे, बल्कि उसका प्रयोग भी करते थे। वह एक हफ़्ता बिना नौकरी के रहने का अभ्यास करते थे। साथ ही वह हमेशा शाही खाने और पेयों के बिना रहने का अभ्यास भी करते थे। इसकी वजह से बुरे से बुरा क्या होगा? इस सवाल का जवाब उनके पास तैयार रहता था और उसके प्रति उनकी चिंता हमेशा के लिए नष्ट होती थी। उच्च भावनाओं के लिए ध्यान। जैसे हमने शांति के लिए प्रार्थना में देखा, उस प्रकार से नकारात्मक परिस्थितियों की कल्पना करने के साथ साथ वे एक और चीज़ बड़ी निरंतरता से करते हैं। जिस चीज़ पर हमारा नियंत्रण नहीं होता, उस चीज़ को भी वे समझते हैं। जो चीज़ें हमारे नियंत्रण में नहीं आती, उनके बारे में चिंता करने का कोई भी फ़ायदा नहीं है। हमें यह पता होना चाहिए कि हम कौन सी चीज़ें बदल सकते हैं और कौन सी नहीं। इस जानकारी की वजह से हमें नकारात्मक भावनाओं को रोकने में मदद मिलती है। इपिक्टेट्स कहते हैं, आपके साथ क्या घटना होती है यह महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण यह है कि आप उस घटना पर क्या प्रतिक्रिया देते हैं। जैन बौद्ध धर्म मानता है कि इच्छाओं और आकांक्षाओं को सजगता से देखना और उनसे मुक्त होना ज़रूरी है। अपने मन को विचारों से मुक्त करना नहीं, बल्कि विचारों को साक्षी भाव से देखना और उनके साथ बहते हुए नहीं जाना ध्यान का असली मकसद है। इस प्रकार का अभ्यास करने की वजह से हम अपने मन को क्रोध, निराशा और द्वेष के भाव में बहते जाने से बचा सकते हैं। बौद्ध धर्म में भावनाओं को मिटाने के लिए एक मंत्र का इस्तेमाल किया जाता है। ओम मणि पद्यो हूँ। इसमें ओम अहंकार को नष्ट करने वाला है, द्वेष को नष्ट करने वाला है म, णी यानी संयम, जिसकी मदद से इच्छाओं पर जीत हासिल की जा सकती है, पर यानी द्वैत के परे, में यानी लोभ का नाश, और हुम यानी वह ज्ञान जो कि घृणा से शुद्ध करे। आज और अभी अस्थिकता को मात। दृढ़ता लाने के लिए एक और उपाय है, यह तय करना कि कौन से काल में जीना है। बुद्धिज्म और स्टोइनिज्म दोनों में यही सीख दी जाती है कि वर्तमान ही एकमात्र ऐसा काल है जिस पर हमारा नियंत्रण है। भूतकाल और भविष्यकाल की चिंता करने से अच्छा है कि हम वर्तमान में जिएँ और अभी हमारे सामने क्या है उस पर विचार करें। बौद्ध संत तिक न्यात हन कहते हैं, एक ही पल है जिसे आप सही मायने में जी सकते हैं और वह है वर्तमान का पल। वर्तमान में जीने के साथ साथ स्टोइक्स अपने आजू बाजू की अस्थिर चीज़ों के प्रति भी सजग रहते हैं। मार्कस ओलीलियस रोम के राजा थे। उन्होंने कहा था कि हम जिन चीज़ों को प्रेम करते हैं, वे पेड़ के पत्तों की तरह होते हैं। हवा के एक झोंके से भी वे गिर जाती हैं। उन्होंने यह भी कहा था कि हमारे आजू बाजू में जो घटनाएँ घटती हैं, वे हादसाओं की वजह से नहीं घटती। वह तो इस विश्व के काम करने का तरीका होता है। हमें एक बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जो लोग हमारे आजू बाजू में हैं और जो चीज़ें हमारे आसपास हैं, वे सभी कभी ना कभी नष्ट होने वाली हैं। अगर हम इस बात को ध्यान में रखें तो हम उनके पीछे बहते हुए नहीं जाएँगे।
इससे हमें वर्तमान में जीने की और इस पल को और इस पल जो मौजूद है उसका भरपूर आनंद लेने की प्रेरणा मिलती है। सेनेका बताते हैं, इस विश्व की हर चीज़ नश्वर है। क्षणभंगुर, अस्थिर और सदा बदलने वाला यह जग बौद्ध शिक्षा का केंद्र बिंदु है। इस बात को सदा याद रखने से इनको खो जाने या दूर जाने की वजह से दुख नहीं होता। वाबी साबी और इची गोइची क्षणभंगुर और सदा बदलने वाली इस कुदरत में सुंदरता खोजने की कला वाबी साबी जापानी संकल्पना है, जो हमें बताती है कि परिपूर्णता में सुंदरता खोजने की बजाय अपूर्णता में सुंदरता को खोजना ही असली कला है। इसीलिए जापान के लोग ऐसी कहावतें हमेशा टूटे हुए कप पर या अपूर्ण वस्तुओं पर लिख कर रखते हैं। अपूर्ण, क्षणिक और सदोष वस्तुएँ असल में सुंदर होती हैं, क्योंकि कुदरत भी ऐसे ही है। इसी संकल्पना की पुष्टि करने वाली और एक जापानी संकल्पना है इचिगो इची, जिसका अर्थ है वर्तमान का पल ही असली है और वह जाकर कभी भी वापस नहीं आता है। इस पंक्ति का हर सामाजिक सम्मेलन, समारोह और कार्यक्रमों में जानबूझकर जिक्र किया जाता है। एक दूसरे को याद दिलाया जाता है कि भूतकाल की समस्याओं में ना खोते हुए वर्तमान के पल को खुशी से जीना है। चाय के लिए इकट्ठा होने पर जैन मेडिटेशन और जापान में होने वाले मार्शल आर्ट, इन तीनों ठिकानों पर वर्तमान में जीने पर जोर दिया जाता है। पश्चिमी देशों में हमें पहले से ही पक्की इमारतें और सैकड़ों साल पुरानी ऐतिहासिक चीज़ों को देखकर ऐसा लगता है कि कुछ भी नहीं बदला है। रोमन आर्किटेक्ट ग्रेसो अपनी असाधारण कारीगरी के लिए जाने जाते हैं। उनकी बनाई दो चीज़ों में समानता, कुशलता और एक जैसा दिखना और साथ ही उनका सालों साल वैसे का वैसा रहना, इन सभी बातों के लिए वे पहचाने जाते हैं। जापानी आर्किटेक्ट कभी भी सर्वोत्तम के अग्राही नहीं होते हैं। वे चैतन्य और वाबी साबी की संकल्पना पर काम करते हैं। वहाँ की बड़ी बड़ी इमारतें भी लकड़ी से बनी हुई होती हैं। उन्हें इमारत बनाते वक्त ही पक्का होता है कि हमें इन्हें हमेशा के लिए नहीं बनाना है और हमारी अगली पीढ़ी को इन पर दोबारा काम करने का मौका मिलने वाला है। जापानी संस्कृति ने स्वीकारा है कि इंसान का जीवन और उसकी बनाई हुई चीज़ें दोनों क्षणभंगुर हैं। उदाहरण के लिए the grand shrine of Ise हर 20 साल बाद दोबारा बांधा जाता है। उसके पीछे का मकसद यह नहीं होता कि पीढ़ी दर पीढ़ी वास्तु वैसा ही रहे, बल्कि परंपरा और संस्कृति को संभालना उसका मुख्य उद्देश्य होता है। पीढ़ी दर पीढ़ी टिकने वाली वस्तुओं से भी इंसान की बनाई हुई चीज़ें ज़्यादा प्रभावी होती हैं। हमें एक बात को स्वीकार करना होगा कि कुछ चीज़ों पर हमारा कोई नियंत्रण नहीं होता है, जैसे कि आगे बढ़ने वाला समय और हमारे आजू बाजू की क्षणभंगुर चीज़ें। इचिगो इची हमें वर्तमान में रहने और सामने आए हुए पल को खुशी से जीने की प्रेरणा देती है, जिसकी वजह से हमें ikigai ढूँढने और उसके अनुसार काम करने में मदद मिलती है। वाबी साबी का दर्शन हमें अपूर्णता में भी विकास का मौका खोजने में मदद करता है। लचीलेपन के परे कठोरता। एक पौराणिक कथा में ऐसा बताया गया है कि हरक्यूलिस ने जब हाइड्रा नामक राक्षस का सिर धड़ से अलग किया तो वहां पर एक ही जगह दो सिर तैयार हो गए। उसे समझ में आया कि हम इस राक्षस को कभी भी मारकर खत्म नहीं कर सकते।
नासिम निकोलस तलेब की पुस्तक anti fragile things that gain from disorder में स्पष्ट किया गया है कि हम फ्रेजाइल अर्थात भंगुर शब्द को ऐसे लोगों, वस्तुओं और संगठनों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जो हानि पहुँचाए जाने के बाद कमज़ोर हों, जो प्रतिकार करते हैं और समस्या में भी टिके रहते हैं। उन्हें दृढ़ और कठोर कहते हैं। लेकिन जो चीज़ें कुछ हद तक हानि पहुँचाने के बाद भी फिर से मजबूती से उभर कर आती हैं, उनके लिए कोई शब्द नहीं है। लेरना के हाइड्रा के पास एक अनोखी शक्ति थी। कथा में ऐसा बताया गया है कि जब जब उस पर हमला होता था, वह और उभर कर आता था। तलेब उसके लिए एंटी फ्रेजाइल शब्द का इस्तेमाल करते हैं। एंटी फ्रेजिलिटी लचीलेपन या मजबूती से परे है। लचीला झटकों का प्रतिरोध करता है और पहले जैसा ही बना रहता है। कुछ विशेष परिस्थितियों में और आपत्तियों में एंटी फ्रेजिलिटी के बढ़िया उदाहरण देखने को मिलते हैं। सन 2011 में तोहोकू इलाके में सुनामी आई और फुकुशिमा जैसे समुद्र तट के दर्जनों शहरों और कस्बों का बड़े पैमाने पर नुकसान हो गया। हमने करीब दो सालों के बाद जब उस जगह का दौरा किया तो हमें सड़क के दोनों ओर कई निर्जन कस्बे दिखे। वहाँ के रास्ते मकानों के मलबे से भरे हुए थे, घर खाली पड़े थे और गाड़ियों का ढेर लगा हुआ था। वहाँ के गैस स्टेशन खाली थे और रेलवे स्टेशनों पर लोग नहीं थे। ये कस्बे भंगुर स्थान थे। सरकार इन कस्बों को भूल गई थी, इसीलिए इनका विकास होना असंभव था। इसिनोमाकी और केसेनुम्मा का भी बड़ा नुकसान हुआ था, लेकिन कुछ ही सालों में वे फिर से अपने पुराने स्तर पर आ गए। फिर से अपने पहले स्तर पर आने वाले इसिनोमाकी और केसेनुम्मा ने यह दिखला दिया कि कुदरती आपदा के बावजूद उनमें सामान्य होने की क्षमता है और इस तरह से उन्होंने अपनी कठोरता सिद्ध की। जिस भूकंप की वजह से सुनामी आई थी, उसका सबसे बड़ा झटका फुकुशिमा परमाणु संयंत्र को लगा था। टोक्यो इलेक्ट्रिक पावर कंपनी को भी बड़ा झटका लगा। वह कंपनी और वहाँ के इंजीनियर इस झटके से कभी भी उभर कर नहीं आए। अगले दस साल तक उस कंपनी के उभरने की कोई संभावना नहीं दिखाई देती है। इस विपत्ति में यही बात सामने आई कि वह कंपनी कितनी कमज़ोर है। भूकंप के बाद कुछ ही मिनट में जापानी स्टॉक मार्केट बंद हो गया। उसके बाद कौन सी कंपनियों के शेयर बड़े होंगे? ज़ाहिर सी बात है, जो कंपनियाँ निर्माण के क्षेत्र में थी, जिन्हें इन कस्बों के पुनर्निर्माण का काम मिलने वाला था, वही कंपनियाँ और उनके शेयर्स 2011 के बाद आगे बढ़े। उन कंपनियों ने कठोर होने का सबूत दिया, क्योंकि वे कंपनियाँ अकस्मात हुई कुदरती आपदा से लाभान्वित होने वाली थी। अब इसी संकल्पना का हम रोज के जीवन में कैसे फ़ायदा ले सकते हैं, इसे समझते हैं। कदम एक, और विकल्प तैयार करें। आप केवल एकल आय वेतन पर निर्भरता बनाए रखने के बजाय अपने शौक से, अन्य नौकरियों से या अपना व्यापार शुरू करके एक रास्ता बनाने की कोशिश करें। यदि आप केवल वेतन पर निर्भर हैं तो आपकी कंपनी पर कोई आफत नहीं आएगी, बल्कि आप ही मुश्किल में फंस जाएँगे। दूसरी ओर, यदि आपके पास कई विकल्प हैं और आप अपना प्राथमिक नौकरी खो देते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा यह हो सकता है कि आप अपने गौण कार्य में अधिक समय लगाने लग जाएँ।
और शायद अधिक कमाने भी लगें। आप दुर्भाग्य के प्रहार को कुंद कर देंगे और ऐसी स्थिति में आप होंगे और मजबूत। हमने ओगिमी में जिन वरिष्ठ नागरिकों का साक्षात्कार किया, उनमें से सबके पास एक प्राथमिक और एक गौण व्यवसायी था। ज़्यादातर ने गौण कार्य के रूप में सब्जियों का बगीचा लगा रखा था और स्थानीय बाजार में उनकी उपज बेचते थे। ऐसा ही विचार दोस्ती और व्यक्तिगत हितों के लिए भी दिया जाता है। जैसा कि कहा जाता है, यह सिर्फ वैसा ही मामला है जैसे कि कहावत है कि अपने सभी अंडे एक ही टोकरी में नहीं रखने चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे, मुझे एक से अधिक आय की ज़रूरत नहीं है और मैं उन दोस्तों के साथ खुश हूँ जो मेरे पास हमेशा रहते हैं। मुझे कुछ नया क्यों जोड़ना चाहिए? यह हमारे जीवन में भिन्नता लाने के लिहाज से समय की बर्बादी की तरह लग सकता है, क्योंकि असाधारण चीज़ें आमतौर पर नहीं होती हैं। हम एक सहूलियत वाले क्षेत्र में खिसक जाते हैं, लेकिन अप्रत्याशित हमेशा होता है, जल्दी या बाद में। कदम दो, कुछ क्षेत्रों में पुराने ढंग से दाव लाएं, जबकि कुछ में छोटे जोखिम उठाएं। अर्थव्यवस्था कैसे काम करती है, इसे समझने के बाद आपको इस बात को समझने में सहायता मिलेगी। सोच लें कि आपके पास एक लाख रुपए हैं। आप उसमें से नब्बे हज़ार रुपये फिक्स डिपॉजिट में रखते हैं और बचे हुए दस हज़ार रुपये दस अलग अलग कंपनियों में निवेश करते हैं, हर कंपनी में हज़ार रुपये। अब मान लें कि उसमें से तीन कंपनियां पूर्ण रूप से विफल हो जाती हैं, आपके तीन हज़ार रुपये डूब गए। तीन कंपनियों को थोड़ा नुकसान हुआ, जिससे आपका भी हज़ार दो हज़ार रुपये का नुकसान हो गया। तीन कंपनियों का थोड़ा फ़ायदा हुआ, जिससे आपको भी हज़ार दो हज़ार रुपयों का फ़ायदा हो गया। एक कंपनी इतनी बड़ी हो गई कि उसके शेयर्स की कीमत बीस गुना बढ़ गई। आपको उस कंपनी से बीस हज़ार रुपये मिले, यानी बाकी कंपनियों के नुकसान होने के बावजूद आपका फ़ायदा हुआ, यानी आप भी नुकसान से लाभ उठाकर हाइड्रा जैसे हो गए। लेकिन एंटी फ्रेजाइल होने के लिए छोटे छोटे खतरों का सामना करने की तैयारी चाहिए। अखबार में आई किसी जानकारी को पढ़कर किसी कंपनी में एक लाख रुपए निवेश करना बड़ा खतरा है। कदम तीन, कमज़ोर बनने वाली चीज़ों से दूर रहें। हमें इसके लिए नकारात्मक विचारों की मदद लेनी चाहिए। खुद से पूछें कि कौन सी चीज़ें आपको कमज़ोर बना रही हैं, किन लोगों का या आदतों की वजह से आपको खतरा महसूस हो रहा है। हम जब नए साल के लक्ष्य बनाते हैं तो बड़े-बड़े लक्ष्य तय करते हैं, लेकिन ऐसा करने की बजाय यदि हम यकीन के साथ और सोच समझकर छोटे-छोटे लक्ष्य निर्धारित करें तो ज़्यादा फायदा होगा। ये छोटे-छोटे लक्ष्य ऐसे हो सकते हैं। दो भोजनों के बीच में नाश्ता नहीं करूंगा, हफ्ते में एक बार ही मिठाई खाऊंगा, छोटी-छोटी किश्तों में अपना सभी कर्ज लौटा दूंगा, गलत लोगों के साथ समय बिताना बंद करूंगा, सिर्फ ज़रूरत के लिए काम करने के बजाय पसंद का काम करूंगा, दिन भर में 20 मिनट से ज़्यादा समय फेसबुक पर नहीं बिताऊंगा। जीवन में दृढ़ता लाने के लिए डर को हराना ज़रूरी है। हमें किसी भी समस्या को मौका समझकर उसकी ओर देखना चाहिए। अगर हमने इस एंटी फ्रेजाइल के नज़रिए को विकसित किया तो हम किसी भी समस्या का सामना कर सकते हैं और अपना ikigai ज़रूर पूरा कर सकते हैं।
एक या दो आघातों को झेलना किसी दुर्भाग्य के रूप में देखा जा सकता है, ऐसे अनुभव के रूप में जो हम अपने जीवन के सभी क्षेत्रों में लागू कर सकते हैं, जिससे कि हम लगातार सुधार करते हैं और नए और बेहतर लक्ष्य तय करते हैं। जैसा कि तलेब एंटी फ्रेजाइल में लिखते हैं, हमें यादृच्छिकता की आवश्यकता है। गड़बड़, रोमांच, अनिश्चितता, आत्मखोज, दर्दनाक अनुभव वाले प्रकरण, ये सभी चीज़ें जो जीवन को जीने लायक बनाती हैं। हम सुझाव देते हैं कि नज़ाकत विरोधी अवधारणा में रुचि रखने वाले नाजिम निकोलस तलेब की एंटी फ्रेजाइल पढ़ें। वाबी साबी दर्शन कहता है कि जीवन सदोष यानी गलतियों के साथ ही होता है और तेज़ गति से आगे जाने वाला समय हमें यही बताता है कि जीवन क्षणभंगुर है। लेकिन अगर हमें हमारा Ikigai स्पष्ट है तो इस वर्तमान पल में भी अनंत संभावनाएँ हैं। सारांश, Ikigai, जीवन जीने की कला। बीसवीं सदी में मित्सुओ आइदा नाम के एक प्रसिद्ध कैलीग्राफर और कवि हुए हैं। Ikigai के लिए अपना पूरा जीवन देने वाले लोगों में वह भी शामिल रहे हैं। शैडो कैलीग्राफी ब्रश की सहायता से उन्होंने सत्रह कविताएँ लिखी और अपनी भावनाओं को जाहिर किया। उनकी ज़्यादातर कविताएँ वर्तमान पल का महत्व बताने वाली थी। नीचे दी गई कविता इसी प्रकार की है, जिसका भावार्थ कुछ ऐसा है। अभी इस पल में मेरे लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज़ कोई है तो वह है तुम्हारा अस्तित्व। एक अन्य कविता में वह लिखते हैं, यही अभी। यह कविता यह दर्शाने वाली कलाकृति है कि इस विश्व में कोई भी चीज़ हमेशा के लिए नहीं होती है। यह पक्का होने के बाद हमारी निराशा नष्ट हो जाती है। आगे दी गई कविता में उन्होंने Ikigai के मुख्य राज को उजागर किया है। इसमें वह कहते हैं, आनंद सदा आपके हृदय में ही रहता है। उनकी एक और कविता में वे कहते हैं, बिना रास्ता बदले सदा चलते रहें। एक बार आपको आपका Ikigai मिल गया तो उस पर ध्यान देकर उसे हर दिन पोषित करने से ही जीवन को असली अर्थ प्राप्त होता है। एक बार आपको आपके जीवन का उद्देश्य पता चल गया तो हर पल प्रवाह में रहने से आपको जीवन में वैसा ही आनंद प्राप्त होता है जैसा कैलीग्राफर को कैनवास पर काम करते वक्त मिलता है और 50 साल सुशी बनाने के बाद भी शेफ को मिलता रहता है। वह आज भी अपने ग्राहकों के लिए उतनी ही खुशी से सुशी बनाते रहते हैं। निष्कर्ष, हम में से हर किसी का Ikigai अलग होता है, लेकिन हम सभी अपने जीवन का अर्थ खोजते रहते हैं। जब हम अपने Ikigai से जुड़ जाते हैं, तब हमें हमारा जीवन अर्थपूर्ण लगने लगता है और काम हमें खुशी देने लगता है। जब हमारा Ikigai से संपर्क टूट जाता है तो हमें जीवन निरर्थक लगने लगता है। आधुनिक जीवन हमें हमारे असली स्वभाव से दूर लेकर जाता है। पैसा, सत्ता, आदर सत्कार और कामयाबी हमें अपने मूल स्वभाव से दूर लेकर जाते हैं। इन चीज़ों को अपने जीवन पर हावी नहीं होने दें। हमारे अंदर जो उत्सुकता और सहज ज्ञान है, उसका आंतरिक कंपास की तरह इस्तेमाल करें। वह हमें हमारे Ikigai तक लेकर जाएगा। उसका लाभ लें और अपने असली आनंद तक पहुँचें। जो चीज़ें पसंद नहीं आती हैं, उनको दूर, उनसे दूर रहें। आपके अंदर जो उत्सुकता है, उसे कायम रखें और जीवन के असली अर्थ की खोज करते रहें।
जीवन उद्देश्य का अर्थ कोई महान कार्य करना ही हो, ऐसा नहीं है। शायद अच्छे माता पिता बनने या पड़ोसी की मदद करने में भी आपको आपका Ikigai मिल सकता है। अपने Ikigai के साथ जुड़ने के लिए कोई सटीक रणनीति नहीं है, लेकिन हमने ओकिनावा निवासियों से जो सीखा वह यह है कि हमें जो करना है इसे खोजने के बारे में बहुत ज़्यादा चिंता नहीं करनी चाहिए। जीवन कोई पहेली नहीं है जिसे हल करना है। सिर्फ ऐसी सोच रखें जिससे आप अपने सबसे पसंदीदा काम के साथ जुड़े रहें और उसी काम में व्यस्त रहें। सदा अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ सम्मेलन में शामिल होते रहें। Ikigai के दस नियम। ओगिमी लोगों से मिलने के बाद और उनसे बातचीत करने के बाद हमें Ikigai के दस नियम समझ में आए। उनको समझकर हम इस यात्रा की समाप्ति करते हैं। पहला, सदा कार्यरत रहें और कभी भी सेवानिवृत्त नहीं हों। जो लोग अपना पसंदीदा काम करना बंद कर देते हैं वे अपने जीवन का उद्देश्य खो देते हैं। इसीलिए आपको जो चीज़ें महत्वपूर्ण लगती हैं उन्हें करना जारी रखें। विकास करते रहना, दूसरों के काम में आने वाली वस्तुओं का निर्माण करना और रिटायरमेंट की उम्र के बाद भी कुछ बड़ा काम करते रहना जारी रखें। दूसरा, जल्दी नहीं मचाएं। सदा भागदौड़ और जल्दबाजी वाली जीवन लंबी आयु के लिए घातक है। एक पुरानी कहावत है कि धीमी गति से चलने पर आप दूर तक जा सकते हैं। जब हम बिना वजह की जाने वाली जल्दबाजी को पीछे छोड़ देते हैं तो आने वाला समय जीवन को नया अर्थ देता है। तीसरा, पेट भरकर नहीं खाएं। लंबी आयु तक जीना है तो कम खाएं। अस्सी प्रतिशत के नियम अनुसार लंबे और स्वस्थ जीवन जीने के लिए हमें पेट भर खाने के बजाय भूख से थोड़ा कम खाना चाहिए। चौथा, अच्छे मित्रों से घिरे रहें। दोस्त जैसी अच्छी दवाई नहीं है। चिंता को भगाने के लिए गपशप करें, एक दूसरे से अपने खुशनुमा दिनों के बारे में बातचीत करें, सलाह लें और सलाह दें, मज़े करें, स्वप्न देखें और दूसरे शब्दों में खुलकर जीवन जिएं। पांचवा, अगले जन्मदिन पर ज़्यादा तंदुरुस्त बनें। जब पानी बहता रहता है तभी वह स्वच्छ और निर्मल होता है। जब वह रुक जाता है तो खराब हो जाता है। इसी प्रकार से जीवन अगर तंदुरुस्त बनाना है तो शरीर को भी सदा कार्यरत रखना होगा। व्यायाम की वजह से हमारे शरीर में खुश रहने के लिए आवश्यक हार्मोन्स तैयार होते हैं। छठा, मुस्कुराएं। खुशनुमा रवैये की मदद से दोस्त बनते हैं। इसी के साथ शांति भी मिलती है और दोस्त बनाने में मदद भी। छोटी छोटी चीज़ों में भी आनंद मिलता है। एक बात सदा ध्यान में रखनी चाहिए कि वर्तमान पल में अनंत संभावना है। सातवां, कुदरत के साथ पुनः जुड़ना। आज के युग में भले ही लोग शहर में रहते हों, फिर भी हमारा निर्माण कुदरत के साथ रहने के हिसाब से किया गया है। इसीलिए बीच बीच में कुदरत के साथ रहकर अपनी बैटरी चार्ज करते रहें। आठवां, धन्यवाद दें।
आपके जिन पूर्वजों ने आपको शुद्ध हवा और खाना दिया है, उन्हें धन्यवाद दें। आपके परिवार और दोस्तों ने आपको जीवन जीने की और इसे खूबसूरत बनाने की शक्ति दी है, उन्हें दिन में कम से कम एक बार धन्यवाद दें। आपको पता चलेगा कि आपकी खुशी की तिजोरी दिन ब दिन भरती जा रही है। नवा, वर्तमान में जिएं। भूतकाल के बारे में दुख करना और भविष्य की चिंता करना छोड़ दें। हमारे पास सिर्फ वर्तमान है, उसका सबसे ज़्यादा फ़ायदा लें और उस पल को अविस्मरणीय बनाएं। दसवां, अपने Ikigai के हिसाब से जीवन जिएं। हम सभी के अंदर एक प्रेरणा छुपी हुई होती है। हम में से सभी के पास कुछ ना कुछ विशेष चीज़ें होती हैं और वह चीज़ जीवन के अंत तक आपको प्रेरित करती रहती हैं। अगर आपको अपना Ikigai पता नहीं हो तो विक्टर फ्रैंकल के हिसाब से Ikigai ढूंढने को अपना Ikigai बनाएं। आप सभी को लंबे, आनंदित, उद्देश्यपूर्ण जीवन के लिए शुभकामनाएं। हमारे साथ जुड़ने के लिए धन्यवाद। हेक्टर गार्सिया और फ्रांसिस्क मिराले और इस ऑडियो बुक के स्पीकर मनीष पाठक।